हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल VIDHIKARI में। दोस्तों, इस वीडियो में हम Crpc अर्थात दंड प्रक्रिया संहिता 1973 से संबंधित महत्वपूर्ण mcqs को सॉल्व करेंगे। और यह जो वीडियो है यह पूरे सीरीज होगी, इसमें बहुत सारे प्रश्नों को हम सॉल्व करेंगे। इसमें लगभग पूरी Crpc को कवर करेंगे। जितने भी प्रश्न अभी तक पूछे गए हैं और जितने पूछे जा सकते हैं अलग-अलग राज्यों की परीक्षाओं में, तो उन सारे प्रश्नों को सॉल्व करेंगे इसमें। और यह जो वीडियो होगा बहुत इंपॉर्टेंट होगा ऐसे सभी परीक्षाओं में जहां Crpc से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसलिए आप हमारे साथ बने रहिए। और इस वीडियो आएगा जिसमें हम कोशिश करेंगे कि Crpc के मैक्सिमम जो भी प्रोविज़न हैं, जहां से भी प्रश्न बनाए जा सकते हैं, उन सभी सभी को हम कवर करें। तो इसलिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए और हमारे चैनल VIDHIKARI को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि आपको समय-समय पर और भी जो वीडियो हैं उनके नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो आइए देखते हैं कि किस प्रकार के प्रश्न जो है इसमें बनाए जा सकते हैं, किस प्रकार के प्रश्न महत्वपूर्ण हैं। तो पहला है, मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट दंड दे सकता है। तो इसमें से कौन सा दंड है जो कि सीजेएम अर्थात मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट दे सकता है, उसके देने के लिए उसे पावर है। तो धारा 29 के अंतर्गत देखेंगे Crpc में, तो उसमें मजिस्ट्रेट की दंड देने की जो शक्तियां दी गई हैं उसके तहत जो मजिस्ट्रेट मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट होता है वह सात वर्ष तक की अवधि तक का जो कारावास की सज़ा और अधिकतम जो जुर्माने की राशि है वो कोई भी दे सकता है, क्योंकि इसमें जुर्माने की राशि अधिकतम कितनी होगी इसके बारे में नहीं बताया गया है। और इसके अलावा इसमें यह भी बताया गया है कि जो फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट होगा अर्थात प्रथम वर्ग जो मजिस्ट्रेट होगा वह तीन वर्ष तक का कारावास और दस हज़ार रुपये तक का जुर्माना की सज़ा दे सकता है। इसके अलावा जो सेकेंड क्लास मजिस्ट्रेट है वह एक वर्ष तक का कारावास और पाँच हज़ार रुपये तक के जुर्माने की सज़ा दे सकता है। इसके अलावा इसी में यह भी बताया गया है कि जो मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट होगा और जो मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट होगा, इन दोनों की जो शक्तियां होंगी वो समान होंगी। और इसी प्रकार से जो एमएम है अर्थात महानगर मजिस्ट्रेट है, मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट है, उसकी जो शक्तियां होंगी वह न्यायिक मजिस्ट्रेट जो फर्स्ट क्लास का है उसके बराबर होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें से पूछा है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो परिवाद, तो परिवाद की परिभाषा धारा टू डी के अंतर्गत दी गई है, तो ये सुमेलित है। पुलिस रिपोर्ट की परिभाषा टू are के अंतर्गत दी गई है। निर्णय की अंतर्वस्तु यह धारा तीन सौ चौवन के अंतर्गत दी गई है। जबकि पीड़ित प्रतिकर स्कीम या पीड़ित प्रतिकर योजना के बारे में जो प्रावधान है यह धारा तीन सौ सत्तावन के अंतर्गत नहीं है, बल्कि धारा तीन सौ सत्तावन ए के अंतर्गत दिया गया है। तो इस प्रकार से ये जो चौथा है यह सुमेलित नहीं है।
नेक्स्ट है, एक दांडिक कार्यवाही जो समनीय नहीं है वह किसके द्वारा अभिखंडित की जा सकती है या किसके द्वारा वह समाप्त की जा सकती है? तो इसकी जो कार्यवाही है वह हाई कोर्ट के द्वारा अपनी जो अंतर्निहित शक्तियां हैं जो चार सौ बयासी के अंतर्गत दी गई हैं Crpc में, तो अपनी इस अंतर्निहित शक्तियों का प्रयोग करते हुए अगर कोई मामला तुच्छ है या तंग करने वाला है तो अपनी इस शक्ति का प्रयोग करते हुए जो उच्च न्यायालय है उस मामले को अभिखंडित कर सकता है। नेक्स्ट है, कथन ए है कि जहां अभियुक्त व्यक्ति ने दोषी होने का अभिवचन किया है और ऐसे अभिवचन के आधार पर दोष सिद्ध किया गया है तो वहाँ कोई अपील नहीं होगी। तो ये कथन है यह सही है और इसके बारे में जो प्रावधान है यह धारा तीन सौ पचहत्तर के अंतर्गत दिया गया है। और इसका कारण है, कारण ये है कि कोई व्यक्ति जो कि जानबूझकर दोषी होने का अभिवचन करता है, अर्थात जानबूझकर स्वेच्छा से अपने दोष को स्वीकार करता है, तो उस स्वीकृति के आधार पर अगर उसको दोष सिद्ध किया जाता है तो वह यह नहीं माना जाएगा कि वह पीड़ित है। तो इस प्रकार से कथन और कारण दोनों सही हैं और जो कारण है वह कथन का सही स्पष्टीकरण है। तो इस प्रकार से जो पहला विकल्प है यही सही है। नेक्स्ट है, आरोप के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो पहला है, दंड प्रक्रिया संहिता के अधीन प्रत्येक आरोप में उस अपराध का कथन होगा जिसका अभियुक्त पर आरोप है। तो यह जो कथन है यह बिल्कुल सही है और इसके बारे में जो प्रावधान है यह धारा दो सौ ग्यारह के अंतर्गत दिया गया है। और दूसरा है कि यदि एक ही संव्यवहार के क्रम में एक से अधिक अपराध एक ही व्यक्ति के द्वारा किया जाता है तो ऐसे प्रत्येक अपराध के लिए एक ही विचारण में उस पर आरोप लगाया जा सकता है और उसका विचारण किया जा सकता है। तो यह दूसरा कथन भी सही है क्योंकि ये इसके बारे में जो प्रावधान है धारा दो सौ बीस के अंतर्गत दिया गया है। तो इस प्रकार से तीसरा विकल्प सही है कि एक और दो ये दोनों विकल्प इसमें सही हैं। नेक्स्ट है, किसी चालू रहने वाले अपराध की दशा में नया परिसीमा काल कब प्रारंभ होगा? तो नया परिसीमा काल कब प्रारंभ होगा? तो परिसीमा काल के बारे में जो प्रावधान है वो धारा चार सौ उनहत्तर के अंतर्गत दिया गया है कि कब कोई परिसीमा काल प्रारंभ होगा। लेकिन ये जो है जो प्रश्न है कि किसी चालू रहने वाले अपराध के मामले में नया परिसीमा काल कब प्रारंभ होगा, तो इसके बारे में जो प्रावधान धारा चार सौ चार सौ बहत्तर के अंतर्गत दिया गया है। और इसके अनुसार ऐसा जो परिसीमा काल का प्रारंभ होगा उस समय के प्रत्येक क्षण से प्रारंभ होगा जिसके दौरान वह अपराध चालू रहता है। अर्थात अगर कोई अपराध है जो कि चालू रहने वाला है, जैसे अपहरण का अपराध है, किसी व्यक्ति को लगातार कहीं ले जाया जा रहा है उसकी इच्छा के विरुद्ध, तो वह अनवरत अपराध कहा जाता है। और उसको जितनी भी दफ़ा, जैसे दो तारीख को इसको यहाँ से किडनैप किया गया है, अबडक्ट किया गया है, तो यह लगातार इसको पाँच तारीख तक जो है उसको उसकी इच्छा के विरुद्ध लिए जा लिया जा, जा रहा है कहीं। तो अगर अपराध दो तारीख को भी गठित गठित हो रहा है, तीन को भी गठित हो रहा है, क्योंकि उसकी इच्छा के विरुद्ध यहाँ पर तीन तारीख को ले जाया गया, फिर उसकी इच्छा के विरुद्ध पुनः उसको चार तारीख को यहाँ ले जाया गया। तो इस प्रकार से ये जो है जिस प्रत्येक क्षण अपराध चालू रहता है तो उस प्रत्येक क्षण जो है वह परिसीमा काल का जो नया परिसीमा काल प्रारंभ होता है। तो इस प्रकार से यह जो है अंतिम अपराध या जिस क्षण वह अपराध चालू रहता है तो उस क्षण के दौरान उसका जो है परिसीमा काल का प्रारंभ माना जाता है। नेक्स्ट है सुमेलित करने के लिए, तो इसमें से लगभग सभी सुमेलित हैं। इसमें पहला है अग्रिम जमानत, तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा 438 के अंतर्गत किया गया है। परिवाद पर संज्ञान, यह धारा 190 में इसके बारे में प्रावधान है। न्यायालय की भाषा क्या होगी, इसके बारे में प्रावधान धारा 272 के अंतर्गत दिया गया है। और अभ्यासिक अपराधियों से सदाचार के लिए प्रतिभूत जो है यह धारा 110 के अंतर्गत ली जाती है। तो इस प्रकार से ये जो चारों विकल्प हैं ये सभी सुमेलित हैं। नेक्स्ट है Crpc की निम्नलिखित में से कौन सी धारा आपराधिक विधि संशोधन अधिनियम 2018 के द्वारा संशोधित की गई थी? तो 2018 में इसमें से धारा 173 के अंतर्गत संशोधन किया गया है और 173 के अंतर्गत में भी जो 173 का खंड वन ए है इसके अंतर्गत संशोधन किया गया है। और इसमें जो है संशोधन करके यह प्रावधान किया गया है कि अगर किसी शिशु से बलात्कार किया जाता है तो ऐसी स्थिति में ऐसे अपराध का जो अन्वेषण है वह दो माह के अंतर्गत पूरा किया जाएगा। इसके पहले जो है 2018 के पहले यह जो अवधि थी यह तीन महीने थी कि शिशु से बलात्कार के मामले में जो इन्वेस्टिगेशन है वो तीन महीने के अंदर पूरा किया जाएगा। लेकिन इस 2018 के संशोधन के तहत यह प्रावधान कर दिया गया है कि यह जो अन्वेषण है यह दो माह के अंतर्गत पूरा किया जाएगा। और इसके साथ साथ यह धारा तीन सौ चौहत्तर जो Crpc है इसके अंतर्गत भी संशोधन करके खंड चार इसमें नया जोड़ा गया है। और इसमें यह कहा गया है कि ऐसे जो अपराध होते हैं उसका जो इन्वेस्टिगेशन दो माह के अंतर्गत पूरा किया जाएगा। लेकिन तीन सौ चौहत्तर के अंतर्गत यह प्रावधान किया कि इस अपराध का जो अपील होगी तो वह जो अपील है वह ऐसी अपील दाखिल किए जाने की तारीख से छः माह के अंदर उसको निस्तारित किया जाएगा। तो ये दो प्रावधान 2018 में जोड़े गए हैं। नेक्स्ट सूत्र, किसी भी व्यक्ति को एक ही हेतु के लिए दो बार तंग नहीं किया जाना चाहिए। तो यह जो सिद्धांत है यह जो सूत्र है Crpc की किस धारा के अंतर्गत स्थान प्राप्त करता है? तो यह जो है धारा 300 के अंतर्गत इसका बारे में प्रावधान किया गया है कि अगर कि अगर किसी व्यक्ति को किसी अपराध में दोषसिद्ध या दोषमुक्त कर दिया जाता है तो उस व्यक्ति का उसी अपराध के लिए पुनः विचारण नहीं किया जाएगा उन्हीं वाद हेतुकों को लेकर। नेक्स्ट, जबकि भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ छिहत्तर घ के अधीन पारित दंडादेश के विरुद्ध Crpc की धारा तीन सौ चौहत्तर के अंतर्गत अपील दाखिल की जाती है तो अपील का निपटारा कितने दिन के भीतर होगा? तो अभी हमने बताया ऊपर कि इसके बारे में जो तीन सौ चौहत्तर है Crpc में, इसमें जो है संशोधन किया गया है 2018 में। तो और यह प्रावधान किया गया है कि जबकि लैंगिक अपराधों में जो कोई अपराध किया जाता है तो उस अपराध के आदेश के विरुद्ध जो अपील होगी वह ऐसी अपील का जो है निपटारा कर दिया जाएगा।
तो यह जो प्रावधान है धारा तीन सौ चौहत्तर में खंड चार जोड़ा गया है 2018 के संशोधन अधिनियम के द्वारा, और यह जो प्रावधान छः महीने के अंदर उसका जो है अपील का निपटारा किया जाएगा। नेक्स्ट है, Crpc का कौन सा प्रावधान बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट के समान है? तो बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट के समान जो है वह धारा सत्तानवे है, क्योंकि धारा सत्तानवे के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि जब किसी व्यक्ति को अवैध रूप से कहीं निरुद्ध किया जाता है तो ऐसी स्थिति में जो मजिस्ट्रेट है उस व्यक्ति की तलाशी के लिए वारंट जारी कर सकता है और उसे। इसके अलावा धारा इक्यानवे को देखेंगे तो इसमें जो है दस्तावेज पेश करने के लिए समन के बारे में प्रावधान किया गया है। और धारा तिरानवे के अंतर्गत है कि तलाशी वारंट कब जारी किया जा सकता है, तलाशी वारंट के बारे में प्रावधान धारा तिरानवे के अंतर्गत दिया गया है। और धारा छियानवे के अंतर्गत है कि समापहरण की घोषणा को अपास्त करने के लिए हाई कोर्ट में आवेदन किया जाना, तो इसके बारे में प्रावधान धारा छियानवे के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, Crpc की धारा एक सौ छियासठ ए के अंतर्गत जब तलाशी भारत से बाहर होती है तो दांडिक न्यायालय क्या जारी करता है? तो एक सौ छियासठ ए के अंतर्गत जब तलाशी लिया जाना है और भी तलाशी भारत के बाहर ली जानी है तो ऐसी स्थिति में जो दांडिक न्यायालय है या जो क्रिमिनल कोर्ट है वह अनुरोध पत्र या लेटर ऑफ रिक्वेस्ट जारी करता है। नेक्स्ट, जमानत एक नियम है और कारागार एक अपवाद है। तो यह जो कथन है यह सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा किस केस में किया गया था? तो यह केस थी मोतीराम बनाम मध्य प्रदेश राज्य, यह उन्नीस सौ अठहत्तर का केस है। इसी केस में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि जमानत एक नियम है और कारागार एक अपवाद है, अर्थात अमूमन किसी व्यक्ति को जमानत दे दी जानी चाहिए और अपवादिक परिस्थितियों में ही किसी व्यक्ति को कारागार में भेजा जाना चाहिए। नेक्स्ट है, गिरफ्तार व्यक्ति की डॉक्टरी जांच के लिए दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा के अंतर्गत प्रावधान किया गया है? तो डॉक्टरी जांच के लिए जो प्रावधान है यह धारा तिरपन में भी है, लेकिन तिरपन में जो है यह रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर जो है अर्थात पंजीकृत चिकित्सा व्यवसायी के द्वारा इसमें धारा तिरपन और तिरपन ए के अंतर्गत किया जाता है, जबकि धारा चौवन के अंतर्गत ये जो एम ओ होते हैं अर्थात मेडिकल ऑफिसर, ये चिकित्सा अधिकारी के द्वारा जो है मेडिकल परीक्षण किया जाता है। और तिरपन और तिरपन ए और धारा चौवन, चूँकि ये दोनों धाराएं हैं जहाँ पे मेडिकल परीक्षण किया जाता है, लेकिन ये ध्यान रखने वाली बात है कि अगर चिकित्सा अधिकारी के द्वारा पूछा जाता है तो धारा चौवन में होता है और तिरपन और तिरपन ए के अंतर्गत जो पंजीकृत चिकित्सा व्यवसायी हैं उनके द्वारा जो है मेडिकल परीक्षण किया जाता है। इसके अलावा जो है धारा पचपन के अंतर्गत है कि जब पुलिस अधिकारी वारंट के बिना गिरफ्तार करने के लिए अपने अधीनस्थ को नियुक्त करता है तब क्या प्रक्रिया अपनाई जाएगी। और धारा चौंसठ के अंतर्गत है सरकारी सेवक पर समन की तामील के बारे में प्रावधान धारा चौंसठ के अंतर्गत किया गया है।
नेक्स्ट है, Crpc की धारा एक सौ चौंसठ ए के अंतर्गत बलात्कार की किसी भी पीड़िता को ऐसे स्थान से संबंधित सूचना प्राप्त होने के कितने समय के अंदर परीक्षण के लिए किसी पंजीकृत चिकित्सक के पास भेजना होगा? तो एक सौ चौंसठ ए के अंतर्गत जो रेप विक्टिम है अर्थात बलात्कार की कोई पीड़िता है तो उसकी मेडिकल परीक्षण के बारे में प्रावधान किया गया है। और ऐसे पीड़िता का जो परीक्षण है अपराध की सूचना प्राप्त होने के 24 घंटे के अंदर उसकी जो है मेडिकल परीक्षा की जाएगी। और ऐसी जो परीक्षा है वह उस पीड़िता की सहमति से या उसके ओर से सहमति देने के लिए अगर कोई सक्षम व्यक्ति है तो उसकी सहमति से ही ऐसी जो मेडिकल परीक्षा की जाएगी। नेक्स्ट है, Crpc की निम्न धाराओं में से कौन सी धारा किशोरों के मामलों में अधिकारिता से संबंधित है? तो किशोरों के मामले में अधिकारिता से संबंधित जो धारा है वो धारा 27 है। और धारा 27 के संदर्भ में एक महत्वपूर्ण बात यह है कि जो धारा 27 में किशोर व्यक्ति है तो 16 वर्ष या उससे कम के आयु के व्यक्ति को ही उसमें किशोर माना गया है। तो इसमें जो है अमूमन हर जगह जो किशोर है या वयस्क है उसकी आयु 18 वर्ष जो है मानी जाती है, लेकिन धारा 27 के संदर्भ में ये चीज़ें जो है याद रखने वाली चीज़ है। इसके अलावा धारा 25 के अंतर्गत APO अर्थात जो सहायक अभियोजन अधिकारी हैं इनके बारे में प्रावधान किया गया है। और धारा 26 के अंतर्गत यह प्रावधान है कि न्यायालय जिसके द्वारा अपराध विचारणीय है, तो न्यायालय कौन से होंगे जिनके द्वारा अपराध का विचारण किया जाएगा? तो इसमें होता है उच्च न्यायालय, कोर्ट ऑफ सेशन या सत्र न्यायालय या अन्य ऐसे न्यायालय जो प्रथम अनुसूची में दर्शित हैं, तो इस ऐसे न्यायालयों के द्वारा किसी अपराध का विचारण किया जाएगा। तो इसके बारे में प्रावधान धारा 26 के अंतर्गत है। और धारा 28 के अंतर्गत यह बताया गया है कि ऐसे कौन से दंड हैं जो कि उच्च न्यायालय और सत्र न्यायालय कौन से दंड हैं जो कि दे सकते हैं। तो इसमें यह बताया गया है कि हाई कोर्ट और सत्र न्यायालय जो है वह विधि द्वारा विहित कोई भी दंडादेश दे सकते हैं। इसके अलावा उनतीस को भी इसके साथ में ही देखना जरूरी है, क्योंकि उनतीस में जो है अट्ठाईस में हाई कोर्ट और सत्र न्यायालय की दंड देने की शक्ति के बारे में प्रावधान है और धारा उनतीस के अंतर्गत जो मजिस्ट्रेट के दंड देने की शक्ति के बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है, Crpc की निम्न किस धारा में प्रथम सूचना रिपोर्ट की संवैधानिक परिभाषा दी गई है? तो एफआईआर अर्थात प्रथम सूचना रिपोर्ट की जो परिभाषा है वह Crpc में कहीं भी दी नहीं गई है, अर्थात Crpc में एफआईआर को कहीं परिभाषित नहीं किया गया है। और एफआईआर कैसे दर्ज किया जाएगा, इसका जो प्रक्रिया क्या होगी, इसका प्रोविज़न जो है धारा एक सौ चौवन के अंतर्गत दिया गया है और ये जो है परिभाषा इसकी कहीं भी नहीं दी गई है Crpc में। नेक्स्ट है, बंदी व्यक्ति के स्वास्थ्य और सुरक्षा संबंधी उपबंध Crpc की किस धारा के अंतर्गत दिया गया है? तो बंदी व्यक्ति के स्वास्थ्य और सुरक्षा के बारे में जो उपबंध है वह धारा पचपन ए के अंतर्गत दिया गया है, जबकि धारा पचास ए के अंतर्गत दिया गया है कि गिरफ्तार अगर किसी व्यक्ति को किया जाता है तो ऐसी जो गिरफ्तारी होगी उसकी सूचना उसके मित्रों को या नातेदारों को दिया जाना आवश्यक है। तो गिरफ्तारी की स्थिति में सूचना के बारे में प्रावधान धारा पचास ए के अंतर्गत दिया गया है। और धारा तिरपन ए के अंतर्गत जो है यह रेप के जो अपराधी है उसका मेडिकल परीक्षण किया जाता है धारा तिरपन ए के अंतर्गत। और धारा साठ ए के अंतर्गत जो है यह गिरफ्तारी, यह प्रावधान किया गया है कि गिरफ्तारी जो है वह कठोरतापूर्वक और संहिता के अनुसार की जाएगी। तो इस प्रकार से ये जो सभी चारों धाराएं हैं इनके प्रावधान ये क्या हैं हमने देखा है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। Crpc की धाराओं में से निम्नलिखित किस धारा के अंतर्गत उच्च न्यायालय की अंतर्निहित शक्तियां बताई गई हैं? तो हाई कोर्ट की अंतर्निहित या इन, इनहेरेंट पावर जो है वह धारा चार सौ बयासी के अंतर्गत बताई गई है। इसके अलावा धारा 428 के अंतर्गत मुजरा के बारे में प्रावधान किया गया है, अर्थात मुजरा के बारे में प्रावधान जो है Crpc की धारा 428 के अंतर्गत, और साथ में आप सीपीसी को भी याद रखें कि सीपीसी की आदेश 8 और नियम 6 के अंतर्गत, इसके अलावा आदेश 20 और रूल 19 के अंतर्गत, तो इन तीन जगहों पर जो है मुजरा के बारे में प्रावधान किया गया है। तो यहाँ पर जो ये Crpc की धारा 428 है, इसका जो मुजरा होता है यह दंड की अवधि, मान लीजिए किसी व्यक्ति को दस वर्ष के कारावास से दंडित किया गया, उसको फाइनल सजा दी गई, लेकिन वह विचारण के दौरान दो वर्ष जो है जेल में बिता चुका है, तो ऐसी स्थिति में जब उसको निर्णय सुनाया जाएगा तो इसे दस में से दो वर्ष जो उसकी विचारण के दौरान उसने जेल में बिताया है तो इसको घटा दिया जाएगा, तो अब वह आठ वर्ष तक जो है जेल में बिताएगा। तो यह जो दो वर्ष उसको घटा दिया गया है तो इसी को मुजरा कहा जाता है। और सीपीसी में यही धन का मुजरा होता है जो कि धारा आदेश आठ नियम छः के अंतर्गत और आदेश बीस नियम उन्नीस के अंतर्गत जिसके बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट, Crpc की निम्न धाराओं में से किस धारा में उच्च न्यायालय में किसी मुकदमे का विचारण किया जा सकता है? तो हाई कोर्ट में किसी मामले का ट्रायल के बारे में जो प्रावधान है वो धारा चार सौ चौहत्तर के अंतर्गत दिया गया है, अर्थात धारा चार सौ चौहत्तर के तहत किसी मामले का जो विचारण है वह उच्च न्यायालय में किया जा सकता है। इसके अलावा धारा 407 के अंतर्गत अगर देखेंगे तो इसमें जो है मामलों के अंतरण की हाई कोर्ट की शक्ति के बारे में प्रावधान किया गया है। और धारा चार सौ तिरासी के अंतर्गत यह बताया गया है कि मजिस्ट्रेट के न्यायालय पर हाई कोर्ट का अधीक्षण होगा, तो यह जो है प्रावधान धारा चार सौ तिरासी के अंतर्गत किया गया है। नेक्स्ट है मुस्लिम महिला तलाक पर अधिकारों का संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी जो है इसके लागू होने के बाद मुस्लिम महिलाओं को गुजारा भत्ता पाने हेतु धारा 125 जो Crpc का जो प्रावधान है तो इसका जो क्षेत्राधिकार क्या है किया गया है इसे प्रतिधारित कर लिया गया है। अब नेक्स्ट, Crpc की निम्न धाराओं में से कौन सी धारा में निर्णय की भाषा और अंतर्वस्तु या विषय वस्तु के बारे में उपबंध किया गया है? तो निर्णय की भाषा और उसकी विषय वस्तु के बारे में प्रावधान धारा तीन सौ चौवन के अंतर्गत दिया गया है। इसके अलावा अगर देखेंगे तीन सौ तिरपन के अंतर्गत निर्णय के बारे में प्रावधान किया गया है और तीन सौ पचपन के अंतर्गत महानगर मजिस्ट्रेट अर्थात एम एम जो होते हैं, मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट जिसे कहा जाता है, तो इनके निर्णय के बारे में प्रावधान तीन सौ पचपन के अंतर्गत किया गया है। जबकि धारा तीन सौ छप्पन के अंतर्गत जब पूर्वतन दोषसिद्ध अपराधी को अपने पते की सूचना देने के आदेश के संबंध में प्रावधान तीन सौ छप्पन के अंतर्गत किया गया है। नेक्स्ट, Crpc की निम्न धाराओं में से किस धारा के अंतर्गत बताया गया है कि द्वितीय श्रेणी मजिस्ट्रेट संक्षिप्त विचारण कर सकता है? तो संक्षिप्त विचारण के बारे में जो प्रावधान है Crpc की धारा दो सौ साठ से लेके दो सौ पैंसठ तक में दिया गया है। और जो सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट है तो वह संक्षिप्त विचारण कब कर सकता है, तो इसके बारे में प्रावधान धारा दो सौ इकसठ के अंतर्गत दिया गया है। और ऐसा जो मजिस्ट्रेट है ऐसे अपराध का विचारण कर सकता है जो कि केवल जुर्माने से दंडनीय है या जुर्माना सहित या रहित छः माह तक के कारावास से दंडनीय अपराध है। तो ऐसे ही अपराधों का केवल विचारण जो है सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट कर सकता है धारा दो सौ इकसठ के तहत। नेक्स्ट है, Crpc की धारा एक सौ नब्बे दो के अंतर्गत द्वितीय श्रेणी मजिस्ट्रेट को निम्न में से कौन अपराधों का संज्ञान लेने के लिए अधिकृत कर सकता है? तो एक सौ नब्बे के अंतर्गत जो है अपराधों के संज्ञान के बारे में प्रावधान किया गया है। और धारा एक सौ नब्बे का खंड दो जब देखेंगे तो उसमें जो है यह प्रावधान है कि जो मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट होते हैं वह द्वितीय श्रेणी मजिस्ट्रेट को अपराधों का संज्ञान लेने के लिए अधिकृत कर सकते हैं। नेक्स्ट, Crpc की धारा टू एक्स में वारंट केस को परिभाषित किया गया है। और वारंट केस से तात्पर्य है कि ऐसा मामला जिसमें जो है जो सज़ा है मृत्युदंड है, आजीवन कारावास है या दो वर्ष से अधिक के कारावास से दंडनीय अगर कोई मामला है, कोई अपराध है, तो वह जो मामला है वह वारंट मामला कहलाता है और इसकी परिभाषा धारा टू एक्स के अंतर्गत दी गई है। नेक्स्ट है, Crpc की निम्न धाराओं में से कौन सी धारा किसी पुरुष पुलिस अधिकारी को महिला के गिरफ्तारी के समय उसके शरीर को छूने से मना करती है? तो इसका जो प्रावधान है यह धारा छियालीस एक के परंतु के अंतर्गत दिया गया है। और इसके अनुसार कि जब किसी स्त्री को गिरफ्तार किया जाना है तो ऐसी स्थिति में जब तक कि परिस्थितियां प्रतिकूल न हो, गिरफ्तारी की उसको मौखिक रूप से सूचना दी जाएगी और उससे अपेक्षा की जाएगी, उपधारणा की जाएगी कि ऐसी सूचना देने पर वह महिला अपने आप को अभिरक्षा को सुपुर्द कर देगी। लेकिन जबकि परिस्थितियां विपरीत हैं और जो महिला पुलिस अधिकारी उपस्थित नहीं है तो ऐसी स्थिति में कोई पुरुष पुलिस अधिकारी भी स्त्री की गिरफ्तारी कर सकता है, लेकिन ऐसी गिरफ्तारी करते समय वह उसको उसका जो है स्पर्श या उसके शरीर का स्पर्श नहीं करेगा।
नेक्स्ट है, जब कोई परिवाद मजिस्ट्रेट के यहाँ पेश किया जाता है और मजिस्ट्रेट उस परिवाद को आगे बढ़ाते हुए परिवादी और गवाहों की परीक्षा प्रारंभ कर देता है, तब मजिस्ट्रेट का कार्य निम्न में से कौन सा है? तो ऐसी स्थिति में जो मजिस्ट्रेट है वह परीक्षण प्रारंभ करेगा। इसके बारे में प्रावधान जो है धारा 200 के अंतर्गत दिया गया है Crpc में। नेक्स्ट है, Crpc की धारा 438 के अधीन अग्रिम जमानत के लिए आवेदन निम्न किन अपराधों के लिए किया जा सकता है? तो अग्रिम जमानत के बारे में जो प्रावधान है वो Crpc की धारा 438 के अंतर्गत दिया गया है और 438 के तहत अग्रिम जमानत के लिए आवेदन जो है वह केवल गैर जमानती जो अपराध हैं उसी के मामले में ही दिया जा सकता है। और धारा 438 को अगर देखेंगे तो उसमें यह प्रावधान किया गया है कि यदि किसी व्यक्ति को युक्तियुक्त आशंका है कि उसको किसी गैर जमानती अपराध के लिए गिरफ्तार किया जा सकता है तो ऐसी स्थिति में वह जो है न्यायालय से यह आवेदन कर सकेगा कि ऐसी गिरफ्तारी की स्थिति में उसको जमानत पर छोड़ दिया जाए। नेक्स्ट है, Crpc के किस धारा में परिसीमा काल के प्रारंभ की तारीख को बताया गया है? अर्थात जो परिसीमा काल का प्रारंभ होगा वह कब से होगा, तो इसके बारे में प्रावधान जो है वह किस धारा के अंतर्गत किया गया है? तो यह प्रावधान जो है वो धारा चार सौ उनहत्तर के अंतर्गत किया गया है। जबकि धारा चार सौ सड़सठ के अंतर्गत ये परिसीमा काल की क्या होगी इसकी परिभाषा बताई गई है। और धारा चार सौ अड़सठ के अंतर्गत यह बताया गया है कि जो परिसीमा काल है उसकी समाप्ति के बाद किसी भी मामले का संज्ञान नहीं लिया जा सकता है। तो कौन से मामले हैं, किस कितनी अवधि है कि जबकि परिसीमा काल समाप्त हो जाता है और उसके बाद संज्ञान नहीं लिया जा सकता। तो इसमें जो है तीन प्रकार हैं। पहला है कि जबकि अपराध जो है केवल जुर्माने से दंडनीय है तो वहाँ पे जो परिसीमा काल है वह छः महीने होगी। दूसरा है अगर एक वर्ष तक का जो कारावास है उससे दंडनीय अपराध है तो ऐसी स्थिति में जो संज्ञान की परिसीमा काल होगा वह एक वर्ष होगा। और अधिकतम तीन वर्ष या उससे कम का अगर दंडनीय अपराध का मामला है तो वहाँ पर संज्ञान की जो परिसीमा होगी वह तीन वर्ष होगी। लेकिन अगर तीन वर्ष से अधिक के दंड से दंडनीय कोई अपराध है, तीन वर्ष से अधिक से दंडनीय अगर कोई अपराध है तो ऐसी स्थिति में जो परिसीमा काल है उसका निर्धारण नहीं किया गया है, उसके बारे में कुछ नहीं बताया गया है। तो वो ऐसे मामले का जो संज्ञान है वह कभी भी लिया जा सकता है। और धारा चार सौ उनहत्तर के अंतर्गत जो है यह परिसीमा काल का प्रारंभ कब से होगा इसके बारे में बताया गया है। तो इसके अनुसार जो परिसीमा काल का प्रारंभ होगा वह अपराध की तारीख से होगा। अगर अपराध की तारीख जो है किसी व्यक्ति को पता नहीं है, अपराध किसी व्यक्ति को नहीं बल्कि पीड़ित व्यक्ति को नहीं पता है या पुलिस को नहीं पता है, तो उस दिन जो है ये ऐसे परिसीमा काल का प्रारंभ होगा जिस दिन पहली बार अपराध का पता चलता है या सूचना जो है पुलिस को मिलती है।
तो इस प्रकार से इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा चार सौ उनहत्तर के अंतर्गत दिया गया है और 470 में बताया गया है कि कुछ दशाओं में यह जो है समय का अपवर्जन किया जाएगा। नेक्स्ट है, Crpc की निम्न धाराओं में से किस धारा में कहा गया है कि कोई भी न्यायाधीश या मजिस्ट्रेट ऐसे मामले का जिसमें वह स्वयं हितबद्ध है उसका विचारण नहीं करेगा। तो इस तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा चार सौ उन्यासी के अंतर्गत किया गया है और इसमें यह बताया गया है कि अगर वह मामला जिसमें न्यायाधीश या मजिस्ट्रेट स्वयं जो है पर्सनल रूप से उसमें इंटरेस्टेड हैं या वैयक्तिक रूप से हितबद्ध हैं तो वे जो है उस मामले का विचारण नहीं करेंगे। तो यह जो धारा है वह नेचुरल जस्टिस या जो है फेयर ट्रायल के सिद्धांत पर आधारित है। इसके अलावा जो है यह धारा चार सौ अठहत्तर के अंतर्गत यह बताया गया है कि कुछ दशाओं में कार्यपालक मजिस्ट्रेट को सौंपे गए कार्यों को परावर्तित करने की शक्ति के बारे में प्रावधान यह जो धारा चार सौ अठहत्तर के अंतर्गत दिया गया है। और जबकि धारा चार सौ सतहत्तर में है हाई कोर्ट की नियम बनाने की शक्ति है और हाई कोर्ट जो है राज्य सरकार की पूर्व मंजूरी से ही ऐसे नियम को बना सकता है। इसके अलावा जो चार सौ बयासी है इसमें जो है उच्च न्यायालय की अंतर्निहित शक्तियों के बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है, Crpc के निम्नलिखित में से कौन सी धारा अपराध शब्द को परिभाषित करती है? तो अपराध की जो परिभाषा है वो धारा टू एन के अंतर्गत दी गई है Crpc में और इसके अनुसार अपराध से कोई ऐसा कार्य या लोप अभिप्रेत है जो कि तत्समय प्रवृत्त किसी विधि के द्वारा दंडनीय बना दिया गया है और इसके अंतर्गत कोई ऐसा कार्य भी आता है जिसके बारे में पशु अत्याचार अधिनियम की धारा 100, तो यह जो परिभाषा है धारा टू एन के अंतर्गत दी गई है। नेक्स्ट है, Crpc के अंतर्गत सौदा अभिवाक या प्ली बार्गेनिंग के लिए आवेदन कौन कर सकता है? तो प्ली बार्गेनिंग के बारे में जो प्रावधान है यह धारा दो सौ पैंसठ ए से लेकर दो सौ पैंसठ एल तक के अंतर्गत दिया गया है और इसके अंतर्गत जो आवेदन है वह अभियुक्त व्यक्ति के द्वारा किया जाता है और ऐसा जो आवेदन है उस न्यायालय में किया जाता है जिसमें कि अपराध विचारणीय है और जो अपराध होगा सात वर्ष से कम के दंड से दंडनीय होना चाहिए। तो ऐसे मामले में ही जो है प्ली बार्गेनिंग के लिए आवेदन किया जा सकता है। नेक्स्ट है, Crpc के अंतर्गत तीन वर्ष से अधिक के कारावास से दंडनीय अपराध के लिए वाद दायर करने हेतु जो परिसीमा काल का निर्धारण है वह क्या होगा? अर्थात अगर कोई मामला तीन वर्ष से अधिक के कारावास से दंडनीय है तो ऐसी स्थिति में जो परिसीमा काल होगा वह क्या होगा संज्ञान लेने की। तो तीन वर्ष से अधिक के मामले में परिसीमा जो अवधि है वह निर्धारित नहीं की गई है और इसके बारे में जो प्रावधान है धारा दो सौ अड़सठ के खंड दो के अंतर्गत किया गया है।
नेक्स्ट है, उच्चतम न्यायालय ने किस वाद में यह निर्धारित किया कि बलात्कार के मामलों का निपटारा मध्यस्थता के द्वारा नहीं किया जा सकता है? तो यह बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये इसमें एक बहुत महत्वपूर्ण डिसीजन भी है। यह मध्य प्रदेश राज्य बनाम मदन लाल का केस है, सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा इसमें निर्णय दिया गया है और 2015 का निर्णय है ये। तो इसमें जो है कहा गया कि बलात्कार एक गंभीर अपराध है और इसका निपटारा किसी भी तरीके से मध्यस्थता के द्वारा नहीं किया जाना चाहिए। और इसमें महत्वपूर्ण निर्णय देते हुए सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि किसी भी परिस्थिति में इसमें इस मामले में समझौता नहीं किया जा सकता है। और अगर आरोपी जो है यहाँ पीड़िता से शादी कर लेता है तो ऐसे शादी कर देने से जो अपराध है उसकी गंभीरता कम नहीं हो जाती है और जो अपराधी है वह छूट नहीं सकता है। तो यही जो निर्णय है मध्य प्रदेश राज्य बनाम मदन लाल का केस है उसमें दिया गया था। नेक्स्ट है, Crpc की निम्न धाराओं में से कौन सी धारा कहती है कि जब तक अन्यथा उपबंधित न हो कोई अपील नहीं हो सकती है? तो इसके बारे में प्रावधान धारा 372 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, Crpc की निम्न किस धारा के अंतर्गत वे अनियमितताएं बताई गई हैं जो कि प्रक्रिया को दूषित नहीं करती हैं? तो कौन सी अनियमितताएं हैं जो कि कार्यवाही को या प्रक्रिया को दूषित नहीं करती हैं? तो इसके बारे में प्रावधान धारा चार सौ एक साठ के अंतर्गत बताया गया है। और वे कौन सी अनियमितताएं हैं जो कि कार्यवाही को दूषित करती हैं? तो इसके बारे में प्रावधान धारा 461 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, निम्न प्रकरणों में से किस एक में सर्वोच्च न्यायालय ने तेजाब हमले में घायल व्यक्ति के चिकित्सकीय इलाज के लिए निर्देश जारी किए हैं? अर्थात जो एसिड अटैक है इसमें आ, किस केस में सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय दिया है कि चिकित्सकीय या मेडिकल जो ट्रीटमेंट के लिए खर्च लगता है उसको दिया जाना चाहिए, उसका निर्धारण। तो यह जो केस है लक्ष्मी बनाम भारत संघ का, यह 2015 का केस है और एसिड अटैक के ऊपर यह लीडिंग केस है। और इसमें जो है सर्वोच्च न्यायालय ने कुछ गाइडलाइन भी जारी किया था और तेजाब के विक्रय पर खुलेआम विक्रय जो होता है उस पर रोक लगाई थी। और इसमें जो है यह निर्णय दिया कि मेडिकल खर्च के लिए कम से कम 3 लाख रुपए जो है दिया जाना चाहिए। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया विषय भारत के संविधान की किस अनुसूची के अंतर्गत आता है? तो Crpc जो है यह समवर्ती सूची के अंतर्गत आती है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा में हुई अनियमितताएं जो विचारण को दूषित करती हैं यह बताई गई हैं। तो अभी हमने देखा है कि धारा 461 के अंतर्गत वे अनियमितताएं हैं जो कि कार्यवाही को दूषित करती हैं, जबकि धारा 460 के अंतर्गत वे अनियमितताएं हैं जो कि कार्यवाही को दूषित नहीं करती हैं। नेक्स्ट है, Crpc की धारा टू डी में जो परिवाद की परिभाषा दी गई है, तो परिवाद में जो है कैसे अपराध से संबंधित है, अर्थात किस प्रकार के अपराध का परिवाद किया जा सकता है। तो यह जो प्रश्न है यह 2013 में पूछा गया है, PCSJ की परीक्षा में, 2013 नहीं 2015 में पूछा गया है। तो परिवाद जो है यह संज्ञेय और असंज्ञेय यह दोनों प्रकार के मामलों में परिवाद किया जा सकता है।
नेक्स्ट, Crpc की निम्न किस धारा के अंतर्गत यह कहा गया है कि गिरफ्तार व्यक्ति को गिरफ्तारी के बाद 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के समक्ष प्रस्तुत किया जाना आवश्यक है या आज्ञापक है? तो इसके बारे में प्रावधान धारा सत्तावन के अंतर्गत किया गया है। इसके अलावा धारा इक्यावन में गिरफ्तार किए गए व्यक्तियों की तलाशी के बारे में प्रावधान है और धारा छप्पन के अंतर्गत गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को मजिस्ट्रेट या पुलिस थाने के भारसाधक अधिकारी के समक्ष ले जाए जाने के संबंध में प्रावधान किया गया है। और धारा उनसठ के अंतर्गत जो पकड़े गए व्यक्ति हैं उनका कब उन्मोचन किया जाएगा इसके बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है, Crpc के किस धारा के अंतर्गत भरण पोषण के लिए जो भत्ता दिया जाता है उसमें परिवर्तन के बारे में प्रावधान किया गया है? तो भरण पोषण भत्ते में परिवर्तन के बारे में जो प्रावधान है यह धारा एक सौ सत्ताईस के अंतर्गत किया गया है। और ऐसा जो परिवर्तन है वह तब किया जा सकता है जबकि मान लीजिए अगर भरण पोषण का आदेश जो है पत्नी को दिया गया है और पत्नी क्या करती है कि वह पुनः विवाह कर लेती है कहीं अन्यत्र, तो ऐसी स्थिति में वह भत्ते का परिवर्तन कर दिया जाएगा। और अगर वह किसी जो निश्चित धनराशि है वह जो कि किसी रूढ़ जन्य या अपनी जो पर्सनल Law है उसके तहत आ, कोई निश्चित धनराशि है, अगर उस धनराशि को यह प्राप्त कर लेती है तो वहाँ पर भी भरण पोषण भत्ते में बदलाव किया जा सकता है। इसके अलावा अगर वो महिला जो है, वह पत्नी जो है, वो अपने अधिकारों का स्वेच्छापूर्वक त्याग कर देती है तो ऐसी स्थिति में या अगर परिस्थितियों में परिवर्तन कर दिया हो जाता है तो इन सब मामलों में जो भरण पोषण भत्ता है उसमें परिवर्तन किया जा सकता है या उसमें बदलाव किया जा सकता है। तो इसके संबंध में जो प्रावधान है वो धारा 127 के अंतर्गत दिया गया है। इसके अलावा धारा 125 के तहत भरण पोषण का आदेश दिया जाता है और धारा 126 में यह भरण पोषण आदेश किस प्रकार से दिया जाएगा, उसका प्रवर्तन कैसे होगा, इसकी प्रक्रिया बताई गई है। और धारा 128 के अंतर्गत जो आदेश है वह प्रवर्तित कैसे किया जाएगा तो उसके बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट, Crpc की धारा 438 के अधीन अग्रिम जमानत निम्नलिखित प्रकार के अपराधों के लिए है। अर्थात जो अग्रिम जमानत का प्रावधान है वह किस प्रकार के अपराधों के लिए लागू होता है? तो अग्रिम जमानत जो है वह केवल गैर जमानती अपराधों के मामलों में ही दिया जा सकता है, जमानती अपराधों में नहीं, क्योंकि जमानती अपराध में तो जमानत जो है अधिकार स्वरूप प्राप्त की जाती है, तो ऐसी स्थिति में वहाँ पर अग्रिम जमानत के संबंध में कोई प्रावधान नहीं है। नेक्स्ट, Crpc की धाराओं में से किस धारा में संज्ञेय अपराध को परिभाषित किया गया है? तो संज्ञेय अपराध की जो परिभाषा है यह धारा टू सी के अंतर्गत दिया गया है। इसके अलावा धारा टू ए के अंतर्गत जमानती अपराध को परिभाषित किया गया है और धारा टू बी के अंतर्गत आरोप को परिभाषित किया गया है और धारा टू आई है ये, तो टू आई के अंतर्गत न्यायिक कार्यवाही को परिभाषित किया गया है।
नेक्स्ट, राज्य सरकार के द्वारा दंडादेश के विरुद्ध अपील दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा के अंतर्गत की जाती है? तो राज्य सरकार के द्वारा जो है धारा 377 के तहत अपील की जाती है दंडादेश के विरुद्ध। और ऐसी जो अपील है यह कोर्ट ऑफ सेशन में की जा सकती है और हाई कोर्ट में भी की जा सकती है। इसके अलावा धारा 375 के अंतर्गत कुछ मामलों में जबकि अभियुक्त जो है अपना अपराध स्वीकार करता है तो वहाँ पर अपील करने से प्रतिबंध लगाया गया है, अर्थात ऐसी स्थिति में अपील नहीं होगी जबकि जो अभियुक्त है वह अपने दोषी होना स्वीकार कर लेता है। और धारा 376 के अंतर्गत छोटे मामलों में अपील नहीं होगी, इसके बारे में प्रावधान किया गया है। और आगे जो है धारा तीन सौ उन्यासी के अंतर्गत यह प्रावधान है कि कुछ मामलों में उच्च न्यायालय के द्वारा दोष सिद्ध किए जाने के विरुद्ध अपील, तो इसके बारे में प्रावधान धारा तीन सौ उन्यासी के अंतर्गत किया गया है। नेक्स्ट, किसी गर्भवती स्त्री के मृत्युदंड को आजीवन कारावास के रूप में लघुकरण कौन कर सकता है? तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा 416 के अंतर्गत दिया गया है। और इसके अनुसार कि जब कोई स्त्री को मृत्युदंड दिया जाता है और वह जो स्त्री है गर्भवती पाई जाती है तो ऐसी स्थिति में जो उच्च न्यायालय है वह दंडादेश को आजीवन कारावास के रूप में उसका लघुकरण कर सकता है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की कौन सी धारा यह उपबंध करती है कि सत्र न्यायालय द्वारा दिए गए मृत्युदंड का निष्पादन करने से पूर्व उच्च न्यायालय के द्वारा उसकी पुष्टि किया जाना आवश्यक है? तो इसके बारे में जो प्रावधान है वह धारा तीन सौ छाछठ के अंतर्गत दिया गया है। और इसके अनुसार अगर कोई सत्र न्यायालय के द्वारा मृत्युदंड पारित किया जाता है तो उसकी जो उच्च न्यायालय के द्वारा पुष्टि किया जाना आवश्यक है और ऐसी जो पुष्टि होगी वह कम से कम दो जजों के द्वारा की जाती है। नेक्स्ट है, मृत्युदंड की पुष्टि के लिए उच्च न्यायालय के कम से कम कितने न्यायाधीशों के हस्ताक्षर की आवश्यकता होती है? तो अभी हमने बताया है कि जो मृत्युदंड जो पारित किया जाता है सत्र न्यायालय के द्वारा उसको हाई कोर्ट के समक्ष भेजा जाता है उसकी पुष्टि के लिए। तो ऐसी स्थिति में धारा चार सौ उनहत्तर के अनुसार ऐसी चार सौ नहीं, धारा तीन सौ उनहत्तर के अनुसार ऐसे जो निर्णय है मृत्युदंड का उस पर जो है कम से कम दो न्यायाधीशों के द्वारा, हाई कोर्ट के दो न्यायाधीशों के द्वारा उसकी पुष्टि किया जाना आवश्यक होता है। नेक्स्ट, समनीय तथा असमनीय अपराधों का वर्गीकरण यह Crpc के अंतर्गत कहाँ पर किया गया है? तो समनीय और असमनीय अपराधों का जो वर्गीकरण है यह धारा 320 के अंतर्गत किया गया है, जबकि प्रथम अनुसूची में जमानती और गैर जमानती अपराधों के बारे में बताया गया है और धारा 321 के अंतर्गत अभियोजन वा, वापस लिए जाने के संबंध में प्रावधान किया गया है। और कोई अभियोजन जो है धारा 321 के अंतर्गत लोक अभियोजक या सहायक लोक अभियोजक जो है वह निर्णय सुनाए जाने से पहले जो है न्यायालय की अनुमति से अभियोजन वापस ले सकते हैं। और जो दूसरी अनुसूची है अगर उसको देखेंगे तो दूसरी अनुसूची में Crpc की उसमें कुछ प्रारूप दिए गए हैं, जैसे गिरफ्तारी का वारंट क्या होगा या मृत्युदंड का वारंट क्या होगा, इस प्रकार के जो प्रारूप हैं वह दूसरी अनुसूची के अंतर्गत दिए गए हैं। नेक्स्ट, दीना बनाम भारत संघ का केस किससे संबंधित है? तो यह जो केस है यह फांसी के द्वारा मृत्युदंड देने से संबंधित है, दीना बनाम भारत संघ का। दोस्तों इस तो न्यायमूर्ति जे एस वर्मा की एक समिति थी जो 2013 में बनाई गई थी, जो निर्भया कांड हुआ था, तो उस दौरान जो है ये समिति का गठन किया गया था और इस समिति की सिफारिश के आधार पर जो क्रिमिनल Law में अमेंडमेंट किया गया था 2013 में, तो इस रिपोर्ट में जो है यह अप्रवेशन वाले यौन हमले जो थे उसको क्या कहा जाए, यह जो संस्तुति दी गई थी। तो इसमें जो संस्तुति दी गई थी कि अप्रवेशन वाले जो सेक्सुअल असॉल्ट हैं उनको यौन हमला माना गया, कि अप्रवेशन वाले जो यौन हमले हैं उनको बलात्कार नहीं माना गया है बल्कि यौन हमला माना गया है। नेक्स्ट है, भारतीय दंड संहिता के अध्याय 21 के अंतर्गत मानहानि के अपराध का संज्ञान लिया जा सकता है। तो मानहानि के अपराध का संज्ञान जो है वह किसके द्वारा लिया जाता है या किस आधार पर लिया जाता है? तो जब Crpc की धारा 199 को देखेंगे तो उसमें जो खंड एक है उसमें यह बताया गया है कि कोई न्यायालय आईपीसी के अध्याय 21 के अधीन जो दंडनीय अपराध है अर्थात जो मानहानि का अपराध है उसमें अपराध से जो पीड़ित व्यक्ति होता है, जो व्यथित व्यक्ति होता है, उसके किए गए परिवाद पर ही जो अपराध का संज्ञान लिया जाता है। और इसके अलावा इस व्यक्ति के, पीड़ित व्यक्ति के परिवाद के अलावा अगर जो पीड़ित है वह 18 वर्ष से कम आयु का व्यक्ति है या जड़ है या पागल है या रोग रोगी है या पर्दानसीन कोई महिला है जो कि अपनी रूढ़ियों के कारण जो है लोगों के सामने नहीं आ सकती है, तो ऐसी स्थिति में वह जो परिवाद है वह किसी अन्य व्यक्ति के द्वारा न्यायालय की अनुमति से भी किया जा सकता है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 161 के अंतर्गत अन्वेषण के दौरान पुलिस अधिकारी द्वारा रिकॉर्ड किए गए अभियुक्त के कथन को परीक्षण के द्वारा दौरान जो है यह उपयोग में लाया जा सकता है। तो किस कार्य के लिए इसे परीक्षण के दौरान या विचारण के दौरान उपयोग में लाया जा सकता है? तो इसके बारे में जो प्रावधान है यह 161 के अंतर्गत दिया गया है Crpc की धारा में। और यह जो उसका पुराना जो कथन है यह साक्षी का, जिसने अपना जो कथन दिया था इन्वेस्टिगेशन के दौरान, तो उस साक्षी का जो है विरोध करने के लिए या उसके साक्ष्यों का जो बातों का खंडन करने के लिए उसके पूर्व कथन का ही उपयोग में लाया जा सकता है। तो इसका तात्पर्य यह है कि अगर कोई साक्षी है, कोई कथन करता है और पश्चातवर्ती जब वह अवसर पर न्यायालय में प्रस्तुत होता है और न्यायालय में वह कोई दूसरा कथन करता है, तो ऐसी स्थिति में इसके जो इस दूसरे वाले कथन का खंडन करने के लिए यह जो इन्वेस्टिगेशन के दौरान एक सौ इकसठ के तहत जो उसने कथन किया था तो इसको पेश किया जा सकेगा। तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो Crpc की धारा एक सौ इकसठ के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, डाकघर की तलाशी का वारंट कौन जारी कर सकता है? तो डाकघर की तलाशी का वारंट जो है यह धारा तिरानवे की खंड तीन के तहत जो है जारी किया जाता है और यह जारी करने की जो शक्ति होती है वह जिला मजिस्ट्रेट को होती है और मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट अर्थात सीजेएम को होती है। तो इस प्रकार से यह डीएम और सीजेएम यह दो जो अधिकारी हैं यह डाकघर की तलाशी का वारंट जारी कर सकते हैं। नेक्स्ट, दंड प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत फरार अभियुक्त की गैर हाजिरी में साक्षी की परीक्षा की जा सकती है। तो ऐसा जो प्रावधान है वह धारा दो सौ निन्यानवे के अंतर्गत दिया गया है। इस धारा दो सौ निन्यानवे के अंतर्गत यह प्रावधान है कि अभियुक्त की अनुपस्थिति में भी कब साक्ष्य लिया जा सकेगा या जो साक्षी की परीक्षा की जा सकेगी। इसके अलावा तीन सौ इक्कीस को अगर देखेंगे तो तीन सौ इक्कीस के अंतर्गत अभियोजन वापस लिए जाने के बारे में प्रावधान है, अभियोजन वापस लिए जाने के बारे में प्रावधान किया गया है। और धारा दो सौ चौबीस के अंतर्गत यह प्रावधान है कि जबकि कई आरोपों में से केवल एक के लिए दोष सिद्ध किया जाता है तो ऐसी स्थिति में जो शेष आरोप हैं उसको वापस लिया जा सकता है। इसके अलावा तीन सौ एक के अंतर्गत दिया गया है कि लोक अभियोजक के द्वारा जब कोई मामले का भार साधक लोक अभियोजक है वह किसी जो है लिखित प्राधिकार के बिना वह न्यायालय में हाजिर हो सकता है और अभियोजन कर सकता है। तो इसके बारे में प्रावधान धारा तीन सौ एक के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत उस अपराध के लिए जो सिर्फ आर्थिक दंड से दंडनीय है अर्थात केवल जुर्माने से दंडनीय है तो उसमें परिसीमा काल कितनी होगी। तो परिसीमा काल के बारे में जो प्रावधान है वह Crpc की धारा चार सौ अड़सठ के अंतर्गत दिया गया है। और इसमें जो बताया गया है कि अगर कोई अपराध केवल जुर्माने से दंडनीय है तो ऐसी स्थिति में जो परिसीमा काल होगा वह छः महीने होगा। और अगर कोई ऐसा जो अपराध है जो कि एक वर्ष तक के कारावास से दंडनीय है तो वहाँ पर जो परिसीमा काल होगा एक वर्ष होगा। और एक वर्ष से अधिक लेकिन तीन वर्ष तक के से कारावास से दंडनीय अगर कोई अपराध है तो वहाँ पर तीन वर्ष का जो है परिसीमा काल होगा। और तीन वर्ष से अधिक के अगर दंड से दंडनीय कोई अपराध है तो उसकी स्थिति में परिसीमा काल के बारे में कोई प्रावधान नहीं किया गया है धारा चार सौ अड़सठ के अंतर्गत। नेक्स्ट है दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ तिरासी। तो एक सौ तिरासी में क्या है कि यात्रा अथवा जल यात्रा में अगर कोई अपराध किया जाता है तो ऐसी स्थिति में उस अपराध का जो विचारण का स्थान होगा या उस अपराध का विचारण होगा वह किस न्यायालय में किया जाएगा, इसके बारे में प्रावधान किया गया है। तो यह जो धारा एक सौ तिरासी है यह खुले समुद्री यात्रा पर लागू नहीं होती है, अर्थात इसके जो प्रावधान है यह खुले समुद्री यात्रा के मामले में लागू नहीं होते हैं।
नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता के किस धारा के अंतर्गत दोष सिद्धि पर परिशांति बनाए रखने की प्रत्याभूति का उपबंध दिया गया है? तो यह उपबंध जो है दोष सिद्धि पर परिशांति के बारे में जो प्रावधान है यह धारा 106 के अंतर्गत दिया गया है। और इसमें जो जो प्रतिभूति के लिए जो आदेश दिया जाता है यह सत्र न्यायालय अर्थात कोर्ट ऑफ सेशन या फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट के द्वारा जो है इसके यह आदेश इस धारा के तहत दिया जाता है। और उसमें तीन वर्ष तक की अवधि के लिए जो है परिशांति बनाए रखने के लिए उसे प्रत्याभूति देने का आदेश दिया जाता है। इसके अलावा अगर धारा 108 देखेंगे तो इसमें जो है कार्यपालक मजिस्ट्रेट के द्वारा राजद्रोहात्मक बातें जो फैलाने का आरोप है या संदेह है किसी व्यक्ति पर, तो ऐसे व्यक्ति से जो है सदाचार के लिए प्रतिभूति के लिए आदेश दिया जाता है। और इसी प्रकार से धारा 109 को देखेंगे तो इसमें संदिग्ध व्यक्तियों से जो है सदाचार के लिए प्रतिभूत की मांग की जाती है। और धारा 111 के तहत जो है इन सब के तहत जो आदेश जो है वो दिया जाता है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 27 के अनुसार किशोर की उम्र कितनी है? तो यह जो है महत्वपूर्ण है कि धारा जो 27 है उसमें किशोर की उम्र जो है वह 16 वर्ष है, अर्थात कोई व्यक्ति जब 16 वर्ष या उससे कम की आयु का है तो उसे किशोर माना जाएगा। और अगर धारा 27 में यह प्रावधान है कि अगर जो कि कोई ऐसा अपराध है जो कि मृत्युदंड या आजीवन कारावास से दंडनीय नहीं है, अर्थात मृत्युदंड और आजीवन कारावास से दंडनीय से भिन्न कोई अपराध किसी किशोर के द्वारा अर्थात 16 वर्ष से कम आयु के व्यक्ति के द्वारा किया जाता है, तो ऐसी स्थिति में उस व्यक्ति को मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट या बालक अधिनियम या किशोर अपराधियों के उपचार और प्रशिक्षण तथा पुनर्वास पुनर्वास के लिए जो कोई विधि है उसके तहत सशक्त किया गया कोई मजिस्ट्रेट है तो उसके समक्ष ऐसा जो व्यक्ति है, किशोर व्यक्ति, उसे पेश किया जाएगा। नेक्स्ट है, आपराधिक विचारण में साक्ष्य कौन लिखता है? तो आपराधिक विचारण के मामले में साक्ष्य जो है यह मजिस्ट्रेट के द्वारा लिखा जाता है। और इसके बारे में जो प्रावधान है यह धारा 275 में और 276 के अंतर्गत दिया गया है। और 275 में जो साक्ष्य लिया जाता है, लिखा जाता है, यह वारंट मामले में, वारंट मामले में जो साक्ष्य लिखा जाता है यह धारा 275 के तहत लिखा जाता है। और 276 के तहत यह कोर्ट ऑफ कोर्ट ऑफ सेशन अर्थात सत्र न्यायालय के समक्ष जो विचारण होता है तो ऐसी स्थिति में जो साक्ष्य का अभिलेखन किया जाता है वह सत्र न्यायालय के द्वारा किया जाता है। इसके अलावा धारा 274 को देखेंगे तो 274 के अंतर्गत समन मामले में अगर कोई समन विचारण हो रहा है तो ऐसी स्थिति में वहाँ पर जो है साक्ष्य लिखा जाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर आपराधिक विचारण में पूछा है तो आपराधिक विचारण में जो साक्ष्य का अभिलेखन किया जाता है यह धारा 275 के तहत मजिस्ट्रेट के द्वारा और 276 के तहत सत्र न्यायालय के द्वारा लिखा जाता है।
नेक्स्ट, दंड प्रक्रिया संहिता की कौन सी धारा लागू होगी जबकि पुलिस थाने के भार साधक अधिकारी को यह सूचना मिलती है कि किसी व्यक्ति ने आत्महत्या कर ली है? तो आत्महत्या के बारे में जो प्रावधान है कि अगर किसी व्यक्ति ने आत्महत्या कर ली है या उसकी मृत्यु जो है किसी जीव जंतु के काटने से हुआ है या किसी अपराध ऐसा प्रतीत होता है कि उसके मृत्यु में जो है कोई अपराध किया गया है जिस अपराध के कारण उसकी मृत्यु कारित होती है, तो ऐसी स्थिति में जो है ये धारा एक सौ चौहत्तर के जो प्रावधान है वह लागू होंगे। नेक्स्ट है, एक ऐसे कृत्य का अभियुक्त है जो कि चोरी अथवा चुराई गई संपत्ति प्राप्त करना या आपराधिक न्यास भंग की कोटि में आ सकता है। तो यहाँ पर अ को चोरी के लिए आरोपित किया गया और ऐसा प्रतीत होता है कि उसने आपराधिक न्यास भंग का भी अपराध किया है। तो आरोप तो चोरी के लिए लगाया गया है, लेकिन उसको बाद में ऐसा प्रतीत होता है कि उसने जो है आपराधिक न्यास भंग का अपराध किया है। तो ऐसी स्थिति में किस अपराध के लिए आरोप लगाया जा सकेगा, उसे दोष सिद्ध किया जा सकेगा। तो इसके बारे में जो प्रावधान है यह धारा 221 के अंतर्गत दिया गया है और यह जो प्रश्न है वह धारा 221 के दृष्टांत क पर आधारित है। और ऐसे मामले में उसे आपराधिक न्यासभंग के लिए दोष सिद्ध किया जा सकता है, भले ही उसे ऐसे अपराध का आरोप उसके ऊपर नहीं लगाया गया था, अर्थात भले ही उसको जो है उस अपराध के लिए आरोपित नहीं किया गया था, लेकिन फिर भी उसे उस अपराध आपराधिक न्यासभंग के लिए दोष सिद्ध किया जा सकता है। और यह जो प्रश्न है धारा 221 के दृष्टांत क पर आधारित है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता के अधीन उच्च न्यायालय अपनी पुनरीक्षण शक्ति का प्रयोग करते हुए यहाँ पर क्या कर सकता है? तो उच्च न्यायालय जो है उसकी पुनरीक्षण की शक्ति के बारे में जो प्रावधान है वो धारा चार सौ एक के अंतर्गत दिया गया है और धारा चार सौ एक के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है इसके खंड तीन के अंतर्गत कि जो है हाई कोर्ट अपनी पुनरीक्षण शक्ति का प्रयोग करते हुए अभियुक्त के दोष मुक्ति के निष्कर्ष को दोष सिद्धि के निष्कर्ष में परिवर्तित नहीं कर सकता है। अर्थात अगर कोई अभियुक्त है उसको न्यायालय के द्वारा दोष मुक्त कर दिया गया है और बाद में हाई कोर्ट अपनी जो पुनरीक्षण शक्ति का प्रयोग करते हुए उसे फिर से दोष सिद्ध नहीं कर सकता और यही प्रावधान धारा 401 के खंड तीन के अंतर्गत दिया गया है। इसके अलावा जो है पुनरीक्षण शक्ति के बारे में और भी प्रश्न जो पूछे जाते हैं वह धारा तीन सौ निन्यानवे है। तो तीन सौ निन्यानवे में जो है सत्र न्यायालय की पुनरीक्षण शक्ति के बारे में प्रावधान किया गया है और धारा 400 के अंतर्गत अपर सत्र न्यायाधीश की पुनरीक्षण के बारे में प्रावधान है और धारा 401 के अंतर्गत हाई कोर्ट की पुनरीक्षण शक्ति के बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 41 के अधीन पुलिस को एक व्यक्ति को गिरफ्तार करने की शक्ति है। तो पुलिस जो है किसी व्यक्ति को गिरफ्तार कर सकती है किस प्रकार के मामलों में, क्योंकि धारा 41 के अंतर्गत जो पुलिस अधिकारी है किसी व्यक्ति को वारंट के बिना गिरफ्तार कर सकता है अगर वो धारा 41 के अंतर्गत बताए गए कोई अपराध को करता है। तो यहाँ पर केवल युक्तियुक्त आशंका वाले मामले जो है इसी मामलों में ही उसे वारंट के बिना गिरफ्तार किया जाएगा, अन्यथा नहीं।
नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा के अंतर्गत अपराध शब्द को परिभाषित किया गया है? तो Crpc की धारा टू एन के अंतर्गत अपराध की परिभाषा दी गई है और अपराध की परिभाषा जो इसकी दी गई है इसके अनुसार कि अपराध के अंतर्गत कोई ऐसा कार्य आता है या लोप, तो कोई ऐसा कार्य या लोप जो है आता है जो किसी तत्समय प्रवृत्त विधि के द्वारा दंडनीय बना दे बना दिया गया है और इसके अंतर्गत ऐसा कार्य भी आता है जिसके बारे में पशु अत्याचार अधिनियम की धारा 20 के अंतर्गत परिवाद किया जा सकता है। तो इस प्रकार से कोई कार्य हो करके अपराध किया जा सकता है या लोप करके। तो कार्य का तात्पर्य तो आप जानते ही हैं कि कार्य करके कोई अपराध का इस प्रकार से किया जाता है, लेकिन लोप जो है, लोप का तात्पर्य है कि अगर किसी कार्य को करने का किसी व्यक्ति का विधिक कर्तव्य है, अर्थात वह कोई कार्य करने के लिए विधितः बाध्य है और उस कार्य को वह दुर्भावनापूर्वक आशय से नहीं करता है, तो इसे ही लोप कहा जाता है। नेक्स्ट है, उच्चतम न्यायालय ने निम्नलिखित में से किस मामले में यह निर्धारित किया है कि दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 125 जो कि भरण पोषण से संबंधित है वह सभी पर लागू होती है, चाहे वह किसी भी धर्म के अनुयायी क्यों न हो। तो ऐसा जो निर्णय था वह सर्वोच्च न्यायालय ने दिया था मोहम्मद अहमद खान बनाम शाहबानो बेगम के केस में। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 438 के अधीन अग्रिम जमानत मंजूर करने की शक्ति निम्नलिखित में से किसे प्राप्त है? तो अग्रिम जमानत के बारे में प्रावधान धारा 438 के अंतर्गत दिया गया है और अग्रिम जमानत जो मंजूर करने की शक्ति है वह सत्र न्यायालय और उच्च न्यायालय अर्थात सेशन कोर्ट को और हाई कोर्ट को, इन दोनों कोर्ट को यह शक्ति प्राप्त है। और इसके तहत जब किसी व्यक्ति को यह युक्तियुक्त रूप से आशंका है कि उसे किसी गैर जमानती मामले में गिरफ्तार किया जा सकता है, तो ऐसी स्थिति में वह व्यक्ति सत्र न्यायालय या उच्च न्यायालय के समक्ष आवेदन देता है, दे सकता है कि ऐसी गिरफ्तारी की स्थिति में उसको वो जमानत पर रिहा कर दिया जाए। तो इसे ही अग्रिम जमानत का कहा जाता है और इसके बारे में प्रावधान धारा 438 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की निम्नलिखित में से कौन सी धारा उच्च न्यायालय की पुनरीक्षण की शक्ति से संबंधित है? तो अभी हमने देखा है कि हाई कोर्ट की पुनरीक्षण की शक्ति के बारे में प्रावधान धारा 401 के अंतर्गत दिया गया है और धारा 399 के अंतर्गत सत्र न्यायालय की पुनरीक्षण की शक्ति के बारे में प्रावधान किया गया है और धारा तीन सौ पंचानवे को देखेंगे तो इसमें हाई कोर्ट को निर्देश से संबंधित प्रावधान किया गया है और निर्देश किसको किया जाता है, यह हाई कोर्ट को किया जाता है। इसके अलावा धारा तीन सौ छियानवे के अंतर्गत उच्च न्यायालय को अगर कोई निर्देश दिया जाता है, जो तीन सौ पंचानवे के तहत निर्देश दिया जाता है, तो धारा तीन सौ छियानवे में यह प्रावधान है कि ऐसे निर्देश पर हाई कोर्ट के द्वारा उस मामले का निपटारा किया जाएगा।
नेक्स्ट है, अपहरण और बलात्कार के मामले में एक निरक्षर तथा तथा गंवार युवती अभियोक्ता अर्थात पीड़िता के द्वारा दिए गए साक्ष्य के मामले में विरोधाभास और चूक जो है स्वाभाविक है, जहां तक उसकी याददाश्त, निरीक्षण और घटनाओं की कड़ी के वर्णन का संबंध है। तो यह निर्णय सर्वोच्च न्यायालय ने किस केस में दिया था? तो ऐसा जो निर्णय है यह सर्वोच्च न्यायालय जो है उत्तर प्रदेश राज्य बनाम छोटेलाल के केस में सन 2011 में दिया था। अपर मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट निम्नलिखित में से किस अवधि के लिए कारावास का दंड दे सकता है? तो अपर अपर मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट की जो दंड देने की शक्ति होती है वही शक्ति होती है जो कि मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट को होती है। अर्थात मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट और अपर मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट की जो शक्ति दंड देने की शक्तियां हैं वह दोनों समान है। और धारा उनतीस को अगर देखेंगे तो धारा उनतीस Crpc के अंतर्गत यह प्रावधान है कि जो मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट है वह सात वर्ष तक का कारावास का सजा जो है दे दे सकता है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता का कौन सा प्रावधान बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट के समान है? तो यह जो प्रावधान है यह धारा सत्तानवे के अंतर्गत दिया गया है। इसका नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा के अंतर्गत उच्च न्यायालय के द्वारा अंतर्निहित शक्तियों का प्रयोग किया जा सकता है? तो हाई कोर्ट की अंतर्निहित शक्तियों के बारे में जो प्रावधान है धारा चार सौ बयासी के अंतर्गत दिया गया है और यह जो धारा है बहुत महत्वपूर्ण है। और इस धारा के तहत जो है हाई कोर्ट किसी आदेश को प्रभावी करने के लिए या किसी न्यायालय की कार्यवाही का दुरुपयोग निवारित करने के लिए, अर्थात किसी न्यायालय की कार्यवाही का दुरुपयोग रोकने के लिए या कोई अन्य प्रकार से न्याय के उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए जो जो आदेश जो है देता है हाई कोर्ट। नेक्स्ट, दंड प्रक्रिया संहिता की कौन सी धारा लागू होगी जबकि पुलिस थाने के बाहर साधक अधिकारी को यह सूचना मिलती है कि किसी व्यक्ति ने आत्महत्या कर ली है? तो अभी हमने पहले भी देखा है, तो यहाँ पर जो है धारा एक सौ चौहत्तर लागू होगी, अर्थात एक सौ चौहत्तर के जो प्रावधान है वह लागू होंगे अगर किसी व्यक्ति के जो मृत्यु है वह आत्महत्या के कारण होती है या आ, उसके संबंध में कोई अपराध किया जाता है या जीव जंतु के काटने से या मशीन वशीन से किसी तरह से जो है उसकी मृत्यु कारित होती है, तो उसके बारे में जो जो प्रक्रिया लागू होगी वो धारा एक सौ चौहत्तर की लागू होगी। इसके नेक्स्ट, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ छाछठ ए के अंतर्गत जब तलाशी भारत से बाहर हो तो ऐसी स्थिति में जो आपराधिक न्यायालय है अर्थात जो आ, कोर्ट है, क्रिमिनल कोर्ट है, वह क्या जारी कर सकता है? तो जब भारत से बाहर तलाशी होने की स्थिति में धारा एक सौ छाछठ ए के तहत जो न्यायालय है वह प्रार्थना पत्र अर्थात लेटर ऑफ रिक्वेस्ट जारी करता है। और ऐसा जो पत्र है, अनुरोध पत्र है या प्रार्थना पत्र है, वह ऐसी रीति से जारी किया जाता है जो कि जो रीति जो है वह केंद्र सरकार के द्वारा निमित्त या विहित की जाए।
नेक्स्ट है, प्ली बार्गेनिंग का अध्याय जो है यह Crpc में कब जोड़ा गया या किस संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था? तो प्ली बार्गेनिंग जिसे सौदा अभिवाक भी कहा जाता है, इसका प्रावधान सन 2005 के जो संशोधन अधिनियम था, दांडिक विधि संशोधन अधिनियम 2005, तो इसी संशोधन के द्वारा इसे जोड़ा गया था। और इसके बारे में जो प्रावधान है धारा दो सौ पैंसठ ए से लेके दो सौ पैंसठ एल तक में किया गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो पहला है पुलिस का संज्ञेय अपराधों का निवारण करना, तो इसके बारे में जो प्रावधान है धारा एक सौ उनचास के अंतर्गत दिया गया है, यह सुमेलित है। दूसरा है संज्ञेय अपराधों का किया जाना रोकने के लिए गिरफ्तारी, तो इसके बारे में प्रावधान धारा एक सौ इक्यावन के अंतर्गत दिया गया है, तो यह भी सुमेलित है। और तीसरा है जमाव के तितर बितर करने की सशस्त्र बल के अधिकारियों की शक्ति, तो इसके बारे में प्रावधान धारा 131 के अंतर्गत है, तो यह भी सुमेलित है। चौथा है मजिस्ट्रेट के द्वारा गिरफ्तारी, तो यह जो है धारा 45 के अंतर्गत नहीं दी गई है, बल्कि मजिस्ट्रेट के द्वारा गिरफ्तारी के संबंध में प्रावधान जो है धारा 44 के अंतर्गत दिया गया है। और धारा 45 में सशस्त्र बलों के सदस्य का गिरफ्तारी से संरक्षण के संबंध में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 125 खंड 4 के अंतर्गत भरण पोषण की मांग नहीं कर सकता है? तो धारा 125 के खंड 4 के अंतर्गत भरण पोषण की मांग जो है ऐसा व्यक्ति नहीं कर सकता है। जैसे कि अगर कोई पत्नी है वह जारता की स्थिति में रहती है तो वह भरण पोषण की मांग नहीं कर सकती है। आपसी सहमति से अगर अलग रह रही है तो वह भी पत्नी जो है भरण पोषण की मांग नहीं कर सकती है। और एक कारण और है कि अगर वह पर्याप्त कारण के बिना अर्थात अपर्याप्त कारणों से अगर वह जो है पति से पृथक या पति से अलग निवास करती है तो ऐसी स्थिति में भी वह भरण पोषण की मांग नहीं कर सकती है। तो है निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? तो पहला है संज्ञेय मामले में इत्तला, जिसे एफआईआर कहा जाता है, अर्थात प्रथम सूचना रिपोर्ट, तो इसके बारे में प्रावधान धारा एक सौ चौवन के अंतर्गत दिया गया है, यही सही सुमेलित है। दूसरा है साक्षियों की हाजिरी की अपेक्षा करने की पुलिस अधिकारी की शक्ति, तो इसके बारे में जो प्रावधान है यह धारा 161 के अंतर्गत नहीं दिया गया है, बल्कि यह धारा 160 के अंतर्गत दिया गया है। इसके तहत जो है जो इन्वेस्टिगेशन के दौरान जो पुलिस अधिकारी है वह साक्षियों को अपने समक्ष हाजिर होने की और प्रश्नों का उत्तर देने की जो है आदेश देता है, ऐसी उसे शक्ति है। जबकि धारा 161 के अंतर्गत जो है यह पुलिस के द्वारा साक्षियों की परीक्षा की जाती है, उसके बारे में प्रावधान किया गया है। और धारा एक सौ छाछठ के अंतर्गत जो है यह पुलिस थाने का भार साधक अधिकारी कब किसी अन्य अधिकारी से तलाशी वारंट जारी करने की अपेक्षा कर सकता है, इसके बारे में प्रावधान दिया गया है। जबकि पुलिस अधिकारी के द्वारा तलाशी के संबंध में प्रावधान धारा एक सौ पैंसठ के अंतर्गत दिया गया है। और इसी प्रकार से कि जब साक्ष्य पर्याप्त है तब मामले का मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश भेज दिया जाना। तो इसके संबंध में जो प्रावधान है यह धारा 171 में नहीं है बल्कि 170 के अंतर्गत दिया गया है। और 171 में जो है यह परिवादी और साक्षियों से पुलिस अधिकारी के साथ जाने की अपेक्षा न किया जाना और उनका अवरुद्ध न किया जाना के बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भरण पोषण का दावा करने का अधिकारी नहीं है? तो धारा 125 को अगर देखेंगे तो 125 का खंड एक के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि एक तलाकशुदा पत्नी है जिसने अपना अभी दू, दूसरा विवाह नहीं किया है तो वह भरण पोषण का दावा करने की अधिकारी है। गोद लेने वाली माता अर्थात जो दत्तक माता है वह भी भरण पोषण की मांग कर सकती है और यह अधर्मज अवयस्क संतान है तो यह भी भरण पोषण का दावा कर सकता है, लेकिन अविवाहित बहन जो है वह भरण पोषण का दावा नहीं कर सकती है। इसके अलावा अगर आप 125 खंड ए को देखेंगे तो इसमें है कि एक पत्नी जो कि अपना भरण पोषण करने में असमर्थ है, कोई अवयस्क संतान है चाहे वह धर्मज हो या अधर्मज हो, और पुत्री है अगर वह विवाहित नहीं है तो ऐसी पुत्री भी चाहे वह धर्मज हो या अधर्मज हो वह भरण पोषण का दावा कर सकती है। और इसके अलावा माता पिता जो अपना भरण पोषण करने में असमर्थ हैं और कोई अवयस्क जो विवाहित पुत्री है, विवाहित पुत्री जो कि जो है अवयस्क है तो वह भी भरण पोषण का दावा अपने पिता से कर सकती है। नेक्स्ट है, जब उच्च न्यायालय या कोई सत्र न्यायाधीश अपनी अधिकारिता के अधीन किसी अवर दंड न्यायालय के समक्ष की गई किसी कार्यवाही के अभिलेख को पुनरीक्षण करने के लिए या परीक्षण करने के लिए अपने पास मंगाता है तो इसको क्या कहा जाता है? तो इसे जो है यह पुनरीक्षण कहा जाता है और यह जो है धारा तीन सौ सत्तानवे के तहत अपने पास मंगाता है और निर्देशन के निर्देश के बारे में जो प्रावधान है वो धारा तीन सौ पंचानवे के अंतर्गत किया गया है। नेक्स्ट है, असाधारण परिस्थितियों के सिवाय कोई स्त्री जो है वह सूर्यास्त के पश्चात और सूर्योदय से पहले गिरफ्तार नहीं की जाएगी और जहां ऐसी गिरफ्तारी की असाधारण परिस्थितियां विद्यमान हैं वहां महिला पुलिस अधिकारी की जो उपस्थिति अनिवार्य है, अर्थात महिला पुलिस अधिकारी जो है वहां पर होना अनिवार्य है। लेकिन ऐसी जो गिरफ्तारी है वह किसकी पूर्व अनुज्ञा से की जाएगी? तो ऐसी जो गिरफ्तारी है वह प्रथम वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट की पूर्व अनुमति से या पूर्व अनुज्ञा से ही की जा सकेगी। इसके बारे में प्रावधान धारा छियालीस के खंड चार के अंतर्गत किया गया है। नेक्स्ट है, बिना वारंट गिरफ्तार किए गए व्यक्तियों की सूचना थाने के भार साधक अधिकारी के द्वारा किसे दी जाएगी? तो धारा अट्ठावन के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि बिना वारंट के गिरफ्तार किए गए व्यक्तियों की सूचना जो है वह थाने के भार साधक अधिकारी के द्वारा डीएम अर्थात जिला मजिस्ट्रेट या उपखंड मजिस्ट्रेट अर्थात एसडीएम को दी जाएगी।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित युग में से कौन सही सुमेलित है? तो सही सुमेलित इसमें से अग्रिम जमानत, तो अग्रिम अग्रिम जमानत के बारे में प्रावधान जो है यह धारा चार सौ सैंतीस में नहीं है, बल्कि धारा चार सौ अड़तीस के अंतर्गत दिया गया है। और अपील का संक्षिप्त खारिज किया जाना, इसके बारे में प्रावधान जो है यह धारा तीन सौ चौरासी के अंतर्गत है, तो यह जो है सही सुमेलित है दूसरा वाला। और तीसरा है दोष मुक्ति की दशा में अपील, तो दोष मुक्ति की दशा में अपील के संबंध में जो प्रावधान है वह धारा तीन सौ छिहत्तर में नहीं है, बल्कि धारा तीन सौ अठहत्तर के अंतर्गत दिया गया है। और हाई कोर्ट को निर्देश, तो इसके बारे में प्रावधान जो है यह धारा तीन सौ पंचानवे के अंतर्गत दिया गया है। तो इस प्रकार से इसमें पूछा है कौन सही सुमेलित है, तो यह दूसरा वाला ही सही सुमेलित है, बाकी के ये सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा दो सौ साठ के अंतर्गत उल्लिखित अपराधों का संक्षिप्त विचारण निम्नलिखित न्यायालयों में से कौन कर सकता है? तो धारा दो सौ साठ के अंतर्गत जो अपराध बताए गए हैं उनका जो विचारण है वह मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट कर सकता है, महानगर मजिस्ट्रेट कर सकता है, कोई फर्स्ट क्लास न्यायिक मजिस्ट्रेट कर सकता है जिसे हाई कोर्ट के द्वारा इसके लिए अधिकृत किया जा सकता किया जाए। तो इस प्रकार से ये जो सभी व्यक्ति हैं, सभी न्यायालय हैं, ये इसका अपराध का विचारण कर सकते हैं। और संक्षिप्त विचारण के संबंध में जो प्रावधान है वो Crpc की धारा दो सौ साठ से लेकर दो सौ पैंसठ तक में दिया गया है। नेक्स्ट है, इसमें से पूछा है कि कौन सही सुमेलित नहीं है। तो अग्रिम जमानत के बारे में प्रावधान धारा चार सौ अड़तीस के अंतर्गत दिया गया है, तो पहला सुमेलित नहीं है। दूसरा है अपील का संक्षिप्ततः खारिज किया जाना, तो इसके बारे में प्रावधान जो है धारा तीन सौ चौरासी के अंतर्गत दिया गया है, तो यह सही सुमेलित है। और दोष मुक्ति की दशा में अपील के बारे में प्रावधान धारा तीन सौ अठहत्तर के अंतर्गत दिया गया है और हाई कोर्ट को निर्देश के बारे में प्रावधान धारा तीन सौ पंचानवे के अंतर्गत दिया गया है। तो इस प्रकार से जो है यहाँ पे एक, तीन और चार ये सुमेलित नहीं है, बाकी जो दूसरा है वह सही सुमेलित है। तो एक, तीन और चार सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की निम्न धाराओं में से संक्षिप्त विचारण की प्रक्रिया का प्रावधान किसमें किया गया है? तो संक्षिप्त विचारण की प्रक्रिया का जो प्रावधान है यह जो है धारा दो सौ साठ से लेकर दो सौ पैंसठ तक में दिया गया है। और इसके अलावा अगर देखेंगे तो धारा दो सौ इक्यावन से लेकर दो सौ उनसठ के में जो है यह समन मामले के विचारण की प्रक्रिया बताई गई है इसमें समन विचारण की। और धारा दो सौ अड़तीस से लेकर दो सौ पचास तक में यह मजिस्ट्रेट के द्वारा वारंट मामले के विचारण के बारे में प्रावधान किया गया है। और धारा दो सौ पच्चीस से लेकर दो सौ सैंतीस तक में यह कोर्ट ऑफ सेशन या सत्र न्यायाधीश के समक्ष विचारण के बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से दंड प्रक्रिया संहिता का कौन सा उपबंध जो है यह अपील से संबंधित नहीं है? अर्थात यहाँ पर अपील से संबंध जो प्रावधान है अपील से संबंधित वह किस धारा के अंतर्गत नहीं दिया गया है? तो यह धारा चार सौ पचास जो है यह अपील से संबंधित नहीं है, बाकी धारा छियासी है, चार सौ उनचास है और चार सौ चौवन है, ये धाराएं अपील से संबंधित हैं, जबकि धारा चार सौ पचास जो है अपील से संबंधित नहीं है और इसका उद्देश्य है मुचलकों पर देय रकम का उद्ग्रहण करने का निर्देश देना।
देने के लिए यह जो है यह हाई कोर्ट को शक्ति प्रदान करती है कि वह जो कुछ मुचलके हैं उसकी जो रकम देय है उसको कैसे वसूल किया जाए। नेक्स्ट है, अग्रिम जमानत के लिए आवेदन किस न्यायालय के समक्ष किया जा सकता है? तो अग्रिम जमानत के बारे में प्रावधान जो है धारा चार सौ अड़तीस के अंतर्गत दिया गया है और ऐसा जो आवेदन होता है अग्रिम जमानत के लिए वह उच्च न्यायालय और सत्र न्यायालय अर्थात इन दोनों न्यायालयों के समक्ष इसे किया जा सकता है। नेक्स्ट है, सही कथन को निर्दिष्ट कीजिए। तो पहला है, संज्ञेय अपराधों में कोई पुलिस अधिकारी मजिस्ट्रेट के आदेश या वारंट के बिना किसी व्यक्ति को गिरफ्तार कर सकता है। तो यह जो कथन है बिल्कुल सही है, इसके बारे में प्रावधान धारा इकतालीस के अंतर्गत दिया गया है। दूसरा है कि एक प्राइवेट व्यक्ति किसी ऐसे व्यक्ति को जो संज्ञेय अपराध कर रहा हो गिरफ्तार कर सकता है। तो यह जो कथन है यह भी सही है, क्योंकि प्राइवेट व्यक्ति भी किसी संज्ञेय अपराध के मामले में अपराधी को गिरफ्तार कर सकता है। इसके बारे में जो प्रावधान है धारा तिरालीस के अंतर्गत दिया गया है। और तीसरा है, एक कार्यपालक मजिस्ट्रेट एक अपराधी को जब वह अपराध उसकी उपस्थिति और उसके क्षेत्राधिकार के अंतर्गत किया जा रहा है तो वह उसे गिरफ्तार कर सकता है। बिल्कुल ये भी सही है और इसके बारे में प्रावधान धारा चौवालीस के अंतर्गत दिया गया है। तो इस प्रकार से ये तीनों कथन सही हैं। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की कौन सी धारा यह उपबंध करती है कि सत्र न्यायालय द्वारा पारित मृत्युदंड को निष्पादित करने से पूर्व उसे हाई कोर्ट के द्वारा उसकी पुष्टि की जानी आवश्यक है। तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा तीन सौ छाछठ के अंतर्गत दिया गया है। अर्थात जो है जब कोई सत्र न्यायालय मृत्युदंड का कोई आदेश पारित करता है तो ऐसे आदेश की जो पुष्टि है वह हाई कोर्ट के द्वारा की जानी आवश्यक होती है। और, और धारा तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत दिया गया है कि दंडादेश को पुष्ट करने या दोष सिद्ध को बातिल करने की जो है हाई कोर्ट की शक्ति होती है। अर्थात जब तीन सौ छाछठ के तहत ऐसी जो दंडादेश को पुष्ट करने के लिए जो है हाई कोर्ट के समक्ष पेश किया जाता है तो ऐसे दंडादेश को वह पुष्टि भी कर सकता है या उसको शून्य घोषित करता है हाई कोर्ट। और इसके अलावा जो है धारा 370 के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि अगर मान लीजिए कोई दो न्यायाधीश हैं, क्योंकि दो न्यायाधीशों के द्वारा इनकी इस दंडादेश की जो है पुष्टि करनी है, और अगर उन दोनों न्यायाधीशों में से अगर किसी में मतभेद उत्पन्न हो जाता है तो ऐसी स्थिति में जो उस मामला को जो मामला है उसका जो विनिश्चय है वह धारा तीन सौ बानवे के प्रावधानों के अनुसार किया जाएगा। धारा तीन सौ इकहत्तर के अंतर्गत प्रावधान किया गया है कि जब ऐसा जो मृत्युदंड का आदेश है उसे पुष्टि के लिए हाई कोर्ट के समक्ष पेश किया जाता है तो ऐसी स्थिति में हाई कोर्ट के द्वारा कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाएगी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो यदि कोई व्यक्ति गिरफ्तार किए जाने का बलपूर्वक विरोध करता है तो ऐसी स्थिति में जो पुलिस अधिकारी है वह क्या कर सकता है? तो यह जो प्रावधान है वो धारा छियालीस में दिया गया है कि ऐसी स्थिति में जो पुलिस अधिकारी है वह गिरफ्तार करने के लिए आवश्यक सभी साधनों को प्रयोग में ला सकता है, तो यह कथन सही है।
और दूसरा है कि ऐसे व्यक्ति की जिसने कोई भी अपराध किया हो उसकी मृत्यु कारित कर सकता है, तो यही जो कथन है वह गलत है। और तीसरा है हत्या के अभियुक्त व्यक्ति की मृत्यु कारित कर सकता है, तो यह भी सही है। और हत्या की कोर्ट में आने वाले आपराधिक मानववध के अभियुक्त व्यक्ति की भी मृत्यु कारित कर सकता है। तो इस प्रकार से ये जो केवल दूसरा वाला विकल्प है यही सही नहीं है, बाकी ये जो है तीनों सही हैं। नेक्स्ट, गलत उत्तर बताइए। तो पहला है किसी अपराध का संज्ञान लेने के लिए जो परिसीमा काल है वह इसके संबंध में प्रश्न पूछा गया है। तो परिसीमा काल किस अपराध के कितनी होगी संज्ञान लेने के लिए, इसके बारे में प्रावधान धारा चार सौ अड़सठ के अंतर्गत दिया गया है। और इसके अनुसार छः महीने होगी यदि अपराध केवल जुर्माने से दंडनीय है, तो यह कथन सही है। दूसरा है कि जो परिसीमा अवधि होगी एक वर्ष होगी यदि अपराध जो है एक वर्ष से अनधिक के अपराध से दंडनीय है, तो यह भी सही है। और तीसरा है तीन वर्ष होगी यदि अपराध एक वर्ष से अधिक परंतु तीन वर्ष तक के कारावास से दंडनीय है, तो यह तीनों कथन सही हैं। और ये जो चौथा है कि पाँच वर्ष, तो पाँच वर्ष का कोई जो परिसीमा काल है वह धारा तीन सौ चार सौ अड़सठ के अंतर्गत कहीं निर्धारित नहीं किया गया है, तो इस प्रकार से ये जो चौथा विकल्प है यही गलत है। नेक्स्ट है भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत किया गया निम्नलिखित में से कौन सा अपराध शमनीय नहीं है, अर्थात ऐसे अपराध का शमन नहीं किया जा सकता है, उसको आपस में पक्षकारों के द्वारा न्यायालय की अनुमति से उसमें समझौता नहीं किया जा सकता है। तो धारा 307 जो कि हत्या के प्रयास से संबंधित अपराध है, यह एक जघन्य प्रकृति का अपराध है और इसलिए जो है यह इसका शमन नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट है सुमेलित, तो इसमें से सभी सुमेलित हैं। तो पहला है कि दोष सिद्धि पर परिशांति के लिए प्रतिभूति का आदेश यह धारा एक सौ छह के अंतर्गत दिया जाता है, यह बिल्कुल सही है। और यह जो आदेश है यह सत्र न्यायालय या प्रथम वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट के द्वारा जो है दिया जाता है। बाकी धारा एक सौ सात, आठ, नौ, दस इसके तहत जो आदेश दिए जाते हैं वह कार्यपालक मजिस्ट्रेट के द्वारा दिए जाते हैं। और धारा छः एक सौ छः में जो है यह तीन वर्ष की के लिए परिशांति बनाए रखने के लिए जो है आदेश दिया जाता है, जबकि अन्य मामलों में धारा छः एक सौ सात, आठ, नौ में एक वर्ष के लिए और फिर जो है धारा एक सौ दस में तीन वर्ष तक के लिए परिशांति बनाए रखने के लिए या सदाचार के लिए प्रतिभूत की मांग की जाती है। और दूसरा है संदिग्ध व्यक्तियों से सदाचार के लिए प्रतिभूत की मांग जो है यह धारा एक सौ नौ के तहत की जाती है, तो यह भी सही है। और हैबिचुअल अफेंडर अर्थात आभ्यासिक अपराधी जिसे दस नंबरी कहा जाता है, तो यह जो है इनसे सदाचार के लिए प्रतिभूत की मांग धारा एक सौ दस के तहत की जाती है। और अन्य दशाओं में परशांति के लिए प्रतिभूत की मांग जो है धारा एक सौ सात के तहत की जाती है।
नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की कौन सी धारा यह उपबंध करती है कि किसी मामले का भारसाधक लोक अभियोजक निर्णय सुनाए जाने से पूर्व किसी समय किसी व्यक्ति के अभियोजन को न्यायालय की अनुमति से वापस ले सकता है। तो इसके बारे में जो प्रावधान है वह धारा 321 के अंतर्गत दिया गया है। अर्थात 321 के तहत जो है वह किसी मामले का भारसाधक जो लोक अभियोजक है वह निर्णय सुनाए जाने से पहले कभी भी उसे न्यायालय की सहमति से मामले को वापस ले सकता है। इसके अलावा 304 के अंतर्गत राज्य के व्यय पर विधिक सहायता के बारे में प्रावधान किया गया है। और धारा 306 के अंतर्गत सह अपराधी जो होता है, सह अपराधी, तो इसको क्षमादान के बारे में प्रावधान किया गया है। और धारा 313 के अंतर्गत अभियुक्त की जो है परीक्षा करने की शक्ति के बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है, मजिस्ट्रेट दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा के तहत कारागार में बंद किसी बंदी की साक्षी के रूप में परीक्षा करने के लिए कमीशन जारी कर सकता है? तो ऐसा जो कमीशन है वह धारा 271 के तहत जारी किया जाता है। और धारा 271 में यह है कि कारागार में साक्षी की परीक्षा के लिए कमीशन जारी करने की न्यायालय की शक्ति। और जो कमीशन है यह एक जगह और है, इसके बारे में प्रावधान है धारा दो सौ चौरासी में। तो इस प्रकार से धारा 271 और दो सौ चौरासी में कमीशन जारी करने के संबंध में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है, ब को घोर उपहत कारित करने के लिए अ का विचारण किया जाता है और वह दोष सिद्ध किया जाता है, और दोष सिद्धि के बाद जो ये ब है उसकी मृत्यु हो जाती है। तो ऐसी स्थिति में जो बी है वह फिर से आपराधिक मानव वध के लिए उसका पुनः विचारण किया जा सकेगा और उसे पुनः दोष सिद्ध किया जा सकता है। तो ये जो पहला विकल्प है यही सही है। इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा 300 के अंतर्गत दिया गया है। और यह जो प्रश्न है धारा 300 के दृष्टांत बी पर आधारित है, अर्थात दृष्टांत ख पर आधारित है। और दृष्टांत ख के अंतर्गत यह प्रावधान है कि घोर उपहति करने के लिए क का विचारण किया जाता है और वह दोष सिद्ध किया जाता है, और जो क्षत व्यक्ति है अर्थात जो घायल व्यक्ति है वह बाद में मर जाता है, तो इसलिए क पर आपराधिक मानव वध के लिए उसका पुनः विचारण किया जा सकता है और उसे दोष सिद्ध किया जा सकता है। तो यही जो दृष्टांत है इसे ही यहाँ पे प्रश्न बनाकर पूछा गया है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की निम्नलिखित में से कौन सी धारा अभियुक्त को अपनी पसंद के अधिवक्ता के द्वारा बचाव का अधिकार प्रदान करती है? तो अपनी पसंद के अधिवक्ता के द्वारा कोई जो अभियुक्त व्यक्ति है वह बचाव कर सकता है, और इसके बारे में जो प्रावधान है वह धारा 303 के अंतर्गत दिया गया है। और धारा 303 में क्या प्रावधान है कि जो व्यक्ति दंड न्यायालय के समक्ष अपराध के लिए अभियुक्त हो या जिसके विरुद्ध जो है कोई कार्यवाही चल रही हो, तो उसका यह अधिकार होगा कि वह अपनी पसंद के प्लीडर के द्वारा अपनी प्रतिरक्षा करे। तो इस प्रकार से यहाँ पर अपनी पसंद के अधिवक्ता के द्वारा बचाव का जो अधिकार है वो धारा 303 के तहत है। और धारा 304 के अंतर्गत यह जो है निःशुल्क विधिक सहायता अर्थात राज्य के व्यय पर विधिक सहायता के बारे में प्रावधान किया गया है। और धारा 302 के अंतर्गत अभियोजन का संचालन करने की अनुज्ञा के बारे में प्रावधान किया गया है। और धारा 306 को अगर देखेंगे तो धारा 306 के अंतर्गत सह अपराधी को क्षमादान के बारे में प्रावधान किया गया है और इसे ही सरकारी गवाह कहा जाता है। निम्नलिखित में से किस केस में यह प्रतिपादित किया गया कि केस डायरी का जो उपयोग है वह अभियुक्त नहीं कर सकता है और अभियुक्त या उसका अधिवक्ता न तो केस डायरी को मंगवा सकता है और न ही उसके अवलोकन का दावा कर सकता है। तो ऐसा जो निर्णय है यह सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा मधुलिमय बनाम भारत संघ का एक केस है, इसी केस में ऐसा निर्णय दिया गया था। और केस डायरी के बारे में जो प्रावधान है वो धारा 172 के अंतर्गत दिया गया है Crpc के अंतर्गत। नेक्स्ट है दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 308 के अंतर्गत एक सह अपराधी को क्षमादान की शर्तों को पूरा नहीं करता है तो उसका जो है झूठा साक्ष्य देने के लिए अलग से विचारण हो सकता है। तो ऐसा जो अलग से विचारण होगा वह किसकी अनुमति से किया जाएगा? तो सह अपराधी को क्षमादान दिए जाने के संबंध में जो प्रावधान है वह Crpc के धारा 306 के अंतर्गत दिया गया है और 306 के अंतर्गत जो है उसे क्षमादान दिया जाता है। तो जिन शर्तों पर उसको क्षमादान दिया जाता है तो अगर ऐसी शर्तों का वह पालन नहीं करता है वह सह अपराधी, तो उसका जो है या किसी झूठा साक्ष्य दे करके वह क्षमादान प्राप्त किया है, तो ऐसी स्थिति में उच्च न्यायालय की अनुमति से उसका जो है झूठा साक्ष्य देने के लिए अलग से विचारण किया जा सकता है। तो इसके संबंध में जो प्रावधान है वो धारा 308 के अंतर्गत दिया गया है। और 308 के अगर देखते हैं तो उसमें यह दिया गया है कि जहां ऐसे व्यक्ति के बारे में जिसने क्षमादान स्वीकार कर लिया गया है और उसके व्यक्ति के बारे में लोक अभियोजक यह प्रमाणित कर देता है कि उसकी राय में उस व्यक्ति ने किसी अत्यधिक आवश्यक बात को छुपा करके क्षमादान प्राप्त किया है या जिस शर्त पर उसको क्षमादान दिया गया है उस शर्त का पालन नहीं करता है, तो वहाँ ऐसे व्यक्ति का उसी अपराध के लिए फिर से उसका विचारण किया जा सकता है या किसी अन्य अपराध के लिए भी उसका विचारण किया जा सकता है। और मिथ्या साक्ष्य देने के लिए यहाँ पे पूछा है, झूठा साक्ष्य देने के लिए, तो झूठा साक्ष्य देने के अपराध के लिए ऐसे व्यक्ति का भी जो विचारण होगा वह हाई कोर्ट की पूर्व मंजूरी से किया जा सकता है। तो इस प्रकार से इसका जो पूरा पूरा प्रावधान है वह धारा 308 के अंतर्गत दिया गया है। और सह अपराधी को क्षमादान दिए जाने के बारे में जो प्रावधान है वह धारा 306 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 77 के अंतर्गत वारंट का निष्पादन कहाँ किया जा सकता है? तो धारा 77 के अंतर्गत यह प्रावधान है कि जो वारंट का निष्पादन है वह भारत के किसी भी स्थान पर उसको उसका निष्पादन किया जा सकता है। और वारंट के बारे में जो प्रावधान है वो Crpc की धारा 70 से लेके इक्यासी तक में दिया गया है।
नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता के किस प्रावधान के अंतर्गत पुलिस थाने का भार साधक अधिकारी अपराध की प्रथम सूचना रिपोर्ट प्राप्त होने पर संबंधित मजिस्ट्रेट को उसकी प्रतिलिपि भेजेगा? तो इसके संबंध में जो प्रावधान है वह किस धारा के अंतर्गत दिया गया है? तो यह जो प्रावधान है वह Crpc की धारा एक सौ सत्तावन के अंतर्गत दिया गया है। इसके अनुसार जब जो है कोई पुलिस थाने का भार साधक अधिकारी जो संज्ञेय अपराध की जो एफआईआर लिखता है तो उसको जो है संबंधित जो मजिस्ट्रेट है तो उस एफआईआर की जो प्रतिलिपि है या उसकी कॉपी है उसको भेजेगा। इसके अलावा एफआईआर के बारे में जो कैसे लिखा जाएगा इसके संबंध में प्रावधान धारा एक सौ चौवन के अंतर्गत दिया गया है। एफआईआर तात्पर्य प्रथम सूचना रिपोर्ट से है। दूसरा है एक सौ उनसठ के अंतर्गत यह प्रावधान है कि अन्वेषण या प्रारंभिक जांच करने की जो मजिस्ट्रेट की शक्ति है वह धारा एक सौ उनसठ के अंतर्गत दी गई है। और धारा एक सौ छप्पन के अंतर्गत जो संज्ञेय अपराध होते हैं उनका जो है अन्वेषण करने की पुलिस अधिकारी की शक्ति इसमें बताई गई है धारा एक सौ छप्पन के अंतर्गत। और एक सौ सत्तावन के अंतर्गत जैसा हमने देखा है कि उसमें जो है एफआईआर लिखने के बाद जो उसकी कॉपी होती है वो मजिस्ट्रेट को भेजी जाती है पुलिस अधिकारी के द्वारा। तो इस प्रकार से इसका जो है चौथा विकल्प सही है। नेक्स्ट है, असंज्ञेय अपराध से अभिप्रेत है ऐसा अपराध। तो असंज्ञेय अपराध एक ऐसा अपराध होता है जिसमें पुलिस अधिकारी जो है वारंट के बिना गिरफ्तार नहीं कर सकता है, जबकि संज्ञेय अपराध में जो पुलिस अधिकारी है वह अभियुक्त को वारंट के बिना भी गिरफ्तार कर सकता है। नेक्स्ट है, क्या आपराधिक न्यायालय उसके समक्ष प्रस्तुत किए गए किसी दस्तावेज को परिबद्ध कर सकता है? तो धारा 104 के तहत जो आपराधिक न्यायालय है वह उसके समक्ष अगर कोई दस्तावेज को साक्ष्य के रूप में पेश किया जाता है तो वह उसे परिबद्ध कर सकता है। तो इसका उत्तर होगा हाँ। और किस धारा के तहत? तो धारा 104 के अंतर्गत। नेक्स्ट है, क्या एक मजिस्ट्रेट किसी स्थान की जिसकी तलाशी के लिए वह Crpc के अंतर्गत तलाशी वारंट जारी करने के लिए सक्षम है तो वह अपनी उपस्थिति में तलाशी का आदेश दे सकता है? तो यह आदेश दे सकता है धारा 103 के अंतर्गत। और धारा 103 के अंतर्गत यह प्रावधान है कि कोई मजिस्ट्रेट जो है किसी स्थान की जिसकी तलाशी के लिए वह तलाशी वारंट जारी करने के लिए सक्षम है तो अपनी उपस्थिति में वहां पे तलाशी लिए जाने का आदेश दे सकता है। नेक्स्ट है, समन मामले का क्या अर्थ है? तो समन की जो परिभाषा है समन मामले की, वह धारा टू उपधारा डब्ल्यू के अंतर्गत दी गई है। और इसके अनुसार समन मामला ऐसा मामला होता है जो कि वारंट मामला नहीं है। और वारंट मामले से तात्पर्य है कि ऐसा जो मामला होता है जिसमें दो वर्ष या उससे अधिक के कारावास या सजा से जो प्रावधान किया गया है तो वह वारंट मामला होता है। तो अगर कोई मामला जो वारंट मामला नहीं है, अर्थात अगर सजा जो है दो वर्ष से कम है, तो ऐसा जो मामला होगा वह समन मामला होता है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा केस त्रुटिपूर्ण अन्वेषण से संबंधित है? तो त्रुटिपूर्ण अन्वेषण से संबंधित जो केस इसमें से है यह जहीरा हबीबुल्लाह शेख बनाम गुजरात राज्य का केस त्रुटिपूर्ण अन्वेषण से संबंधित है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 125 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो धारा 125 के संदर्भ में यहाँ पर जो सही कथन है वह है कि ऐसे एक ऐसे व्यक्ति के जिसके पास पर्याप्त आर्थिक साधन नहीं है उसके विरुद्ध धारा 125 का उपयोग नहीं हो सकता है। तो यह जो कथन है बिल्कुल सही है, क्योंकि धारा 125 को जब देखेंगे उसमें प्रथम लाइन ही यही लिखी गई है कि ऐसा व्यक्ति जिसके पास पर्याप्त आर्थिक साधन है तो वह भरण पोषण के लिए दायी होगा। किसके लिए? तो अपने पत्नी के, माता पिता के, अवयस्क संतान के, तो इनके भरण पोषण के लिए दायी होगा। तो यहाँ पे पूछा है कि जिसके पास खुद ही पर्याप्त आर्थिक साधन नहीं है तो वह जो है भरण पोषण के लिए दायी नहीं होगा। तो यह जो कथन सही है। दूसरा है कि एक विवाहिता पुत्री जिसका पति बेरोजगार है के भरण पोषण का दायित्व पुत्री के पिता पर है। तो इसमें से यही जो कथन है यही सही नहीं है। और तीसरा है कि अपना भरण पोषण करने में असमर्थ जो माता पिता हैं तो उनका भरण पोषण करने का दायित्व जो है एक विवाहित पुत्री पर भी है। तो यह सही है। और इसके संदर्भ में एक केस है विजय मनोहर अरवड़ बनाम काशीराव राजाराम का। तो इसी केस में यह कहा गया कि एक पुत्री भी अपने माता पिता के भरण पोषण के लिए जिम्मेदार होती है। इसके अलावा है चौथा कि एक स्त्री जिसने पति से विवाह विच्छेद प्राप्त कर लिया है और वह पुनर्विवाह नहीं किया है तो वह अपने पूर्व पति से भी भरण पोषण का जो है प्राप्त कर सकती है। तो यह भी सही है। तो इस प्रकार से इसमें दूसरा वाला विकल्प है यही सही नहीं है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ निन्यानवे दो के अंतर्गत संस्थित मामले में कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है? तो धारा एक सौ निन्यानवे खंड दो के अंतर्गत जो मानहानि का मामला होता है तो मानहानि के मामले में जो परिवाद किया जाता है तो ऐसे मामले का विचारण करते समय जो है पुलिस रिपोर्ट से भिन्न आधार पर संस्थित वारंट मामले के विचारण की जो प्रक्रिया है उसे ही अपनाया जाएगा। और इसके संदर्भ में जो प्रावधान है वो Crpc की धारा दो सौ सैंतीस के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, भारतीय दंड संहिता की कौन सी धारा के अधीन किया गया अपराध दंड प्रक्रिया की संहिता की धारा 320 के अंतर्गत शमनीय नहीं है? तो धारा 320 के अंतर्गत वह बताया गया है कि कौन से अपराध हैं जो समन योग्य हैं अर्थात समनीय हैं और कौन से अपराध जो समनीय नहीं हैं। तो इनमें से जो है धारा तीन सौ तिरपन के अंतर्गत जिसमें यह प्रावधान है कि लोक सेवक पर कर्तव्य पालन के दौरान उसको डराने के लिए अगर कोई हमला किया जाता है या आपराधिक बल का प्रयोग किया जाता है तो ऐसा जो अपराध है वह धारा 320 के अंतर्गत वह समन योग्य नहीं है, अर्थात वह समनी नहीं है। और इसके अलावा धारा तीन सौ बावन के अंतर्गत है कि हमला या आपराधिक बल का दंड है तो यह समनीय मामला है। तीन सौ चौवन के अंतर्गत लज्जा भंग के लिए हमला या आपराधिक बल का प्रयोग है और धारा 355 के अंतर्गत अपमानित करने के लिए किसी व्यक्ति पर हमला या आपराधिक बल का प्रयोग किया जाता है। तो इस प्रकार से इसमें से जो तीन चारों धाराओं में से जो धारा तीन सौ तिरपन है यह एक गंभीर धारा है और यह जो है समनी नहीं है। नेक्स्ट है धारा 145 Crpc के अंतर्गत कार्यवाहियों का उद्देश्य शांति भंग के खतरे का निवारण करना है, न कि स्वामित्व का निर्धारण करना। तो यह निर्णय जो है किस केस में दिया गया था? तो यह निर्णय दिया गया था भारत संघ बनाम अजीबुन्निसा खातून का केस है, यह 2001 का केस है, इसी केस में यह निर्णय दिया गया था। नेक्स्ट है निर्णय सुनाए जाते समय किसी मामले में अभियुक्त की अनुपस्थिति नहीं है बल्कि यह उपस्थिति से छूट दी जा सकती है। तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा तीन सौ तिरपन के खंड छः के अंतर्गत दिया गया है और इसमें यह बताया गया है कि कब जो है निर्णय सुनाए जाते समय अभियुक्त व्यक्ति को उसको न्यायालय में हाजिर होने से छूट दी जा सकती है। तो इसके संदर्भ में दो प्रावधान हैं कि पहला है कि जबकि न्यायालय ने अभियुक्त को उसको पर्सनल अपीयरेंस से पहले ही मुक्ति प्रदान किया कर दिया हो और दूसरा है कि जबकि निर्णय दोष मुक्ति का हो। तो इस प्रकार से इन दोनों ही मामलों में निर्णय सुनाए जाते समय अभियुक्त को वहाँ न्यायालय में हाजिर होने से छूट दी जा सकती है। तो इसके अलावा एक तीसरी बात यह भी है कि जबकि जो दंड है केवल जुर्माने से दिया जाता है तो ऐसी स्थिति में भी उसको वहाँ पर्सनल अपीयरेंस से छूट दी जा सकती है। नेक्स्ट है न्याय हित में मजिस्ट्रेट के पास यह शक्ति है कि वह समन मामले का विचारण जो है वह वारंट मामले की तरह कर सकता है और उस मामले के अंतर्गत जिस अपराध के लिए विचारण हो रहा है तो वह दंडनीय है। अर्थात किस दंड से दंडनीय अपराध के मामले में जो मजिस्ट्रेट है वह समन मामले का जो विचारण है वह वारंट मामले के विचारण की तरह कर सकता है। तो इसके संदर्भ में जो प्रावधान है वो Crpc की धारा दो सौ उनसठ के अंतर्गत दिया गया है और इसके अनुसार कि छः महीने से अधिक के अवधि के कारावास से अगर दंडनीय कोई अपराध है और उसका विचारण जो है मजिस्ट्रेट कर रहा है तो वह जो है न्याय हित में ऐसे मामले का जो विचारण है, अगर वह समन मामला है तो ऐसे मामले का विचारण वारंट मामले के विचारण की तरह वह कर सकता है। और जब ऐसा जो मजिस्ट्रेट है वह समन मामले का विचारण वारंट मामले के विचारण की तरह करता है तो उसमें जो है वारंट मामलों में के विचारण के लिए जो इस संहिता के अंतर्गत जो प्रक्रिया बताई गई है वह उसी प्रक्रिया के अनुसार उसका विचारण करेगा, अर्थात उस विचारण में वही प्रक्रिया अपनाएगा और जो है ऐसे साक्षियों को फिर से बुला सकता है जिसकी परीक्षा उस मामले में परीक्षा हो सकती हो चुकी है, तो ऐसे साक्षियों को वह फिर से बुलाएगा और वो उसकी फिर से परीक्षा करेगा।
नेक्स्ट है, प्रत्येक आपराधिक विचारण में मजिस्ट्रेट के द्वारा अभियुक्त को दोषी पाने पर दंड देने से पूर्व अभियुक्त की सुनवाई अवश्य होगी, अर्थात उसको सुनवाई का अवसर दिया जाना आवश्यक होगा। तो यह सही है या गलत है? तो यह जो कथन है वह सही है, क्योंकि बिना सुनवाई के अगर दंडादेश पारित किया जाता है तो वह नेचुरल जस्टिस के खिलाफ होगा और ऐसा जो दंड है वह पारित नहीं किया जा सकता है। तो इसके संदर्भ में अगर प्रावधान देखेंगे तो धारा 235 के अंतर्गत दिया गया है कि जब मामला कोर्ट ऑफ सेशन के समक्ष विचारणीय है तो ऐसी स्थिति में जो है उसे दंड देने से पूर्व सुनवाई का अवसर उसको दिया जाता है। और धारा 248 के अंतर्गत भी यही प्रावधान है, जबकि मजिस्ट्रेट के द्वारा मामले का विचारण किया जा रहा है और दंडादेश पारित किया जा रहा है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता के निम्नलिखित में से किसमें सत्र न्यायालय के समक्ष विचारण की प्रक्रिया का प्रावधान किया गया है? तो यह जो सत्र न्यायालय के समक्ष विचारण की प्रक्रिया के बारे में यह बहुत जगह पे बहुत बार यह प्रश्न पूछा गया है, आप इसे देखेंगे तो इसे जानना जरूरी भी है। और सत्र न्यायालय के समक्ष विचारण के बारे में जो प्रावधान है वो धारा 225 से लेकर 237 तक में किया गया है, अर्थात 225 से लेकर 237 तक में सत्र न्यायालय के समक्ष विचारण की प्रक्रिया बताई गई है। धारा 260 से 265 में संक्षिप्त विचारण संक्षिप्त विचारण की प्रक्रिया बताई गई है। धारा 238 से लेकर 250 में वारंट मामले के विचारण की प्रक्रिया बताई गई है और धारा दो सौ इक्यावन से लेकर दो सौ उनसठ में यह समन मामले के विचारण की प्रक्रिया बताई गई है। तो इस प्रकार से इसे चारों को आपको ध्यान में रखना बहुत जरूरी है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें से पूछा है कि कौन सा कथन सही नहीं है। तो पहला है कि जहां कोई निजी व्यक्ति या अन्य प्राधिकृत व्यक्ति किसी अभियुक्त को बंदी बनाकर पुलिस की अभिरक्षा में देने का अधिकार रखता है तो वहां ऐसा जो निजी व्यक्ति है वह बंदी की तलाशी भी ले सकता है। तो यही जो कथन है यह सही नहीं है, क्योंकि जो प्राइवेट व्यक्ति है, प्राइवेट व्यक्ति के द्वारा गिरफ्तारी के संबंध में प्रावधान Crpc की धारा तिरालीस के अंतर्गत दिया गया है। और ऐसा जो निजी व्यक्ति है या प्राइवेट व्यक्ति है अगर उस किसी अभियुक्त को गिरफ्तार करता है जो कि संज्ञेय और गैर जमानती अपराध कर रहा होता है तो उसको गिरफ्तार करने के बाद वह पुलिस थाने पे ले जाएगा और पुलिस थाने का जो पुलिस अधिकारी है वह उसे फिर से गिरफ्तार करेगा। लेकिन यहाँ जो प्राइवेट व्यक्ति है वो केवल गिरफ्तारी का अधिकार उसे प्राप्त है, उसे तलाशी का कोई अधिकार नहीं प्राप्त होता है। तो ये पहला कथन ही सही नहीं है। इसके अलावा जो है दूसरा कथन है कि न्यायिक कार्यवाही के अंतर्गत जांच तथा विचारण दोनों आते हैं, तो यह सही है। और तीसरा है कि परिवाद किसी भी व्यक्ति द्वारा किया जा सकता है तथा यह आवश्यक नहीं है कि पीड़ित व्यक्ति ही परिवाद करें, तो यह भी सही है। और अगला है कि आरोप जो है केवल वारंट केस में ही विरचित किए जाते हैं और छोटे समन मामलों में आरोप पत्र की आवश्यकता नहीं होती है, तो यह भी सही है, क्योंकि जो छोटे समन मामले होते हैं उसमें अपराध की विशिष्टियाँ बताना ही आवश्यक है, उसमें आरोप का विरचित किया जाना आवश्यक नहीं होता है।
नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 125 के अंतर्गत एक मजिस्ट्रेट को निम्नलिखित शक्तियां प्राप्त हैं। तो धारा 125 के अंतर्गत भरण पोषण से संबंधित जो प्रावधान है, मेंटेनेंस से संबंधित जो प्रावधान है वह दिया गया है। तो इसके तहत इस जो मजिस्ट्रेट होता है वह अंतरिम भरण पोषण तथा कार्यवाहियों के व्ययों को भी प्रदान करने की शक्ति जो है प्राप्त करता है। तो ये पहला विकल्प है, यही सही है। नेक्स्ट है, जब किसी मामले में कोई न्यायाधीश या मजिस्ट्रेट व्यक्तिगत रूप से हितबद्ध है तो मामले का तब तक न तो विचारण करेगा, न ही विचारणार्थ सुपुर्द करेगा और न ही कोई अपील सुनेगा जब तक कि उसके अपीली न्यायालय की उसे अनुमति न दे दी गई हो। तो इसके संदर्भ में जो प्रावधान है वो Crpc की धारा चार सौ उन्यासी के अंतर्गत दिया गया है, 479 के अंतर्गत। और इसमें यह प्रावधान है कि जब न्यायाधीश या मजिस्ट्रेट किसी मामले में जिसमें वह खुद पक्षकार है या व्यक्तिगत रूप से उसमें हितबद्ध है तो वह जो है अपने अपील न्यायालय की, अर्थात जो उस कोर्ट का जो अपीली न्यायालय है उसकी अनुज्ञा उसको नहीं मिल जाती है, तब तक न तो उस मामले का विचारण करेगा, न ही उसमें अपील सुनेगा और न ही उसको उस मामले को विचारण के लिए किसी अन्य न्यायालय को सुपुर्द करेगा। तो इस प्रकार से जो धारा चार सौ उन्यासी का जो प्रावधान है यह नेचुरल जस्टिस से संबंध रखता है। नेक्स्ट है, किस मामले में यह निर्धारित किया गया कि दंड प्रक्रिया संहिता के अध्याय आठ के जो प्रावधान हैं वह लोकहित में होने के कारण भारत के संविधान के अनुच्छेद उन्नीस का अतिक्रमण नहीं करते हैं। तो ऐसा जो निर्णय है यह मधु लिमये बनाम एसडीएम मुंगेर के केस में दिया गया था। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संशोधन अधिनियम 2005 के द्वारा दंड प्रक्रिया संहिता की धारा चार सौ उनसठ में दस रुपये से कम शब्दों को किन शब्दों के साथ जो है प्रतिस्थापित कर दिया गया है। तो धारा चार सौ उनसठ को अगर देखेंगे तो उसमें यह प्रावधान किया गया है कि विनश्वर संपत्ति जो बेचने की मजिस्ट्रेट की शक्ति है, अर्थात कितने मूल्य की जो संपत्ति है जो कि विनश्वर प्रकृति की है, अर्थात शीघ्र क्षयशील हैं, तो उनको जो है बेचने का आदेश मजिस्ट्रेट दे सकता है। तो 2005 से पहले इस यहाँ पर प्रावधान था कि दस रुपये से कम की मूल्य की संपत्ति है तो उसे बेचने के लिए मजिस्ट्रेट आदेश दे सकता है, लेकिन 2005 में दस रुपये को पाँच सौ रुपये से कम मूल्य के साथ प्रतिस्थापित कर दिया गया है। अर्थात अब जो है जो मजिस्ट्रेट है वह पाँच सौ रुपये से कम की कोई मूल्य की संपत्ति है और वह क्षयशील प्रकृति की है, अर्थात वह जल्दी ही नष्ट होगी या खराब हो जाएगी, तो उस संपत्ति को बेचने का आदेश दे सकता है मजिस्ट्रेट।
नेक्स्ट है, जहां दो या अधिक न्यायालयों के मध्य क्षेत्राधिकार का प्रयोग विवादित हो तथा ऐसे न्यायालय विभिन्न उच्च न्यायालय की अधीनस्थता के अंतर्गत हों तो दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ छियासी के अंतर्गत जो है वह विषय किसके द्वारा विनिश्चित किया जाएगा। तो यहाँ पर यह पूछा है कि अगर दो कोर्ट हैं ए और बी और ये दोनों कोर्ट जो है अलग अलग हाई कोर्ट के अधीन आते हैं, तो ऐसी स्थिति में मामला किस कोर्ट के अंतर्गत विचारणीय है, यह जो है कंफ्यूजन का विषय है। तो यहाँ पर जो यह निर्धारण किसके द्वारा होगा कि मामला इस कोर्ट में विचारण किया जाएगा या इस कोर्ट में। तो अगर दोनों जो कोर्ट हैं वह एक ही हाई कोर्ट के अधीन होते तो ऐसी स्थिति में उसका जो निर्धारण होता वह हाई कोर्ट करता जिनके वह जो न्यायालय हैं वो अधीनस्थ हैं। लेकिन यहाँ दोनों जो लोअर कोर्ट हैं दो अलग अलग हाई कोर्ट के अधीन हैं, तो ऐसी स्थिति में इस मामले का जो विनिश्चय होगा वह ऐसे उच्च न्यायालय के द्वारा किया जाएगा जिसके क्षेत्र में कार्रवाई पहली बार प्रारंभ की गई है। तो यह जो चौथा विकल्प है यही सही है और इसके बारे में जो प्रावधान है Crpc की धारा एक सौ छियासी के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा चार सौ अड़सठ के अनुसार दो वर्ष की अवधि से दंडनीय अपराध के लिए परिसीमा काल क्या होगी। तो परिसीमा काल के बारे में जो प्रावधान है वो धारा चार सौ अड़सठ के अंतर्गत बताया गया है और इसके अनुसार जबकि अपराध जो है केवल जुर्माने से दंडनीय है, तो केवल जुर्माने से जो अगर दंडनीय है तो वहाँ पे जो परिसीमा काल होगा वह छः महीना होगा और एक वर्ष तक अर्थात एक वर्ष से अधिक नहीं कि अगर कारावास से दंडनीय कोई मामला है, कोई अपराध है, तो वहाँ पर जो संज्ञान की परिसीमा है वह एक वर्ष होगी और एक वर्ष से लेके एक वर्ष से अधिक लेकिन तीन वर्ष तक का अगर जो परिसीमा काल है तो वहाँ पर जो संज्ञान लेने का जो परिसीमा होगी वह तीन वर्ष होगी। तो प्रश्न में पूछा गया है कि दो वर्ष की अवधि से दंडनीय अपराध है, तो एक वर्ष लेके तीन वर्ष तक का अगर कोई मामला होता है तो वहाँ पे परिसीमा काल कितनी होती है, तीन वर्ष। तो इसलिए इस मामले में जो उसकी अपराध के संज्ञान की परिसीमा होगी वह तीन वर्ष तक की होगी। नेक्स्ट है, पुलिस अन्वेषण के लिए किसी व्यक्ति को निरुद्ध करने की मजिस्ट्रेट की शक्ति जो है अधिकतम कितने दिनों की होगी। अर्थात इन्वेस्टिगेशन के दौरान एक मजिस्ट्रेट है वह अधिकतम कितने दिन तक किसी व्यक्ति को निरुद्ध रख सकता है। तो अधिकतम जो है वह नब्बे दिन के लिए निरुद्ध कर सकता है, इसे ही रिमांड कहा गया है और इसके बारे में जो प्रावधान है Crpc की धारा एक सौ सड़सठ के अंतर्गत दिया गया है। तो नब्बे दिन तब वह जो है रख सकता है जबकि जो अपराध है वह मृत्युदंड, आजीवन कारावास या दस वर्ष से अधिक कारावास से दंडनीय है। इसके अलावा अगर कोई अन्य मामला है ये या कोई अन्य अपराध है तो वहाँ पर जो निरुद्ध की अवधि होगी वह साठ दिन होगी और इसके संबंध प्रावधान धारा एक सौ सड़सठ के अंतर्गत किया गया है।
नेक्स्ट है, साक्षी द्वारा प्रश्न का उत्तर देने से इनकार करने पर या मांगे जाने पर दस्तावेज प्रस्तुत करने से इनकार करने पर उसे अधिकतम जो है कितनी अवधि के कारावास से दंडित किया जा सकता है। तो इसके संबंध में अगर हम प्रावधान देखते हैं तो वह जो प्रावधान है वो धारा तीन सौ उनचास के अंतर्गत दिया गया है। और तीन सौ उनचास में यह बताया गया है कि उत्तर देने या दस्तावेज पेश करने से इनकार करने वाले व्यक्ति को जो कारावास है वह सात दिन से अनधिक अर्थात अधिकतम सात दिन तक का जो कारावास से उसे दंडित किया जा सकता है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत आजीवन कारावास के दंड का लघुकरण कौन कर सकता है? तो दंडादेश के लघुकरण के बारे में जो प्रावधान है वह Crpc की धारा चार सौ तैंतीस के अंतर्गत दिया गया है। और चार सौ तैंतीस में दंडादेश के लघुकरण की जो शक्ति है वह समुचित सरकार को होती है और समुचित सरकार जो है वह दंडादिष्ट अर्थात दंडित व्यक्ति की सहमति के बिना जो है उसके दंड का लघुकरण कर सकता है। तो यह प्रश्न यह पूछता है कि किस प्रकार से वह कौन से दंड हैं जिनका लघुकरण करके किसी दूसरे दंड में जो है परिवर्तित कर सकता है। तो आजीवन कारावास को, तो यहाँ पर जो है अगर धारा चार सौ तैंतीस में चार खंड दिए गए हैं तो पहला को अगर देखेंगे तो वहाँ पर दिया है कि मृत्यु दंड है, तो मृत्यु दंड को वह जो है किसी भी अन्य दंड के रूप में, किसी भी तात्पर्य है कि केवल जुर्माने के रूप में भी लघुकरण किया जा सकता है। अन्य में यह कुछ नहीं बताया गया है कि उसे कारावास से या अर्थदंड से या किस प्रकार के दंड से दंडित किया जाएगा। तो लघुकरण जो है वह मृत्यु दंड का अन्य के रूप में किया जा सकता है। दूसरा है कि आजीवन कारावास अगर है तो उसे चौदह वर्ष तक के कारावास में उसे लघुकरण किया जा सकता है। और इसमें एक बात और बताई गई है कि या केवल जुर्माने से भी उसका लघुकरण किया जा सकता है, अर्थात अगर आजीवन कारावास का जो दंड दिया गया है तो ऐसे दंड का जो समुचित सरकार है केवल जुर्माने के रूप में भी लघुकरण कर सकती है। और तीसरी बात है कि अगर कठोर कारावास का दंड दिया गया है तो उसे कठोर कारावास के दंड को सादा कारावास में या केवल जुर्माने में भी उसको दंडित जो है लघुकरण किया जा सकता है। और चौथा है कि अगर सादा कारावास है तो सादा कारावास का जो लघुकरण है केवल जुर्माने के रूप में किया जा सकता है। तो इस प्रकार से जो यह शक्ति है वह धारा चार सौ तैंतीस के अंतर्गत समुचित सरकार को प्राप्त है। इसी प्रकार से अगर धारा चार सौ बत्तीस को देखेंगे तो धारा चार सौ बत्तीस के अंतर्गत जो है दंडादेशों का निलंबन या परिहार करने की शक्ति है, तो वहाँ पर भी जो ऐसी शक्ति है वह समुचित सरकार को ही प्राप्त है। तो यहाँ समुचित सरकार से तात्पर्य है कि यथास्थिति अर्थात जैसी भी स्थिति हो, या तो राज्य सरकार या केंद्र सरकार।
नेक्स्ट है, मामलों और अपीलों को एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय को अंतरित करने की सुप्रीम कोर्ट की शक्ति पूछा है। तो सुप्रीम कोर्ट की शक्ति का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके आवेदन पर किया जा सकता है? तो अगर मामला एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट को ट्रांसफ़र करना है तो उसकी जो शक्ति है वह धारा एक चार सौ छः के अंतर्गत जो है सर्वोच्च न्यायालय को प्राप्त है। तो सर्वोच्च न्यायालय जो है ऐसी शक्ति का जो प्रयोग करता है वह भारत के महान्यायवादी के आवेदन पर या हितबद्ध जो पक्षकार हैं उनके आवेदन पर ही ऐसा करता है, अन्यथा वह ऐसा नहीं करता है। तो इसके अलावा जो है मामले को ट्रांसफ़र करने की अन्य जो शक्तियां हैं, जैसे चार सौ छः के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय को है और चार सौ सात के अंतर्गत यह शक्ति हाई कोर्ट को प्राप्त है। और हाई कोर्ट भी जो है इस तरह का अगर कोई ट्रांसफ़र करता है तो वह वहाँ पर निचले जो न्यायालय हैं उनकी रिपोर्ट पर या हितबद्ध पक्षकार के आवेदन पर। तो यहाँ पर जो है भारत के महान्यायवादी के आवेदन पर सर्वोच्च न्यायालय करता है, लेकिन हाई कोर्ट जो है वह हितबद्ध पक्षकार के आवेदन पर या जो लोअर कोर्ट हैं उसकी रिपोर्ट पर जो है ऐसा करता है। और इसके साथ साथ धारा 408 के अंतर्गत अगर आप देखेंगे तो इसमें जो है कोर्ट ऑफ सेशन अर्थात सत्र न्यायालय की जो मामलों को अंतरित करने की जो शक्ति बताई गई है। नेक्स्ट है, दस वर्ष की अवधि के कारावास का दंड निम्नलिखित में से किसके द्वारा दिया जा सकता है? तो दस वर्ष की जो दंड देने की शक्ति है वह सहायक सत्र न्यायाधीश को होती है और इसके बारे में जो प्रावधान है धारा अट्ठाईस के खंड दो के अंतर्गत किया गया है। और धारा अट्ठाईस को अगर आप देखेंगे तो उसमें सत्र न्यायालय और हाई कोर्ट की दंड देने की शक्तियां बताई गई हैं। तो इसके तहत जो है हाई कोर्ट और सत्र न्यायालय जो है वह विधि द्वारा प्राधिकृत कोई भी दंड दे सकते हैं। लेकिन इसी के खंड दो के अंतर्गत बताया गया है कि जो सहायक सत्र न्यायाधीश होंगे वह अधिकतम दस वर्ष तक के कारावास का दंड दे सकते हैं। इसके अलावा जो मजिस्ट्रेट होते हैं इनकी जो शक्तियां हैं वो धारा उनतीस के अंतर्गत बताई गई हैं। नेक्स्ट, एक प्राइवेट व्यक्ति किसी व्यक्ति को कब गिरफ्तार कर सकता है? तो एक प्राइवेट व्यक्ति के द्वारा गिरफ्तारी के संबंध में जो प्रावधान है वो धारा तिरालीस के अंतर्गत दिया गया है। और इसके अनुसार एक प्राइवेट व्यक्ति भी किसी व्यक्ति को गिरफ्तार कर सकता है जबकि वह उपस, उसकी उपस्थिति में कोई संज्ञेय और गैर जमानती अपराध करता है या ऐसा जो व्यक्ति है वह भगोड़ा है, अर्थात वह निकल भागा है अभिरक्षा से, तो उसे भी जो है उसे या कोई उद्घोषित अपराधी है, तो ऐसे जो व्यक्ति हैं उनको जो है एक प्राइवेट व्यक्ति भी गिरफ्तार कर सकता है। तो ऐसी जब गिरफ्तारी की जाती है तो उसको अनावश्यक विलंब के बिना तुरंत उसे पुलिस अधिकारी को सौंपा जाएगा और उसके बाद जो वो पुलिस अधिकारी है वह उसकी जो है आवश्यकता अनुसार कार्रवाई करेगा।
नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा के अंतर्गत किसी फरार व्यक्ति के लिए उद्घोषणा जारी की जा सकती है? तो उद्घोषणा के बारे में जो प्रावधान है वो धारा बयासी के अंतर्गत दिया गया है। और जब कि वारंट जारी किया गया है और वारंट का निष्पादन नहीं किया जा सकता है तो ऐसी स्थिति में उस व्यक्ति को हाजिर होने को विवश करने के लिए न्यायालय के द्वारा जो है उद्घोषणा जारी की जाती है धारा बयासी के तहत। और उद्घोषणा जारी करने के बाद भी अगर वह व्यक्ति हाजिर नहीं होता है तो धारा तिरासी के तहत जो है उसकी संपत्ति की कुर्की भी की जा सकती है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की निम्न धाराओं में से सत्र न्यायालय के समक्ष विचारण का प्रावधान किस धारा के अंतर्गत किया गया है? तो सत्र न्यायालय के समक्ष विचारण की जो प्रक्रिया है वो धारा 225 से लेकर दो सौ सैंतीस के अंतर्गत बताई गई है। और इसके अलावा धारा दो सौ अड़तीस से लेके, यह दो सौ अड़तीस है, दो सौ अड़तीस से लेके दो सौ तिरालीस के अंतर्गत जो है यह पुलिस रिपोर्ट पर संस्थित जो मामले हैं, अर्थात जो है वारंट मामले के अंतर्गत दो प्रकार के मामले आते हैं, एक पुलिस रिपोर्ट पर संस्थित मामले और एक होता है पुलिस रिपोर्ट से भिन्न आधार पर संस्थित मामले। तो पुलिस रिपोर्ट पर जो संस्थित मामले हैं उनके विचारण की प्रक्रिया जो है दो सौ अड़तीस से लेके दो सौ तिरालीस तक के अंतर्गत बताई गई है। और पुलिस रिपोर्ट से अन्यथा जो संस्थित मामले होते हैं उनके विचारण की प्रक्रिया बताई गई है दो सौ चौवालीस से लेके जो है दो सौ सैंतालीस तक में। इसके अलावा दो सौ इक्यावन से लेके दो सौ उनसठ के अंतर्गत यह समन विचारण की प्रक्रिया है। और 260 है ये 260 से 265 के अंतर्गत यह संक्षिप्त विचारण के बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है, यदि किसी अभियुक्त के पास पर्याप्त साधन नहीं है कि वह अपने बचाव के लिए अधिवक्ता रख सके तो सत्र न्यायालय उसकी प्रतिरक्षा के लिए राज्य के व्यय पर उसे अधिवक्ता उपलब्ध कराएगा। तो यहाँ पूछा गया है कि यह जो प्रावधान है वह Crpc की किस धारा के अंतर्गत किया गया है। तो ऐसा जो प्रावधान है वो धारा 304 के अंतर्गत किया गया है Crpc में। और इसमें यह प्रावधान है कि जहाँ सत्र न्यायालय के समक्ष विचारण में अभियुक्त का जो प्रतिनिधित्व है वह किसी प्लीडर के द्वारा नहीं किया जाता है और न्यायालय को यह प्रतीत होता है कि अभियुक्त के पास जो है अपना अधिवक्ता नियुक्त करने के लिए पर्याप्त साधन नहीं है, तो वहाँ पर न्यायालय जो है उसकी प्रतिरक्षा के लिए राज्य के व्यय पर जो है निःशुल्क जो अधिवक्ता के उपलब्ध उसे कराएगा। इसे ही निःशुल्क विधिक सहायता का प्रावधान भी कहा जाता है। तो यह जो है धारा 304 के अंतर्गत समाहित है। और धारा 305 के अंतर्गत यह है कि उस समय कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाएगी जबकि निगम या पंजीकृत सोसाइटी जो है वह अभियुक्त है। इसके अलावा धारा 306 के अंतर्गत सह अपराधी को क्षमादान किए जाने के संबंध में प्रावधान किया गया है। और जबकि धारा 301 के अंतर्गत लोक अभियोजकों की हाजिरी के संबंध में प्रावधान किया गया है। तो इसके अनुसार जो है किसी मामले का भार साधक लोक अभियोजक या सहायक लोक अभियोजक जो है किसी न्यायालय में जिसमें कि वह अब मामला जांच, विचारण या अपील के अधीन है तो किसी भी लिखित प्राधिकार के बिना उसमें हाजिर हो सकता है और उसका अभिवचन कर सकता है। तो इस प्रकार से जो है ये सारे जो धाराएं हैं उनसे संबंधित प्रावधान को हमने स्पष्ट किया है। नेक्स्ट है दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 306 के अधीन निम्नलिखित में से कौन किसी सह अपराधी को क्षमादान करने के लिए अधिकृत नहीं है? तो धारा 306 के अंतर्गत सह अपराधी को क्षमादान दिए जाने के संबंध में प्रावधान किया गया है। तो सह अपराधी को क्षमादान कौन कर सकता है? तो इसमें जो है एक मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट कर सकता है, महानगर मजिस्ट्रेट के द्वारा भी जो है किया जा सकता है और प्रथम वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट के द्वारा भी क्षमादान दिया जा सकता है। लेकिन जो द्वितीय वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट है इसके पास जो है क्षमादान की कोई शक्ति प्राप्त नहीं है। और क्षमादान भी किस प्रकार से किया जाता है, जैसे कि सीजेएम है और महानगर मजिस्ट्रेट हैं, तो इन दोनों के द्वारा जो क्षमादान होगा वह अन्वेषण, जांच और विचारण, इन तीनों में से किसी भी स्तर पर जो है इसे समाधान किया जा सकता है। लेकिन जो फर्स्ट क्लास का मजिस्ट्रेट होता है वह केवल जांच और विचारण के दौरान ही क्षमादान कर सकता है। तो ये बात ध्यान रखने के योग्य है, क्योंकि जो महानगर मजिस्ट्रेट और मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट है यह अन्वेषण के दौरान भी क्षमादान कर सकते हैं, लेकिन जो प्रथम वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट है यह केवल जांच और विचारण के दौरान ही क्षमादान कर सकता है। इन्वेस्टिगेशन के दौरान इसको क्षमादान करने की शक्ति नहीं बताई गई है धारा 306 के अंतर्गत। नेक्स्ट है दंड प्रक्रिया संहिता की कौन सी धारा यह उपबंध करती है कि किसी व्यक्ति के द्वारा किसी पुलिस अधिकारी से अन्वेषण के दौरान किया गया कोई कथन यदि लेखबद्ध किया गया है तो उसे कथन करने वाले व्यक्ति के द्वारा हस्ताक्षरित नहीं किया जाएगा। तो ऐसा जो प्रावधान है यह जो है धारा एक सौ बासठ के अंतर्गत किया गया है। धारा एक सौ बासठ के अंतर्गत ऐसा प्रावधान किया गया है। और धारा एक सौ चौंसठ के अंतर्गत संस्वीकृति के बारे में प्रावधान किया गया है कि अन्वेषण के दौरान जो संस्वीकृति होती है वह मजिस्ट्रेट के द्वारा लिखी जाती है। और एक सौ तिरसठ के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि जबकि जो साक्षी हैं उनके कथन को अभिलिखित किया जाता है इन्वेस्टिगेशन के दौरान, तो ऐसे साक्षियों को कोई उत्प्रेरणा जो है, उत्प्रेरणा या उनको डराया धमकाया नहीं जाएगा। और एक सौ इकसठ के अंतर्गत जो है साक्षियों की परीक्षा के संबंध में प्रावधान किया गया है। और 160 के तहत जो है ऐसे साक्षियों को पुलिस के द्वारा अपने समक्ष हाजिर करने के लिए उनको बुलाया जाता है। तो जब ऐसे साक्षी उपस्थित हो जाते हैं तो इकसठ के तहत उनकी परीक्षा की जाती है और इकसठ, एक सौ इकसठ के तहत उनकी परीक्षा की जाती है और एक सौ बासठ के अंतर्गत यह प्रावधान है। ऐसी परीक्षा के दौरान अगर उनका द्वारा कोई कथन किया जाता है तो उसे लेखबद्ध किया जाएगा, लेकिन उस पर उनका सिग्नेचर नहीं कराया जाएगा। और एक सौ तिरसठ के अंतर्गत यह बताया गया है कि जब उनका जो कथन परीक्षा की जा रही हो या उनका कथन अभिलिखित किया जा रहा हो तो उन्हें डराया धमकाया नहीं जाएगा, उनको कोई उत्प्रेरणा धमकी नहीं दी जाएगी।
नेक्स्ट है कि इसमें पूछा है कि गलत उत्तर बताइए। तो गलत उत्तर एफआईआर के संबंध में क्या है? तो यह एफआईआर जो होता है किसी संज्ञेय अपराध के संबंध में एक सूचना होती है, तो यह सही है। दूसरा है कि सूचना किसी पुलिस अधिकारी को दी जाती है, तो यह भी सही है। तीसरा है सूचना जो है समय के अनुसार प्रथम होनी चाहिए, और यह भी सही है। और यह चौथा है कि इसे सदैव लिखित में होना चाहिए। तो गलत उत्तर पूछा है तो यही जो है गलत उत्तर है कि इसे सदैव लिखित में नहीं होगा, यह लिखित भी हो सकती है या मौखिक रूप में भी जो है एफआईआर दी जा सकती है या प्रथम इत्तला रिपोर्ट दी जा सकती है। और इसकी जो लिखने की जो प्रक्रिया है वह एक सौ चौवन के अंतर्गत बताई गई है Crpc में। नेक्स्ट है कि गलत उत्तर बताना है इसमें कि कौन सा जो कथन है वह गलत है। तो ये है Crpc की धारा 125 खंड 4 के अंतर्गत पत्नी जो है कब भरण पोषण भत्ता जो है पाने की अधिकारी नहीं होगी। तो इसमें जो है धारा 125 के खंड 4 के अंतर्गत यह प्रावधान है कि एक पत्नी है वह कब भरण पोषण भत्ता का जो अधिकार है वह खो देती है, तो वह खो देती है जबकि वह जारता का जीवन बिता रही है, तो यह सही है। दूसरा है कि वह पर्याप्त कारण के बिना अपने पति के साथ जो है पृथक निवास करती है या अपने पति से अलग रहती है बिना किसी पर्याप्त कारण के। और चौ तीसरा है कि पारस्परिक सहमति से अगर वह जो है पति से अलग रहती है तब भी वह जो है भरण पोषण भत्ता पाने की अधिकारी नहीं होगी है। चौथा है कि यदि वो कोई अन्य धर्म स्वीकार कर लेती है तो यही जो कथन है वह गलत है, क्योंकि अन्य धर्म स्वीकार करने से उसका जो मेंटेनेंस का जो राइट है उस पर कोई अधिकार, उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट, दंड प्रक्रिया संहिता की कौन सी धारा किसी प्राइवेट व्यक्ति को किसी ऐसे व्यक्ति जो कि संज्ञेय अपराध करता है उसे गिरफ्तार करने का अधिकार देती है? अर्थात किस धारा के तहत एक प्राइवेट व्यक्ति भी किसी व्यक्ति को, किसी अपराधी को गिरफ्तार कर सकता है? तो ऐसा जो प्रावधान है वो धारा तिरालीस के अंतर्गत दिया गया है। इसके अनुसार एक प्राइवेट व्यक्ति भी किसी ऐसे अपराधी को गिरफ्तार कर सकता है जो कि उप, उसकी उपस्थिति में कोई संज्ञेय अपराध करता है या जो है उद्घोषित अपराधी है, तो उसे जो है वह गिरफ्तार करके उसे नज़दीकी जो पुलिस स्टेशन है वहाँ ले जाएगा और पुलिस को जो है उसे सुपुर्द कर देगा। और धारा चौवालीस के अंतर्गत मजिस्ट्रेट के द्वारा गिरफ्तारी के संबंध में प्रावधान किया गया है कि जो मजिस्ट्रेट हैं वह भी गिरफ्तारी कर सकते हैं। और धारा बयालीस के अंतर्गत यह प्रावधान है कि असंज्ञेय अपराधों में कब जो है पुलिस अधिकारी गिरफ्तार कर सकती है। अर्थात जब असंज्ञेय अपराध होता है तो ऐसी स्थिति में जो पुलिस अधिकारी है वह अपराधी का नाम और निवास जो है जानने के लिए उसको गिरफ्तार कर सकते हैं। और धारा 45 के अंतर्गत सशस्त्र बल के जो सदस्य हैं उनकी गिरफ्तारी से संरक्षण के बारे में प्रावधान किया गया है।
नेक्स्ट है, गलत उत्तर पूछा है कि इसमें से कौन सा है। तो एक विधिमान वारंट के निम्नलिखित आवश्यक तत्व हैं। तो एक विधिमान वारंट के जो आवश्यक तत्व हैं वह है कि इसे लिखित में होना चाहिए, ये सही है। दूसरा है कि इसे न्यायालय के जो पीठासीन अधिकारी हैं उनके द्वारा हस्ताक्षरित होना चाहिए और इस पर न्यायालय की सील लगी होनी चाहिए। तो ये जो सब कथन सही हैं। और चौथा है कि इसमें अभियुक्त का नाम होना चाहिए परंतु उसका पता लिखा जाना आवश्यक नहीं है। तो यही जो उत्तर है यह गलत है, क्योंकि धारा सत्तर के अंतर्गत जो है इसके बारे में प्रावधान किया गया है कि एक वारंट में अभियुक्त का नाम होना चाहिए, उसका पता होना चाहिए, उसे लिखित में होना चाहिए, पीठासीन अधिकारी के द्वारा उस पर हस्ताक्षर होनी चाहिए और न्यायालय की सी सील लगी होनी चाहिए। तो ये जो सारी बातें हैं धारा सत्तर के अंतर्गत बताई गई हैं। नेक्स्ट है, आजीवन कारावास का दंड निम्नलिखित में से किसके द्वारा दिया जा सकता है? तो मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट हैं, यह अधिकतम सात वर्ष तक का कारावास का सजा दे सकते हैं और यही जो सज़ा है यह महानगर मजिस्ट्रेट के द्वारा भी दिया जा सकता है। और यहाँ पे सत्र न्यायाधीश जो होते हैं, सत्र न्यायाधीश या अपर सत्र न्यायाधीश, इनके द्वारा जो है आजीवन कारावास या विधि द्वारा कोई भी जो दंड विहित है वह दिया जा सकता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो पहला है, अन्वेषण जो है पुलिस अधिकारी द्वारा किया जाता है, तो यह कथन सही है। दूसरा है, अन्वेषण का जो उद्देश्य है वह साक्ष्य एकत्र करना होता है, तो यह भी सही है। अन्वेषण एक न्यायिक कार्यवाही है, तो यही जो कथन है यह सही नहीं है, क्योंकि अन्वेषण जो है यह न्यायिक कार्यवाही नहीं होती है। नेक्स्ट है कि अन्वेषण का उद्देश्य क्या होता है? तो अन्वेषण का जो उद्देश्य होता है वह जो है साक्ष्य एकत्र करना होता है और जो इन्वेस्टिगेशन के दौरान जो साक्ष्य प्राप्त होता है तो उसी साक्ष्य के आधार पर जो है विचारण आगे बढ़ता है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा के अंतर्गत सत्र न्यायाधीश अपनी अपीली शक्तियों का प्रयोग करता है? तो सत्र न्यायालय की जो अपीलीय शक्तियों का प्रयोग है उसके संबंध में प्रावधान धारा तीन सौ तिहत्तर के अंतर्गत दिया गया है। और इसमें जो है जबकि परिशांति या बनाए रखने या सदाचार के लिए कोई आदेश दी जाती है मजिस्ट्रेट के द्वारा, तो ऐसे आदेश की जो अपील है वह धारा तीन सौ तिहत्तर के तहत जो है कोर्ट ऑफ सेशन या सत्र न्यायालय में होती है। इसके अलावा धारा तीन सौ छिहत्तर के अंतर्गत यह प्रावधान है कि जो छोटे मामले हैं उसमें अपील नहीं होगी। और तीन सौ सत्तानवे के अंतर्गत पुनरीक्षण के लिए अभिलेख मंगाने की हाई कोर्ट की या कोर्ट ऑफ सेशन की शक्तियों के बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा के अंतर्गत एक अभियुक्त जो है वह स्वयं सक्षम साक्षी हो सकता है? तो इसके संदर्भ में जो प्रावधान है वो धारा तीन सौ पंद्रह के अंतर्गत दिया गया है। और इसके अलावा धारा 311 के अंतर्गत यह प्रावधान है कि आवश्यक साक्षी को समन करने या उपस्थित करने की या उसकी जो परीक्षा है उसकी करने की जो न्यायालय की शक्ति है, इसके बारे में प्रावधान धारा 311 में दिया गया है। और धारा 313 के अंतर्गत अभियुक्त की परीक्षा करने की जो न्यायालय की शक्ति है इसके बारे में प्रावधान किया गया है। और धारा 319 के अंतर्गत यह प्रावधान है कि अगर कोई अपराध का दोषी प्रतीत होता है कोई व्यक्ति, तो उस व्यक्ति के विरुद्ध भी कार्यवाही की जा सकती है। नेक्स्ट है, दो वर्ष से अधिक अवधि के कारावास से दंडनीय अपराध का संबंध किससे है? तो दो वर्ष से अधिक का अगर दंड से दंडनीय कोई अपराध है तो वह जो है वारंट मामला होता है, और अगर दो वर्ष से कम के दंड से दंडनीय मामला है तो वह समन मामला कहलाता है। और समन मामले की जो परिभाषा है वो धारा दो उप के उपधारा डब्लू के अंतर्गत दी गई है, और वारंट मामले की जो परिभाषा है धारा दो के उपधारा एक्स के अंतर्गत दी गई है। नेक्स्ट है, मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट कौन सा दंड दे सकता है? तो मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट जो है सात वर्ष तक के कारावास से, अर्थात सात वर्ष से अनधिक तक के कारावास का दंड दे सकता है, और इसके बारे में जो प्रावधान है धारा उनतीस के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 133 के अंतर्गत लोक न्यूसेंस हटाने के लिए सशर्त आदेश कौन दे सकता है? तो लोक न्यूसेंस हटाने का जो सशर्त आदेश होता है वह जिला मजिस्ट्रेट अर्थात डीएम दे सकते हैं, एसडीएम या उपखंड मजिस्ट्रेट दे सकते हैं, या इस रूप के इस कार्य के लिए अधिकृत कोई कार्यपालक मजिस्ट्रेट हैं तो वह भी जो है इस प्रकार का आदेश दे सकते हैं। तो इस प्रकार से उपयुक्त में से किसी भी मजिस्ट्रेट के द्वारा ऐसा जो आदेश है वह दिया जा सकता है। नेक्स्ट है, संज्ञेय अपराध में पुलिस अधिकारी तो यहाँ पर क्या कर सकता है? तो संज्ञेय अपराध में जो पुलिस अधिकारी है वह आरोपी को वारंट के बिना गिरफ्तार कर सकता है। तो दूसरा विकल्प सही है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 125 के अंतर्गत भरण पोषण पाने का अधिकारी नहीं है? तो धारा 125 के अंतर्गत भरण पोषण प्राप्त करने के जो अधिकारी हैं, अधर्मज अवयस्क संतान है तो वह जो है अधिकारी हैं। सहोदर भाई, तो भाई बहन जो है यह भरण पोषण का दावा नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा पिता है, आ, माता है, तलाकशुदा पत्नी है और अधर्मज अवयस्क संतान है, तो ये सब जो है भरण पोषण का दावा कर सकते हैं। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की मुख्य विशेषता क्या है? तो मुख्य विशेषता जो है Crpc की वह है कि न्यायपालिका को कार्यपालिका से पृथक करना। तो दोस्तों, डाक या तार प्राधिकारी की अभिरक्षा में किसी दस्तावेज, पार्सल या अन्य चीज़ की तलाशी के लिए निम्नलिखित में से कौन वारंट जारी कर सकता है? तो डाक या तार अधिकारी की जो अभिरक्षा में से तलाशी के लिए जो प्रावधान है, तो इसके संबंध में तीन धाराएं बहुत महत्वपूर्ण हैं, उसको हम देखेंगे। धारा इक्यानवे, धारा बानवे और धारा तिरानवे। तो धारा इक्यानवे को अगर आप देखते हैं तो उसमें है दस्तावेज या अन्य चीज़ पेश करने के लिए समन किया जाता है। तो इक्यानवे के अंतर्गत समन का प्रावधान है। बानवे के अंतर्गत यह प्रावधान है कि पत्रों और तारों के संबंध में तो जो है कौन, जिला मजिस्ट्रेट या मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट, तो इस प्रकार से ये दोनों जो हैं धारा बानवे के तहत किसी पत्र या तार को अपने समक्ष पेश करने के लिए कब, या अन्वेषण, जांच या विचारण या अन्य कार्यवाही के प्रयोजन के लिए अगर ऐसी चीज़ें जो है पत्र या तार वो ज़रूरी समझे जाते हैं तो ऐसी स्थिति में ये डीएम या सीजेएम डाक या तार प्राधिकारी से यह अपेक्षा करेंगे कि उसको जो है हमारे समक्ष पेश किया जाए। जबकि ऐसा दस्तावेज पेश नहीं किया जाता है तब तिरानवे के तहत तलाशी वारंट जारी किया जाता है। तो तलाशी वारंट अगर पूछेंगे किस धारा के तहत जारी किया जाता है तो ये धारा तिरानवे के तहत जारी किया जाता है। और जब इक्यानवे और बानवे के तहत जब अपेक्षा की जाती है या समन जारी किया जाता है, जब वह नहीं पेश किया जाता है तो उसके बाद जो अंतिम विकल्प होता है वो न्यायालय के समक्ष तिरानवे वाला, तो इसके तहत वह तलाशी वारंट जारी करता है। तो इसके लिए दो अधिकारी हैं, यही डीएम और सीजेएम, तो यही जो है ये तलाशी वारंट जारी कर सकते हैं। नेक्स्ट है, जजों और लोक सेवकों को अभियोजित करने के संबंध में प्रावधान दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा के अंतर्गत दिया गया है? तो जजों और लोक जो सेवक हैं उनको अभियोजन करने के बारे में जो प्रावधान है वह Crpc की धारा एक सौ सत्तानवे के अंतर्गत दिया गया है। इसके अलावा हम देखते हैं कि धारा एक सौ छियानवे में क्या है। तो धारा एक सौ छियानवे में राज्य के विरुद्ध जब अपराध होता है तो ऐसी स्थिति में जो अभियोजन होगा वो किस प्रकार से प्रारंभ किया जाएगा, तो उसके संबंध में प्रावधान धारा एक सौ छियानवे के अंतर्गत किया गया है। और धारा एक सौ अट्ठानवे को देखेंगे तो इसमें जो है विवाह के विरुद्ध अपराधों के मामले में अभियोजन के बारे में प्रावधान है। और धारा एक सौ निन्यानवे में मानहानि के मामले में जो अभियोजन होगा उसके संबंध में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा में निःशुल्क विधिक सहायता का प्रावधान किया गया है? तो निःशुल्क विधिक सहायता का प्रावधान जो है धारा 304 के अंतर्गत किया गया है। और इसमें यह बताया गया है कि सत्र न्यायालय के समक्ष विचारण जब किया जा रहा है और अभियुक्त व्यक्ति है या जो पक्षकार व्यक्ति है उसके पास इतनी क्षमता नहीं है कि वह अपनी तरफ से अधिवक्ता या प्लीडर जो है रख सके, तो ऐसी स्थिति पे जो है राज्य के व्यय पर उसको अधिवक्ता मुहैया कराया जाता है, तो इसे ही निःशुल्क विधिक सहायता कहा जाता है। इसके अलावा धारा 406 को देखेंगे तो मामलों को अंतरित करने की अर्थात ट्रांसफ़र करने की एक कोर्ट से दूसरे कोर्ट की, यह सर्वोच्च न्यायालय की शक्ति के बारे में प्रावधान दिया गया है। और धारा 301 के अंतर्गत जो है किसी मामले का जो भार साधक लोक अभियोजक है वह न्यायालय की अनुमति के बिना भी वह आ, मामले में हाजिर हो सकता है और अभिवचन कर सकता है, तो इसके बारे में प्रावधान किया गया है। धारा 306 के अंतर्गत सह अपराधी को क्षमादान के बारे में प्रावधान किया गया है धारा 306 के अंतर्गत। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर बताइए। तो पहला है, Crpc का विस्तार जम्मू कश्मीर राज्य सहित संपूर्ण भारत पर है, तो यह कथन सही है। दूसरा है, Crpc के अध्याय 8, अध्याय 10 और अध्याय 11 के जो प्रावधान है वह नागालैंड राज्य और जनजाति क्षेत्रों पर लागू नहीं होते हैं। तो यह जो दूसरा कथन है यह गलत है, क्योंकि अध्याय 8, अध्याय 10 और अध्याय 11 के जो ही प्रावधान जो है यह नागालैंड और जनजाति क्षेत्रों पर लागू होते हैं। बाकी के जो Crpc के बाकी उपबंध हैं वह इन क्षेत्रों पर लागू नहीं होते हैं। अब अध्याय 8 के अंतर्गत अगर देखेंगे तो अध्याय 8 में जो है Crpc में यह प्रावधान है कि परिशांति कायम रखने और सदाचार के लिए प्रतिभूत के बारे में प्रावधान किया गया है, अर्थात 8 के अंतर्गत परिशांति के संबंध में प्रावधान किया गया है। और अध्याय 10 को देखेंगे तो इसमें लोक व्यवस्था लोक व्यवस्था के संबंध में प्रावधान किया गया है। और अध्याय 11 को देखेंगे तो अध्याय 11 में पुलिस का जो निवारक कार्य है, अर्थात प्रिवेंटिव एक्शन जो होते हैं पुलिस के, वो उसके बारे में प्रावधान किया गया है। तो इस प्रकार से दूसरा जो कथन है यह सही नहीं है। तीसरा है कि Crpc जो है 25 जनवरी 1974 से प्रवर्तित हुई है, तो यह कथन गलत है, क्योंकि Crpc का जो प्रवर्तन है वह 25 जनवरी से नहीं है, बल्कि यह 1 अप्रैल से है। 1 अप्रैल 1/4/1974 से इसका प्रवर्तन हुआ है। और चौथा है कि Crpc का अध्याय 2 दंड न्यायालयों के कार्यालयों के गठन से संबंधित है, तो यह सही है, क्योंकि अध्याय 2 के अंतर्गत जो कि धारा 6 से लेके धारा 25 ए तक में विस्तृत है, इसके अंतर्गत दंड न्यायालयों और कार्यालयों के गठन के संबंध में प्रावधान किया गया है। तो इस प्रकार से पहला और चौथा विकल्प ही सही है, बाकी दूसरा और तीसरा विकल्प गलत है। नेक्स्ट है, तिहाड़ जेल में सत्र न्यायालय की बैठक करना अवैधानिक नहीं है, यह जो कि निर्णय है किस केस में दिया गया था? तो ऐसा निर्णय जो है केहर सिंह बनाम स्टेट के राज्य में, केहर सिंह बनाम राज्य के मामले में यह निर्णय दिया गया था और यह जो है उन्नीस सौ नवासी का केस है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो पहला है कि लोक अभियोजक और सहायक लोक अभियोजक सरकार की तरफ से न्यायालय में प्रस्तुत होते हैं, तो यह कथन सही है। दूसरा है कि लोक अभियोजक और सहायक लोक अभियोजक लिखित प्राधिकार से न्यायालय में हाजिर होते हैं और अभियोजन करते हैं, तो यह भी कथन सही है, क्योंकि यह सरकार की अनुमति से जो है न्यायालय में हाजिर होते हैं। और तीसरा है लोक अभियोजक और सहायक लोक अभियोजक दोनों ही मजिस्ट्रेट के न्यायालयों और सत्र न्यायालय में अभियोजन का संचालन करते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर एक, दो और तीन ये सभी जो कथन है वह सही हैं और अभियोजन के बारे में प्रावधान जो है धारा 24 के अंतर्गत और धारा 25 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है पूछा है यहाँ। तो इसमें पहला है कि जांच मजिस्ट्रेट के द्वारा किया जाता है, तो यह सही है क्योंकि जो जांच है इसकी परिभाषा धारा टू उपधारा जी के अंतर्गत दी गई है। इसके अनुसार जांच जो है मजिस्ट्रेट या न्यायालय के द्वारा किया जाता है। दूसरा है कि जांच एक न्यायिक कार्यवाही नहीं है, तो यही कथन गलत है क्योंकि जांच जो है एक न्यायिक कार्यवाही है और अन्वेषण जो है होता है वह न्यायिक कार्यवाही नहीं होता है। तो इस प्रकार से यह दूसरा जो विकल्प है यही सही नहीं है। इसके अलावा जांच का उद्देश्य, तीसरा है जांच का उद्देश्य तथ्यों की सत्यता तथा असत्यता को सुनिश्चित करना है, तो यह भी सही है। और चौथा है कि जांच आपराधिक मामलों का दूसरा चरण है। तो ये इस प्रकार से एक, तीन, चार सही है, लेकिन दूसरा जो विकल्प है यह सही नहीं है। नेक्स्ट है दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ छाछठ ए के अनुसार जब तलाशी भारत से बाहर होती है तब न्यायालय क्या जारी करता है। तो जब तलाशी भारत से बाहर होती है तो ऐसी स्थिति में जो न्यायालय होते हैं वह प्रार्थना पत्र, जिसे लेटर ऑफ रिक्वेस्ट कहा जाता है, इसको जारी करते हैं। नेक्स्ट है कि सही सुमेलित करने के लिए, तो इसमें से जो देखते हैं कि किस विकल्प में सही सुमेलित है या नहीं है। तो पहला है धारा तीन सौ छाछठ Crpc, तो इसमें जो है सत्र न्यायालय द्वारा मृत्यु दंड की पुष्टि के लिए हाई कोर्ट को प्रस्तुत किया जाना, तो यह कथन सही है क्योंकि जब सत्र न्यायालय के द्वारा किसी मामले के विचारण करने के बाद अपराधी व्यक्ति को मृत्यु दंड की सज़ा दी जाती है तो ऐसी सज़ा का निष्पादन तब तक नहीं किया जा सकता जब तक कि उसको हाई कोर्ट के द्वारा उस पर अपनी पुष्टि न कर दी जाए। तो धारा तीन सौ छाछठ के तहत उस मामले को हाई कोर्ट को प्रस्तुत किया जाता है, हाई कोर्ट को भेजा जाता है कि वह जो है उस मामले को पुष्ट करे। दूसरा है धारा तीन सौ छिहत्तर, तो धारा तीन सौ छिहत्तर ये Crpc है, तो Crpc की धारा तीन सौ छिहत्तर के अंतर्गत छोटे मामलों में अपील न होना इसके संबंध में प्रावधान किया गया है, तो यह भी सही है। चौथा तीसरा है कि धारा चार सौ सैंतीस, तो इसमें जो है गैर जमानती अपराधों की दशा में कब जमानत दी जाएगी इसके संबंध में प्रावधान किया गया है। और धारा चार सौ बयासी के अंतर्गत हाई कोर्ट की अंतर्निहित शक्तियों के बारे में प्रावधान किया गया है। तो इस प्रकार से ये जो है सभी जो विकल्प हैं वह सुमेलित हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस केस में सर्वोच्च न्यायालय ने यह निर्धारित किया कि दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 125 के अंतर्गत विवाहिता पुत्री जिसके पास स्वयं के पर्याप्त साधन हैं वह अपने माता-पिता के भरण पोषण के लिए जिम्मेदार है। तो ऐसा जो निर्णय है सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा यह विजय मनोहर अरवट बनाम काशी राव राजा राम के केस में दिया गया था।
नेक्स्ट है, आरोप में निम्नलिखित में से कौन सी विशिष्टि होना आवश्यक नहीं है? तो आरोप की के अंतर्गत कौन कौन सी विशिष्टियाँ होनी आवश्यक हैं, तो इसके बारे में जो प्रावधान है Crpc की धारा 211 के अंतर्गत दिया गया है। और इसके अनुसार जो है आ, किसी आरोप में उस अपराध का विवरण होगा जिसके लिए अभियुक्त को आरोपित किया गया है, तो यह कथन सही है, इसका होना आवश्यक है। दूसरा है कि आवश्यक रूप से उसमें अंतर्विष्ट अपराध की परिभाषा सहित विधि की धारा जिसके विरुद्ध अपराध किया गया है, तो ऐसा कहीं कोई जो है स्पष्ट जो उल्लेख है वह धारा 211 के अंतर्गत नहीं दिया गया है। उसमें यह बताया गया है कि अपराध का विवरण होगा, अगर जो विधि है जो उस अपराध को परिभाषित करती है उसकी कोई परिभाषा देती है तब उसको परिभाषा को दिया जाएगा, लेकिन अगर कोई परिभाषा नहीं देती है तो उस अपराध के बारे में इतनी बातें वहाँ पे शामिल की जाएंगी जिससे यह स्पष्ट हो जाए कि अभियुक्त ने कौन सा अपराध किया है। तो यहाँ पे पूछा गया है कि आवश्यक रूप से परिभाषा, तो आवश्यक रूप से परिभाषा को उसमें शामिल करना आवश्यक नहीं है। बाकी है कि अपराध का समय तथा स्थान की विशेषताएं, तो यह भी धारा 212 के तहत जो है आरोप में शामिल की जाती हैं। और अपराध की रीति अर्थात वह रीति जिसमें अपराध किया गया है, तो इसके संबंध में जो प्रावधान है धारा 213 के अंतर्गत दिया गया है, तो ये यह रीति भी उसमें बताई जा सकती है। तो इस प्रकार से एक दो एक तीन चार सही है, दूसरा विकल्प सही नहीं है। नेक्स्ट है, कोई जो अभियुक्त है अनुनय समझौता जिसे प्ली बार्गेनिंग कहा जाता है, तो इसके लिए आवेदन कहाँ दाखिल कर सकता है? तो प्ली बार्गेनिंग के लिए जो आवेदन होता है इसके बारे में प्रावधान धारा दो सौ पैंसठ बी के अंतर्गत दिया गया है। तो यह हमेशा उस न्यायालय में दाखिल किया जाएगा जहां पर जो है अपराध विचारण विचाराधीन है या उसका जो विचारण है वह लंबित है, तो ऐसे न्यायालय में ही अभियुक्त के द्वारा जो है आवेदन दिया जाता है। तो यहाँ दो बातें जरूरी हैं जानना कि यह आवेदन किसके द्वारा दिया जाता है, तो अभियुक्त व्यक्ति के द्वारा। और एक बात और है कि सभी मामलों में जो है प्ली बार्गेनिंग के नियम लागू नहीं होते हैं, बल्कि प्ली बार्गेनिंग केवल ऐसे मामलों में ही की जा सकती है जिस मामले में जो अपराध है वह मृत्युदंड, आजीवन कारावास या सात वर्ष से अधिक के कारावास से अगर दंडनीय है तो वहाँ पर प्ली बार्गेनिंग के प्रावधान लागू नहीं होंगे। जबकि सात वर्ष से कम के मामले हैं तो ऐसे मामले में ही प्ली बार्गेनिंग का जो आधार पर समझौता किया जा सकता है या इसके लिए आवेदन किया जा सकता है। और एक बात और है कि यह ऐसे मामलों में भी लागू नहीं होगा जबकि अपराध जो है वह स्त्री के विरुद्ध हो और देश की सामाजिक आर्थिक दशा को प्रभावित करने वाला हो या चौदह वर्ष के चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों के विरुद्ध अपराध हो। तो यह तीन मामले हैं कि स्त्री के विरुद्ध अपराध, चौदह वर्ष की आयु से कम के बच्चे के विरुद्ध अपराध और देश की सामाजिक तथा आर्थिक दशा को प्रभावित करने वाले कोई मामले हैं उसके विरुद्ध अपराध होता है, या सात वर्ष से अधिक दंड से दंडनीय कोई मामला है, तो इन मामलों में जो है प्ली बार्गेनिंग का जो रूल है वह लागू नहीं होगा और इसका आवेदन जो है अभियुक्त व्यक्ति के द्वारा ऐसे न्यायालय में किया जाता है जहाँ अपराध विचारणीय है। और प्ली बार्गेनिंग के बारे में जो कंप्लीट प्रोविजन है वह धारा दो सौ पैंसठ ए से लेके दो सौ पैंसठ एल तक में दिया गया है। और यह जो प्रावधान है यह Crpc में शुरू से नहीं था, बल्कि इसे मलीमथ समिति की सिफारिश पर 2005 में इसको जो है Crpc के अंतर्गत शामिल किया गया है 2005 में। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा में न्यायालय को यह शक्ति है कि वह विचारण के किसी भी चरण में किसी व्यक्ति को साक्षी के रूप में बुला सकता है? तो ऐसा जो शक्ति है वह धारा 311 के अंतर्गत दी गई है। धारा 309 के अंतर्गत कार्यवाही का मुलतवी किया जाना के बारे में प्रावधान है। कार्यवाही को मुलतवी किया जाना या स्थगित करने के बारे में शक्ति दी गई है। धारा 310 के अंतर्गत स्थायी जो है स्थानीय निरीक्षण के बारे में प्रावधान किया गया है। और धारा 311 के अंतर्गत जो है आवश्यक साक्षी को समन करने या उपस्थित साक्षी की परीक्षा के संबंध में प्रावधान किया गया है। इसके अलावा धारा 175 के अंतर्गत व्यक्तियों की समन करने की पुलिस अधिकारी की शक्ति के संबंध में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथन में से कौन सा सही नहीं है? तो पहला है, विशिष्ट मामलों में अनेक व्यक्तियों का संयुक्त विचारण किया जा सकता है, तो यह कथन सही है। दूसरा है, एक अभियुक्त अपने सह अभियुक्त के साथ संयुक्त विचारण के अधिकार का दावा कर सकता है, तो यह कथन गलत है क्योंकि यह न्यायालय के ऊपर होता है और कोई अभियुक्त व्यक्ति सह अभियुक्त के साथ विचारण का दावा नहीं कर सकता है। और तीसरा है कि सामान्यतः एक अभियोजक का अधिकार है कि वह निर्णय लें कि किसे अभियोजित करना है, तो यह भी सही है। और चौथा है कि अभियोजक एक व्यक्ति का सह अभियुक्त के रूप में शामिल करने से इनकार कर सकता है तथा उसका अभियोजन साक्षी के रूप में परीक्षण कर सकता है, तो यह भी सही है। तो इस प्रकार से जो है यह दूसरा कथन ही सही नहीं है कि एक जो अभियुक्त है अपने सह अभियुक्त के साथ संयुक्त विचारण का दावा कर सकता है, तो बल्कि वह संयुक्त विचारण का दावा नहीं कर सकता, ये सही होगा। नेक्स्ट, दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा के अंतर्गत लिपिकीय या गणितीय भूल को ठीक करने के सिवाय निर्णय या आदेश का पुनर्विलोकन वर्जित है? तो ऐसा जो प्रावधान है वो धारा तीन सौ बासठ के अंतर्गत किया गया है। इसके अलावा धारा दो सौ इकसठ को देखेंगे तो इसमें जो है संक्षिप्त विचारण में कौन से मजिस्ट्रेट हैं, सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट कि सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट को संक्षिप्त विचारण की शक्ति प्राप्त है, तो यह प्रावधान धारा दो सौ इकसठ के अंतर्गत दिया गया है।
नेक्स्ट, एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में मामले के अंतरण करने की सर्वोच्च न्यायालय की शक्ति का प्रयोग किसके आवेदन पर किया जाता है? तो किसी मामले को एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट को ट्रांसफ़र जो किया जाता है तो यह जो शक्ति है वह सर्वोच्च न्यायालय को प्राप्त है और सर्वोच्च न्यायालय को यह शक्ति जो है धारा 406 के तहत जो है प्राप्त है। तो तो ऐसा जो ट्रांसफ़र होगा वह सर्वोच्च न्यायालय भारत के महान्यायवादी के आवेदन पर या हितबद्ध पक्षकार के आवेदन पर, तो यह दोनों व्यक्ति जो हैं यह आवेदन कर सकते हैं। तो इन दोनों ही आधारों पर जो है सर्वोच्च न्यायालय एक मामले को एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट को ट्रांसफ़र कर सकता है। इसके अलावा जो है धारा 407 जो है ऐसी जो शक्ति है वह हाई कोर्ट को प्राप्त प्रदान करती है और धारा 408 जो है यह ट्रांसफ़र करने की शक्ति यह सत्र न्यायालय को प्रदान करती है। तो हाई कोर्ट क्या करेगा कि एक सेशन कोर्ट से दूसरे सेशन कोर्ट को मामले को ट्रांसफ़र कर सकता है और धारा 408 के तहत जो सेशन कोर्ट है वह किसी मजिस्ट्रेट के न्यायालय से जो है किसी दूसरे मजिस्ट्रेट के न्यायालय के समक्ष जो है मामले को विचारण के लिए ट्रांसफ़र कर सकता है। तो ऐसे जो ट्रांसफ़र होंगे वह जैसे हाई कोर्ट है तो अपने अधिकारिता के अधीन जो न्यायालय आते हैं, जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट या सेशन कोर्ट आते हैं, तो उसी स्थिति में वह मामला ट्रांसफ़र कर सकेगा। इसी प्रकार से जो सेशन कोर्ट है वह केवल अपने अधीनस्थ जो मजिस्ट्रेट के न्यायालय हैं वहीं पर जो है मामले का ट्रांसफ़र कर सकता है, किसी अन्य अधिकारिता के अधीन मामले को नहीं ट्रांसफ़र कर सकता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन अपराध व्यक्तियों के द्वारा समन नहीं किया जा सकता है? तो व्यक्तियों के द्वारा यहाँ पे छूट गया है, समन के बारे में यहाँ प्रावधान किया गया है कि किस अपराध का जो समन है या कौन से मामले हैं जो कि व्यक्तियों के द्वारा समनी नहीं है। तो जो चोट पहुंचाना होता है, जारता होता है और गृह अत्याचार होता है, इन मामलों में समन या समझौता जो है यह व्यक्तियों के माध्यम से किया जा सकता है। लेकिन कूटकृत सिक्के बनाना यह देश के विरुद्ध अपराध है, राज्य के विरुद्ध अपराध है, तो इसका जो समन है केवल राज्य के द्वारा ही किया जा सकता है और व्यक्तियों के द्वारा नहीं किया जा सकता। और कूटकृत सिक्के बनाने के संबंध में जो प्रोविजन है वह भारतीय दंड संहिता अर्थात आईपीसी की धारा 231 और 232 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन आ, सुमेलित नहीं है? तो पहला है पुलिस रिपोर्ट, तो इसके बारे में जो प्रावधान धारा टू are दिया गया है इसकी परिभाषा, तो यह सुमेलित है। दूसरा है संज्ञेय अपराध, तो इसकी परिभाषा टू सी के अंतर्गत दी गई है। जमानती अपराध की परिभाषा जो है यह धारा टू बी के अंतर्गत नहीं दी गई है, बल्कि यह टू ए के अंतर्गत दी गई है और टू बी के अंतर्गत आरोप को परिभाषित किया गया है। तो यह जो है दूसरा विकल्प सुमेलित नहीं है और अन्वेषण या इन्वेस्टिगेशन की जो परिभाषा है धारा टू एच के अंतर्गत दी गई है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा दंड न्यायालय के वर्ग में शामिल हैं? तो कौन से न्यायालय जो है दंड न्यायालय के अंतर्गत आते हैं, इसके बारे में जो प्रावधान हम देखेंगे Crpc की धारा छः के अंतर्गत दिया गया है। और इसके अनुसार जो है उच्च न्यायालय, सत्र न्यायालय, प्रथम वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट, द्वितीय वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट और महानगर मजिस्ट्रेट तथा कार्यपालक मजिस्ट्रेट, ये जो सभी न्यायालय हैं यह दंड न्यायालय के वर्ग के अंतर्गत आते हैं। तो इस प्रकार से एक, दो, तीन और चार ये सभी दंड न्यायालय के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है कथन ए, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 433 सरकार को दंडादेश के लघुकरण की शक्ति प्रदान करती है। तो यह जो कथन है यह सही है, यह सरकार नहीं है, समुचित सरकार है। समुचित सरकार को दंडादेश के लघुकरण की शक्ति प्रदान करती है। तो धारा 433 में लघुकरण की शक्ति है और इस शक्ति का प्रयोग करते हुए सरकार जो है, समुचित सरकार आजीवन कारावास के दंड को 10 वर्ष के कारावास के दंड के रूप में लघुकरण कर सकता है। तो यह कारण गलत है, कथन सही है। कारण इसलिए गलत है क्योंकि आजीवन कारावास की जो सज़ा है उसको 10 वर्ष के रूप में लघुकरण नहीं किया जा सकता, बल्कि उसको 14 वर्ष के रूप में उसको लघुकरण किया जा सकता है। तो इस प्रकार से ये तीसरा विकल्प सही होगा कि एक सही है परंतु आर गलत है। नेक्स्ट, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा दो सौ पैंसठ ए कितने दंड की अवधि पर लागू होती है? तो दो सौ पैंसठ ए के अंतर्गत जो है प्ली बार्गेनिंग के बारे में प्रावधान किया गया है। तो प्ली बार्गेनिंग जो है अभी हमने देखा था पीछे के प्रश्नों में, तो प्ली बार्गेनिंग जो है ऐसे मामले में ही लागू किया जा सकता है, अर्थात इसके लिए आवेदन ऐसे मामले में दिया जा सकता है जहां पर जो अपराध है वह सात वर्ष या उससे कम के दंड से दंडनीय है। और दूसरी बात यह है कि वह अपराध स्त्री के विरुद्ध नहीं होना चाहिए, चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चे के विरुद्ध नहीं होना चाहिए और देश की सामाजिक और आर्थिक स्थिति को प्रभावित करने वाला नहीं होना चाहिए। तो इस प्रकार से यहाँ पर सात वर्ष तक के अपराध के मामले में ही धारा दो सौ पैंसठ ए जो प्ली बार्गेनिंग का जो आवेदन होता है उसके मामले में लागू होता है। नेक्स्ट, ए को सुल्तानपुर में शारीरिक क्षति की गई और वह उन क्षतियों के कारण लखनऊ में जहां उसे इलाज के लिए लाया गया था मर जाता है। तो निम्नलिखित न्यायालयों में से किसमें इस मामले का विचारण करने का क्षेत्राधिकार होगा? तो यह जो मामला है धारा एक सौ उन्यासी अर्थात 179 से संबंधित है और यह जो प्रश्न है इसी धारा का जो दृष्टांत ख है या दृष्टांत बी है उसी पर आधारित है। और धारा एक सौ उन्यासी के अंतर्गत यह प्रावधान है कि जब कोई कार्य किसी की गई बात और किसी निकले हुए परिणाम के कारण अपराध है, तब ऐसे अपराध का जांच या विचारण जो है ऐसे न्यायालय के द्वारा किया जा सकता है जिसकी अधिकारिता के अंतर्गत ऐसा कार्य किया गया है या परिणाम निकला है। तो यहाँ पर कार्य क्या है कि उसको क्षति या चोटकारी पहुंचाई गई है और परिणाम उसका निकलता है लखनऊ में वह उस परिणाम स्वरूप वह मर जाता है। तो सुल्तानपुर में उसको चोट पहुंचाई गई और उसके परिणाम स्वरूप वह लखनऊ में मर जाता है। तो ऐसी स्थिति में उस मामले का जो विचारण है वह सुल्तानपुर में भी किया जा सकता है और लखनऊ में भी किया जा सकता है। नेक्स्ट है, द्वितीय वर्ग का जो मजिस्ट्रेट है वह कौन सा दंड दे सकता है? तो सेकंड क्लास का जो मजिस्ट्रेट है उसकी दंड देने की शक्ति के बारे में प्रावधान धारा उनतीस के अंतर्गत किया गया है। उनतीस में यह बताया गया है कि मजिस्ट्रेट जो होते हैं वो कौन कौन से दंड दे सकते हैं। तो यहाँ सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट पूछा है, तो सेकंड क्लास का जो मजिस्ट्रेट होता है एक वर्ष तक का कारावास और पाँच हज़ार रुपये तक का जुर्माना इन सजाओं को दे सकता है। बाकी सात वर्ष तक का जो कारावास है यह मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट, अपर मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट या महानगर मजिस्ट्रेट जो है इसको दे सकते हैं। और जो फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट होता है वह तीन वर्ष तक का कारावास की सज़ा दे सकता है। नेक्स्ट, सही सुमेलित, तो इसमें लगभग सभी सुमेलित हैं। देखते हैं एक प्रोविजन, धारा एक सौ इकसठ के अंतर्गत पुलिस के द्वारा साक्ष्यों की परीक्षा के संबंध में प्रावधान किया गया है, यह सही है। और दूसरा है बलात्संग के अपराधी की मेडिकल परीक्षा के बारे में जो प्रावधान है वो धारा तिरपन ए के अंतर्गत दिया गया है, यह भी सही है। और बलात्संग के शिकार व्यक्ति की जो परीक्षा है इसकी जो है धारा एक सौ चौंसठ ए के तहत की जाती है, यह भी सही है। और परिवादी की जो परीक्षा है वह धारा दो सौ के तहत की जाती है। तो यहाँ पर जो है चारों विकल्प हैं ये सभी सुमेलित हैं। नेक्स्ट है दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 107 के अंतर्गत एक कार्यपालक मजिस्ट्रेट एक व्यक्ति को कितनी अवधि के लिए परिशांति कायम रखने के लिए बंधपत्र निष्पादित करने का आदेश दे सकता है? तो धारा 107, धारा 108 और धारा 109, यह तीन धाराओं के अंतर्गत जो है जो धारा 106 और 7 में परिशांति कायम रखने के लिए और धारा 8, 9, 10 इनके तहत जो है सदाचार के लिए प्रतिभूत की मांग की जाती है। तो यहाँ पर धारा 107, 8, 9 इनके अंतर्गत अगर आप देखेंगे, कभी पूछा जाता है तो इनके अंतर्गत जो बंधपत्र निष्पादित किया जाता है वह एक वर्ष तक के लिए। बाकी धारा 106 और 110 के अंतर्गत जो है वह तीन वर्ष के लिए बंधपत्र निष्पादित किया जाता है। तो यहाँ धारा 107 के अंतर्गत पूछा है तो धारा 107 के अंतर्गत एक वर्ष तक के लिए जो है परिशांति कायम रखने के लिए बंधपत्र निष्पादित करने का आदेश दिया जाता है। नेक्स्ट है दंड प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत आजीवन कारावास के दंडादेश का लघुकरण कौन कर सकता है? तो लघुकरण जो है धारा 433 के तहत समुचित सरकार के द्वारा किया जा सकता है और समुचित सरकार जो है वह अभियुक्त व्यक्ति की अनुमति या सहमति के बिना ऐसा कर सकती है। इसके अलावा एक आता है धारा 432 के अंतर्गत समुचित सरकार जो है दंडादेश का निलंबन कर सकती है या परिहार कर सकती है। तो ये दोनों बातें ध्यान रखनी है कि धारा 433 के तहत समुचित सरकार के द्वारा लघुकरण किया जाता है और 432 के तहत उस दंडादेश दंड का निलंबन या परिहार किया जाता है।
नेक्स्ट है, संज्ञेय अपराध में पुलिस अधिकारी कौन सा कार्य कर सकता है? तो अभियुक्त को वारंट के बिना गिरफ्तार कर सकता है। तो यह जो कथन है वह सही है और इसके बारे में जो प्रावधान है वह धारा इकतालीस के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस केस में यह विनिश्चित किया गया कि अभियुक्त जो है वह केस डायरी का उपयोग नहीं कर सकता है और अभियुक्त या उसके अधिवक्ता न तो केस डायरी को मंगवा सकते हैं और न ही उसके अवलोकन का दावा कर सकते हैं। तो ऐसा जो निर्णय है यह पूछा गया है कि किस केस में दिया गया था। तो यह मधुलिमय बनाम भारत संघ का केस है। इसी में यह निर्णय दिया गया था कि अभियुक्त या उसके अधिवक्ता न तो केस डायरी को मंगवा सकते हैं और न ही उसके अवलोकन का दावा कर सकते हैं। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा में वादों और अपीलों को अंतरित करने की सत्र न्यायाधीश की शक्ति के बारे में प्रावधान किया गया है। तो अभी हमने देखा था कि मामलों को ट्रांसफ़र करने का जो शक्ति है वह धारा 406 के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय को है, धारा 407 के अंतर्गत हाई कोर्ट को है और धारा 408 के अंतर्गत यह सत्र न्यायालय को है। तो यहाँ पर सत्र न्यायालय को पूछा गया है, तो यह धारा जो है 408 के अंतर्गत उसको ऐसी शक्ति प्राप्त है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसमें पहला है कि अवैध गिरफ्तारी विचारण को दोषी नहीं, दूषित नहीं करती है, तो यह कथन सही है। दूसरा है कि एक संस्वीकृति अवैध गिरफ्तारी से अविधिमान्य नहीं हो जाती है, तो यह भी सही है। तीसरा है कि केवल एक व्यक्ति को पुलिस थाने में रखना या उसके गमनागमन अर्थात आगमन या आना जाना को प्रतिबंधित कर देना या पुलिस थाने की सीमा के भीतर ही प्रतिबंधित कर देना गिरफ्तारी की कोर्ट में आता है, तो यह भी सही है। और चौथा है कि गिरफ्तारी हथकड़ी लगाकर करना आवश्यक नहीं है, यह मात्र मौखिक उद्घोषणा के द्वारा भी की जा सकती है। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो चार कथन है ये सभी कथन एक दो और तीन चार ये सभी कथन सही हैं। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा सतहत्तर के अंतर्गत गिरफ्तारी का वारंट निष्पादित किया जा सकता है। तो गिरफ्तारी का जो वारंट है वो भारत के किसी भी स्थान में जो है वह निष्पादित किया जा सकता है। नेक्स्ट है, समन मामले का अर्थ है अपराध से संबंधित ऐसा मामला जो कि दंडनीय है। तो जो समन मामला होता है वह दो वर्ष या उससे कम के कारावास से दंडनीय जो मामला होता है, अर्थात दो वर्ष से अनधिक की अवधि के कारावास से दंडनीय जो अपराध होता है वह समन मामला कहलाता है। और दो वर्ष से अधिक के दंड से दंडनीय जो मामला होता है वह वारंट मामला कहा जाता है। और समन मामला की जो परिभाषा दी गई है वह धारा टू उपधारा डब्ल्यू के अंतर्गत दी गई है।
नेक्स्ट है, किस वाद में यह निर्धारित हुआ है कि अभियुक्त के विरुद्ध आरोप विरचित करने या संज्ञान में लेने के समय अभियुक्त को कोई दस्तावेज प्रस्तुत करने का अधिकार नहीं है? तो यह जो निर्णय है यह किस केस में दिया गया था? ऐसा निर्णय उड़ीसा राज्य बनाम देवेंद्र नाथ पाढ़ी के केस में दिया गया था। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की किन धाराओं में सत्र न्यायालय के समक्ष विचारण की प्रक्रिया का प्रावधान किया गया है? तो यह ऐसा एक प्रश्न है, यह बहुत बार पूछा गया है। अभी हमने इसके पहले Crpc के जो तीन वीडियो पब्लिक किए हैं, आप उनमें देखेंगे तो वहाँ भी बहुत जगह पे यह प्रश्न आया है और इसे आपको ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। कई बार सत्र न्यायालय के समक्ष, कई बार संक्षिप्त विचारण, समन विचारण ये पूछ लेता है कि किन से किन धाराओं के बीच में है। इसको हमने बार बार इसलिए शामिल किया है ताकि ये सब जो है इजी प्रश्न होते हैं, ये किसी से अमूमन गलत नहीं होते हैं, तो इसे याद होना चाहिए। तो धारा 260 से लेके 265 के अंतर्गत जो है संक्षिप्त विचारण के बारे में प्रावधान किया गया है और 238 से लेके 250 में यह वारंट विचारण के बारे में प्रावधान किया गया है कि वारंट विचारण की जो प्रक्रिया है वह कैसी होगी, वो प्रक्रिया को बताया गया है। दो सौ इक्यावन से दो सौ उनसठ के अंतर्गत समन विचारण की प्रक्रिया बताई गई है और 225 से दो सौ सैंतीस में सत्र न्यायालय के समक्ष जो विचार की प्रक्रिया है उसे बताया गया है। नेक्स्ट है, अन्वेषण के अंतर्गत पुलिस अधिकारी के द्वारा की जाने वाली सब कार्यवाहियाँ किस प्रकार की होती हैं? तो इन्वेस्टिगेशन जो है यह एक न्यायिक कार्यवाही नहीं होती है, यह जो है पुलिस अधिकारी के द्वारा की जाती है और न्यायिक कार्यवाही जो है अन्वेषण नहीं है बल्कि जांच और विचारण को न्यायिक कार्यवाही कहा जाता है। तो जो अन्वेषण होता है वह साक्ष्य एकत्र करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है, यदि परिवादी मामले की सुनवाई के दिन अनुपस्थित है तो मजिस्ट्रेट जो है स्वविवेक से कुछ विशेष परिस्थितियों में अभियुक्त को उन्मोचित कर सकता है। तो यहाँ पूछा गया है कि किन मामलों में अभियुक्त को उन्मोचित नहीं किया जा सक नहीं किया जा सकता है। ये उन उचित लिख गया है, उन्मोचित है। तो जबकि आरोप विरचित कर दिया गया हो, इसके बारे में अगर प्रावधान देखेंगे दो जगह पे दिया गया है, एक तो दो सौ उनचास के अंतर्गत, दूसरा दो सौ छप्पन के अंतर्गत। तो दो सौ उनचास को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे मजिस्ट्रेट के द्वारा किया जा रहा है। तो दो सौ उनचास में यह बताया गया है कि जबकि कार्यवाही परिवाद पर संस्थित की जाती है और मामले के लिए जो नियत की गई है, सुनवाई के लिए नियत कोई डेट रखी गई है, उस डेट पर जो परिवादी है वह अनुपस्थित हो जाता है, अर्थात हाजिर नहीं होता है, और अपराध किस प्रकार का है, समनीय है, अर्थात वो जो कंपाउंडेबल है उसका विधिपूर्वक समन किया जाता है। और दूसरी बात है कि वह मामला जो है असंज्ञेय है।
तो पहली बात कि वह जो अपराध है समनीय होना चाहिए, दूसरी बात है कि वह अपराध असंज्ञेय हो। तो इन दो परिस्थितियों में जो, और तीसरी बात एक है कि आरोप जो है विरचित न किया गया हो। तो जब आरोप विरचित कर दिया गया है तो वहाँ पर समन जो है उसका उन्मोचन नहीं किया जा सकता है। लेकिन जब आरोप विरचित नहीं किया गया है, ऐसी स्थिति में उस मामले में जो है, जो मजिस्ट्रेट है वह विवेकानुसार जो है अभियुक्त व्यक्ति को उन्मोचित कर देगा। तो इस प्रकार से अगर देखेंगे तो तीन शर्तें होनी चाहिए दो सौ उनचास के अंतर्गत। मामला समनीय हो, अर्थात वह विधिपूर्वक उसका समन किया जा सकता हो। दूसरा कि मामला असंज्ञेय हो, और तीसरा उसमें आरोप विरचित न किया गया हो। अगर तीन बातें शामिल होती हैं तब तीन इसके बाद जो मजिस्ट्रेट है वह अपने विवेकानुसार जो है अभियुक्त व्यक्ति को उन्मोचित कर देगा। ये तो हुई धारा दो सौ उनचास। अब धारा दो सौ छप्पन को देखेंगे तो इसके अंतर्गत जो है समन मामला है और समन मामले का विचारण हो रहा है और वहाँ पर परिवादी हाजिर नहीं होता है या उसकी मृत्यु हो जाती है, तो ऐसी स्थिति में जो अब मजिस्ट्रेट है वह अभियुक्त व्यक्ति को दोषमुक्त कर देगा। तो इस प्रकार से ये एक प्रश्न अलग से यह भी बनाया जा सकता है कि वारंट मामले में जो है उन्मोचित कर देगा अगर हाजिर नहीं हुआ तो, और दो सौ छप्पन के तहत समन मामले में क्या कर देगा, दोषमुक्त कर दिया जाता है। जब नेक्स्ट है, एक गिरफ्तारी का वारंट तथा दंड प्रक्रिया संहिता की धारा बयासी के अधीन फरार व्यक्ति के लिए उद्घोषणा एक साथ जारी की गई और बाद में धारा तिरासी के अधीन कुर्की का भी एक आदेश निर्गत कर दिया जाता है। तो इन आदेशों की वैधानिकता क्या होगी? तो यहाँ पर जो है वारंट जारी किया गया, उसके तुरंत बाद या उसके साथ ही उद्घोषणा भी जारी कर दी गई। उद्घोषणा जारी करने के बाद तुरंत जो है कुर्की कर दी का आदेश भी दे दिया गया। तो ऐसी स्थिति में जो वैधानिकता अगर आप चेक करेंगे तो जो वारंट होता है, नियम यह है कि वारंट अगर जारी नहीं हो का निष्पादन अगर नहीं हो पाता है, अगर निष्पादन नहीं होता है तब जो है उद्घोषणा जारी की जाती है और उद्घोषणा और कुर्की को जो है एक साथ जारी किया जा सकता है जबकि वो विशेष परिस्थितियां हों, अर्थात जो अभियुक्त फरार होने वाला हो या अपनी संपत्ति को हटा रहा है, ये सब बातें। तो यहाँ पर जो है धारा बयासी के अधीन आदेश जो है अवैधानिक है, क्योंकि वारंट और उद्घोषणा एक साथ जारी नहीं किया जा सकता है। तो केवल वारंट जारी किया गया, उसके बाद जो है अगर वह अभियुक्त वहाँ पर नहीं प्राप्त हो सकता है या वारंट का निष्पादन नहीं किया जा सकता है, तभी जो है उद्घोषणा जारी की जाएगी। तो यहाँ पर वारंट के साथ उद्घोषणा जारी कर दी गई बयासी के तहत, तो इसलिए जो बयासी के अधीन आदेश है वह अवैधानिक हो गया। जब बयासी के अधीन जो आदेश है वह अवैधानिक और अनुचित है तो उसके बाद जो है कुर्की भी दूषित हो जाएगी। तो इस प्रकार से यह जो तीसरा विकल्प है यही सही होगा कि उद्घोषणा का जो आदेश है वह अवैध है और उसके अवैध होने के कारण जो कुर्की है वह भी अवैध हो जाएगी।
नेक्स्ट है, एक ब्रिटिश नागरिक ने भारत में पंजीकृत विमान पर अपराध किया है और अपराधी के विरुद्ध दंड प्रक्रिया संहिता के किस उपबंध के अंतर्गत जो है कार्रवाई की जा सकती है। तो जब एक ब्रिटिश व्यक्ति भारत में पंजीकृत विमान पर अपराध करता है तो वहाँ पर उसके ऊपर जो कार्यवाही है धारा 188 के तहत की जाएगी। और धारा 183 को अगर आप देखेंगे तो इसमें है यात्रा या जल यात्रा में अगर कोई अपराध किया जाता है तो उसमें जो है विचारण के बारे में स्थान का निर्धारण किया जाता है। धारा 182 के अंतर्गत पत्र आदि के माध्यम से अगर कोई अपराध किया जाता है तो वहाँ पर जो विचारण का स्थान कौन सा होगा इसका निर्धारण किया जाता है। और धारा 186 की स्थिति में जबकि जो कोर्ट है किस अपराध में जो है आ, कौन सा न्यायालय जो है किसी मामले का विचारण करेगा, यह मामला संदिग्ध है, तो वहाँ पर ऐसे संदेह की स्थिति में उस मामले का निर्धारण जो है कौन करता है, हाई कोर्ट करता है। तो हाई कोर्ट कैसे करता है कि अगर जो दो कोर्ट हैं ये दोनों जो है इसी हाई कोर्ट के अधीन हुए हैं और यहाँ पर यह प्रश्न है कि किसमें जो है अपराध का विचारण होना चाहिए, तो ऐसी स्थिति में यह जो हाई कोर्ट है यह निश्चित करेगा कि किस कोर्ट में मामले का विचारण होना चाहिए। लेकिन जब दो कोर्ट हैं और दो हाई कोर्ट अलग-अलग हैं और यहाँ पर प्रश्न है कि किस आ, मामले में जो है कौन सा न्यायालय मामले का विचारण करेगा, तो ऐसी स्थिति में ये दोनों जो लोअर कोर्ट हैं या अलग-अलग हाई कोर्ट के अधीन हैं, तो वहाँ पर वह हाई कोर्ट जो है निर्धारित करेगा जिसके अधीन जो मामला सबसे पहले संस्थित किया गया था। तो यहाँ पर हम इस मामले को देखते हैं, इस क्वेश्चन को। तो इसमें पूछा है कि एक ब्रिटिश नागरिक ने भारत में पंजीकृत विमान पर अपराध किया है तो अपराधी के विरुद्ध दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 188 के अधीन जो है कार्यवाही की जाएगी। अब हम आते हैं भारतीय दंड संहिता की अर्थात आईपीसी की धारा 4 के अंतर्गत। तो आईपीसी की धारा 4 को अगर आप देखेंगे तो उसमें यह बताया गया है कि आईपीसी का जो विस्तार है वो भारत से बाहर भी रहता है, जबकि जो अपराध है वो भारतीय के द्वारा किए गए हों, पहली बात। दूसरी बात है कि भारत में पंजीकृत किसी पोत पर कोई अपराध किया जाता है। और तीसरी बात है कि भारत में स्थित कंप्यूटर को लक्षित करते हुए अर्थात कंप्यूटर को निशाना निशाना बनाते हुए अगर कोई जो अपराध किया जाता है तो ऐसी स्थिति में भी जो भारतीय दंड संहिता के प्रावधान लागू होंगे। और Crpc में जो है उसी के तहत जो आईपीसी के अधीन अपराध किए जाते हैं उन्हीं का विचारण Crpc के तहत किया जाता है। नेक्स्ट है गलत उत्तर बताइए। तो कथन यह है कि दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 125 के अधीन एक आदेश पारित किया जा सकता है। तो एक आदेश पारित किया जा सकता है कब? जबकि एक व्यक्ति भरण पोषण करने से उपेक्षा या इनकार कर सकता है, कर इनकार करता है। तो जो है 125 के अधीन भरण पोषण पोषण आदेश यहाँ पूछा गया है कि कब पारित नहीं किया जाएगा। तो इसमें है कि एक पत्नी चाहे वह पारस्परिक सहमति से ही अलग रह रही हो तो वह जो है 125 के तहत उसको भरण पोषण के लिए आदेश नहीं जारी किया जाएगा। तो यही जो कथन है यह सही है नहीं है, क्योंकि जब पत्नी पारस्परिक सहमति से रह रही हो या अपर्याप्त कारण से अलग रह रही हो या जारता की स्थिति में रह रही हो तो ऐसी स्थिति में वह धारा 125 के तहत भरण पोषण के लिए वाद दायर नहीं कर सकती है। और इसमें जो है पॉजिटिव उसमें आंसर पूछा गया है और यहाँ यह पूछा गया है कि कौन सा उत्तर गलत है, तो यही जो पहला वाला है यही सही नहीं है। इसके अलावा अपने धर्मज या अधर्मज अवयस्क संतान के भरण पोषण के लिए जो है वाद दायर किया जा सकता है। धर्मज या अधर्मज संतान जो किसी शारीरिक या मानसिक असामान्यता के कारण भरण पोषण करने में असमर्थ है तो वह भी जो है अपने पिता से जो है भरण पोषण पाने के लिए दावा कर सकता है। नेक्स्ट है उन्मोचन का आदेश। तो यहाँ पे पूछा गया है कि उन्मोचन का आदेश क्या है या किस प्रकार का है। तो उन्मोचन का जो आदेश होता है वह निर्णय नहीं होता है। तो उन्मोचन का तात्पर्य है कि जब कोई मामला संस्थित किया गया और विचारण के लिए जो है कोर्ट के समक्ष पेश किया गया और ऐसी स्थिति में जब जो अभियुक्त है वह न्यायालय के समक्ष हाजिर होता है या लाया जाता है और न्यायालय को ऐसा प्रतीत होता है कि अभियुक्त के विरुद्ध प्रथम दृष्टया कोई मामला साबित नहीं होता है, तो ऐसी स्थिति में जो मजिस्ट्रेट है या सेशन कोर्ट है वह अभियुक्त को उन्मोचित कर देता है। तो इस प्रकार से उन्मोचन जो है यह एक कोई निर्णय नहीं होता है। और उन्मोचन के संबंध में अगर प्रावधान देखेंगे तो धारा 227 के अंतर्गत यह कोर्ट ऑफ सेशन जो है मामले को में जो है उन्मोचित कर देता है और धारा दो सौ उनतालीस में और 245 के तहत जो है मजिस्ट्रेट जो है उन्मोचित करता है। तो यह तीन धाराएं उन्मोचन से संबंधित है, 227, 239 और 245। नेक्स्ट है दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 50 यह उपबंध करता है कि बिना वारंट गिरफ्तार व्यक्ति को गिरफ्तारी के आधार और यदि गिरफ्तारी जो है जमानती अपराध के लिए हुई हो तो उसके जमानत के अधिकार संसूचित किए जाएंगे। इस धारा के उपबंधों का अगर पालन नहीं किया जाता है तो उसका क्या प्रभाव होगा। तो यदि धारा 50 का जो पालन नहीं किया जाता है, अर्थात जो है गिरफ्तारी के आधार को या गिरफ्तारी के बाद जो उसको उपचार प्राप्त हैं उसको नहीं बताया जाता है या दो धारा 50 का पालन नहीं किया जाता है, तो ऐसी स्थिति में जो संबंधित व्यक्ति है उसकी जो गिरफ्तारी या निरोध है वह अवैध हो जाएगा। और दूसरी बात यह हो जाए कि, कि जो गिरफ्तार व्यक्ति है वह अपनी रिहाई के लिए या अपनी जमानत के लिए बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट के लिए भी आवेदन हाई कोर्ट में डायरेक्ट कर सकता है। तो इस प्रकार से जो धारा 50 का पालन नहीं किया जाएगा तो उसका यही प्रभाव होगा। नेक्स्ट है दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 24 ए में लोक अभियोजक शब्दों के पश्चात कौन से शब्द अंतःस्थापित किए गए हैं। तो लोक अभियोजक के अंतर्गत एक या अधिक अतिरिक्त लोक अभियोजक आते हैं, यही शब्द जो है धारा 24 एक के अंतर्गत शामिल किया गया है।
नेक्स्ट है, समनीय अपराध किस धारा के अंतर्गत या कहाँ पर समनीय अपराध के बारे में प्रावधान किया गया है? तो कौन से अपराध समनीय होंगे इसकी जो सूची दी गई है धारा 320 के अंतर्गत दी गई है कि कौन से अपराध समनीय होंगे। इसके अलावा अगर आप प्रथम अनुसूची देखेंगे तो प्रथम अनुसूची में अपराधों का वर्गीकरण किया गया है, उसमें यह बताया गया है कि कौन से अपराध जमानती हैं, कौन से अपराध जमानती नहीं हैं। और जो दूसरी अनुसूची है, चूँकि Crpc में दो अनुसूचियां दी गई हैं, प्रथम अनुसूची और द्वितीय अनुसूची, तो प्रथम अनुसूची में जमानती के बारे में बताया गया है और द्वितीय अनुसूची में प्रारूप बताया गया है। प्रारूप किस चीज़ का? वारंट का, गिरफ्तारी का और समन का, किसी आदेश का निष्पादन होगा है तो वो किस प्रकार से जो है उसका क्या प्रारूप होगा, तो ये सारे प्रारूप जो है दूसरी अनुसूची के अंतर्गत बताए गए हैं। और इसी प्रकार से धारा 321 को देखेंगे तो इसमें अभियोजन वापस लिए जाने के संबंध में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है, किसी व्यक्ति को जमानत पर छोड़ते समय मजिस्ट्रेट के द्वारा आरोपित किसी शर्त को, तो इसको जो है कौन क्या कर सकता है? जमानत पर छोड़ते समय आरोपित शर्त को जो है, अगर कोई शर्त है तो उसे सेशन कोर्ट या हाई कोर्ट तो उसको क्या कर सकता है, उपांतरित कर सकता है, या कोई अन्य जो शर्तें हैं उसको लागू कर सकता है, या कोई शर्त पहले से लगी है तो उसको अपास्त कर सकता है। तो यह सब जो कार्य है वह सेशन कोर्ट और हाई कोर्ट कर सकते हैं। और किस धारा के तहत? धारा जो है चार सौ उनतालीस के तहत। नेक्स्ट, बलात्कार के अपराध के अन्वेषण के दौरान जो है पीड़िता की चिकित्सकीय जांच कराई जा सकती है। तो जो इसकी चिकित्सकीय जांच या जो मेडिकल कराया जाता है तो वह पीड़िता स्त्री की सहमति से, अगर उस सहमति देने में सक्षम नहीं है तो ऐसी स्थिति में उसकी ओर से सहमति देने के लिए सहम, जो सक्षम व्यक्ति हैं उनकी सहमति से उसकी मेडिकल जो जांच कराई जाती है। और रेप पीड़िता या बलात्संग या यौन अपराध की जो पीड़िता है उसकी जो मेडिकल एग्जामिनेशन है उसके बारे में जो प्रावधान है वह धारा एक सौ चौंसठ ए के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की मुख्य विशेषता क्या है? तो Crpc की जो मुख्य विशेषता है वह है न्यायपालिका को कार्यपालिका से पृथक करना। नेक्स्ट, गैर जमानती अपराध के मामलों में जमानत के प्रावधानों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो पहला है, यदि संबंधित न्यायालय इस निष्कर्ष पर पहुंचता है कि अभियोजक अभियुक्त के विरुद्ध प्रथम दृष्टया मामला स्थापित करने में असफल रहा है तो वहां जमानत दी जा सकती है। तो यह जो कथन है बिल्कुल सही है। और गैर जमानती अपराध के मामले में जमानत से संबंधित यहाँ पूछा गया है तो इसके बारे में प्रावधान जो है धारा चार सौ सैंतीस के अंतर्गत दिया गया है।
और पहला कथन सही है। दूसरा है कि यदि न्यायालय इस बात से संतुष्ट है कि प्रथम दृष्टया मामले के तथ्यों एवं परिस्थितियों को दृष्टिगत करते हुए ऐसे व्यक्ति को जमानत पर मुक्त करने की आवश्यकता है तो वहाँ भी जमानत दी जा सकती है। तो यह जो कथन है दूसरा, यह भी सही है। तीसरा है कि ऐसे अभियुक्त को जमानत पर नहीं छोड़ा जा सकता जिसकी आवश्यकता अन्वेषण में साक्ष्यों को पहचानने के लिए हो सकती है। तो यह जो तीसरा कथन है यह सही नहीं है, क्योंकि इसके बारे में जो प्रावधान है धारा चार सौ सैंतीस के परंतु तीन के अंतर्गत दिया गया है। और इसमें यह बताया गया है कि केवल यह बात कि अभियुक्त की आवश्यकता अन्वेषण में साक्ष्यों के द्वारा पहचानने के लिए हो सकती है, जमानत मंजूर करने से इनकार करने के लिए कोई पर्याप्त आधार नहीं होगा। तो यही जो प्रावधान है धारा चार सौ सैंतीस के तीसरे परंतु के अंतर्गत दिया गया है। तो यहाँ पूछा गया है कि कौन से कथन सही नहीं है, तो यही जो तीसरा कथन है यही सही नहीं है। इसके अलावा चौथा कथन है कि यदि अपराध जो है मृत्युदंड, आजीवन कारावास या सात वर्ष या अधिक के कारावास से दंडनीय है तो कोई भी व्यक्ति लोक अभियोजक को सुनवाई के अवसर दिए बिना जमानत पर नहीं छोड़ा जा सकता है। तो यह भी कथन सही है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता के किस धारा के अधीन आभ्यासिक अपराधियों से सदाचार के लिए प्रतिभूत के बारे में प्रावधान किया गया है? तो हैबिचुअल अफेंडर जो हैं, जिन्हें आभ्यासिक अपराधी कहा जाता है, उनसे प्रतिभूत की मांग जो है धारा एक सौ दस के तहत की जाती है। इसके बारे में प्रावधान धारा एक सौ दस के अंतर्गत किया गया है। इसके अलावा धारा एक सौ नौ के अंतर्गत जो है यह संदिग्ध व्यक्तियों संदिग्ध व्यक्तियों से सदाचार के लिए प्रतिभूत की मांग की जाती है। और एक बात ध्यान रखने योग्य है कि धारा एक सौ दस के अधीन जो हैबिचुअल अफेंडर हैं, जो सदा जो है आभ्यासिक अपराधी हैं, उनसे तीन वर्ष की अवधि के लिए जो है सदाचार के लिए प्रतिभूत की मांग की जाती है। अब धारा एक सौ दस में जो है तीन वर्ष की जो यह सदाचार की मांग की जाती है, यह प्रतिभूओं सहित होगी। यह ध्यान रखने वाली बात है, प्रतिभूओं सहित। और तीन वर्ष के लिए जो प्रति जो है सदाचार या परिशांति की मांग की जाती है, तो एक सौ छह को देखेंगे तो इसमें दोष सिद्धि पर परिशांति के लिए मांग की जाती है, लेकिन यहाँ भी तीन वर्ष की अवधि है, तीन वर्ष, और लेकिन यहाँ प्रतिभूओं सहित या रहित है। और एक सौ दस के अंतर्गत तीन वर्ष है, लेकिन यहाँ प्रतिभूओं सहित है। ये बात ध्यान रखने योग्य है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ चौंसठ के अधीन संस्वीकृति अभिलिखित करते समय निम्नलिखित में से कौन सा मजिस्ट्रेट का कर्तव्य नहीं है?
तो धारा एक सौ चौंसठ के तहत जो मजिस्ट्रेट है वह संस्वीकृति अभिलिखित करते हैं इन्वेस्टिगेशन के दौरान। तो इनका जो कुछ कर्तव्य होता है तो वह कर्तव्य है कि संस्वीकृति करने वाले व्यक्ति को यह स्पष्ट करने का उनका कर्तव्य है कि वह व्यक्ति संस्वीकृति करने के लिए बाध्य नहीं है। तो पहला तो सही है। दूसरा है कि वह उनको चेतावनी देने का कर्तव्य है कि यदि वह संस्वीकृति करता है तो उस संस्वीकृति को उसके विरुद्ध साक्ष्य में प्रयोग किया जा सकता है, तो यह भी सही है। तीसरा है संस्वीकृति करने वाले कथन को प्रश्नों एवं उत्तरों के प्रारूप में अवलिखित करने का कर्तव्य, तो ऐसा कोई कर्तव्य जो है एक सौ चौंसठ के अंतर्गत नहीं बताया गया है। और चौथा है कि इससे संतुष्ट होने का कर्तव्य तथा यह विश्वास करने का कारण कि संस्वीकृति जो है वह स्वैच्छिक है। तो एक सौ चौंसठ के अंतर्गत यह एक, दो और जो चार है ये बातें फुलफिल होनी चाहिए, लेकिन जो कथन है वह प्रश्नों और उत्तरों के रूप में लिखा जाएगा, इसके संबंध में कोई प्रावधान वहाँ नहीं किया गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा केस है जो कि अग्रिम जमानत से संबंधित है? तो अग्रिम जमानत से संबंधित केस है दिनेश डालमिया बनाम सीबीआई का, यह अग्रिम जमानत से संबंधित है और अग्रिम जमानत के बारे में जो प्रावधान है वो धारा चार सौ अड़तीस के अंतर्गत दिया गया है। संहिता के किस उपबंध के अधीन एक न्यायालय समन मामले को वारंट मामले में परिवर्तित कर सकता है? तो समन मामले को वारंट मामले में परिवर्तन करने के संबंध में जो प्रावधान है वह धारा दो सौ उनसठ के अंतर्गत दिया गया है। और इसमें यह बताया गया है कि जब किसी ऐसे अपराध के मामले में जो कि समन मामला है और उसमें छः महीने से अधिक के कारावास का दंड का प्रावधान है, तो ऐसी स्थिति में जब मजिस्ट्रेट न्याय हित में आवश्यक समझता है तो वहाँ पर वह उस समन मामले के विचारण की जो प्रक्रिया है उसमें वारंट मामले की विचारण की प्रक्रिया को अपना सकता है। तो इस प्रकार से यह जो प्रावधान है यह धारा दो सौ उनसठ के अंतर्गत दिया गया है। और दो सौ साठ को अगर देखेंगे तो ये इसमें संक्षिप्त विचारण के बारे में प्रावधान किया गया है कि संक्षिप्त विचारण की जो प्रक्रिया होगी वह क्या होगी, तो यह धारा दो सौ साठ से लेके दो सौ पैंसठ तक में बताई गई है। इसके अलावा धारा दो सौ अट्ठावन को देखेंगे तो इसमें है कि कुछ मामलों में कार्यवाही को रोक देने की शक्ति है। नेक्स्ट है कथन ए, पत्नी शब्द के अंतर्गत तलाकशुदा पत्नी भी आती है, तो यह कथन सही है। कारण घरेलू संबंध का तात्पर्य वैवाहिक प्रकृति से है, तो कारण गलत है क्योंकि कारण जो ये बताया गया है कि घरेलू संबंध का तात्पर्य वैवाहिक प्रकृति से है, तो यह गलत इसलिए है क्योंकि घरेलू संबंध के अंतर्गत केवल वैवाहिक प्रकृति जो है संबंध नहीं आते हैं, बल्कि इसमें रक्त संबंध भी आते हैं। तो इस प्रकार से ए सही है परंतु आर गलत है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा कथन समन मामलों के विचारण में सही है? तो समन मामलों के विचारण में जो है आरोप विरचित करना आवश्यक है, तो यह कथन गलत है क्योंकि समन मामले में आरोप विरचित करना आवश्यक नहीं होता है, उसमें केवल जो है आरोप का सारांश बताया जाता है। तो यह जो कथन इस प्रकार से गलत है। दूसरा है कि छोटे मामलों में न्यायालय अभियुक्त अभियुक्त को उसकी अनुपस्थिति में ही दोष दोष सिद्ध कर सकता है, तो यह कथन सही है। इसके संदर्भ में जो प्रावधान है धारा दो सौ तिरपन के अंतर्गत दिया गया है।
और तीसरा है, परिवाद वापस लेने पर न्यायालय अभियुक्त को छोड़ देगा। तो यह जो कथन है यह सही नहीं है, क्योंकि धारा दो सौ सत्तावन के अनुसार जबकि परिवाद वापस लिया जाता है तो वहाँ पर न्यायालय अभियुक्त को जो है दोषमुक्त कर देता है। तो इस प्रकार से तीसरा जो कथन है यह भी सही नहीं है। चौथा है कि न्यायालय समन मामले को वारंट मामले में बदल सकता है, तो यह कथन सही है और इसके बारे में प्रावधान धारा दो सौ उनसठ के अंतर्गत दिया गया है। तो इस प्रकार से तो इस प्रकार से यहाँ पर दो और चार अर्थात इसमें जो दूसरा विकल्प है यही सही है, दूसरा और चौथा। नेक्स्ट है, निम्न में से दंड प्रक्रिया संहिता की कौन सी धारा के द्वारा अभियुक्त को विधिक सहायता प्रदान की जाती है? तो अभियुक्त व्यक्ति को विधिक सहायता जो है प्रदान की जाती है धारा 304 के तहत। अब 304 को देखेंगे तो इसमें यह प्रावधान है कि जब सेशन कोर्ट के समक्ष किसी विचारण में अभियुक्त का प्रतिनिधित्व किसी अधिवक्ता या प्लीडर के द्वारा नहीं किया जाता है और न्यायालय को यह ऐसा प्रतीत होता है कि अभियुक्त के पास प्लीडर नियुक्त करने के लिए पर्याप्त साधन नहीं है, तो ऐसी स्थिति में वह राज्य के व्यय पर अभियुक्त को विधिक सहायता प्रदान करता है। तो यह जो प्रावधान है धारा 304 के अंतर्गत किया गया है। और इसके अलावा अगर देखेंगे तो धारा 306 के अंतर्गत 306 में जो है जो प्रावधान किया गया है तो वह है सह अपराधी को सह अपराधी को क्षमादान के बारे में प्रावधान किया गया है। और धारा 308 को देखेंगे तो इसमें जो है वही प्रावधान है कि जबकि 306 के तहत क्षमादान किया जाता है और जो अभियुक्त व्यक्ति है वह क्षमादान जो है कुछ बातों को छिपा करके प्राप्त करता है या जिस शर्त पर क्षमादान दिया जाता है उस शर्त का पालन नहीं किया जा करता है वह अभियुक्त, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि उस व्यक्ति को पुनः गिरफ्तार कर लिया जाएगा और उसका जो है उस ही अपराध के लिए फिर से विचारण किया जाएगा। तो यह प्रावधान जो है धारा 308 के अंतर्गत है। और धारा 302 को देखेंगे तो इसमें है कि अभियोजन का संचालन करने की अनुज्ञा, तो अनुज्ञा किसको दी जाएगी, तो उसमें जो है किसी पुलिस अधिकारी को भी ऐसी अनुज्ञा दी जा सकती है, लेकिन उसमें शर्त यह है कि वह निरीक्षक की पंक्ति से नीचे का नहीं होना चाहिए। दूसरी बात कि उसने जो है उसके इन्वेस्टिगेशन में उसने भाग न लिया हो, तो यही जो है धारा 302 के अंतर्गत बताया गया है। नेक्स्ट है, एक न्यायिक मजिस्ट्रेट अभियुक्त को पुलिस अभिरक्षा में निरोध प्राधिकृत कर सकता है। तो अधिकतम कितने दिनों के लिए अधिक जो है उसे निरोध प्राधिकृत कर सकता है? तो एक बार में अगर ये प्रश्न है तो इसमें एक बार में पंद्रह दिन के लिए अधिकतम उसे प्राधिकृत कर सकता है। लेकिन अगर दूसरा उत्तर इसका ये भी हो सकता है कि अधिकतम उसे नब्बे दिन के लिए भी उसे प्राधिकृत कर सकता है। लेकिन अगर एक बार में अगर पूछा जाता है तो अधिकतम पंद्रह दिन के लिए, और यह पंद्रह दिन कर करके यह से अधिकतम नब्बे दिनों के लिए, जबकि वो जो अपराध है वह मृत्युदंड आजीवन कारावास से दंडनीय हो।
नेक्स्ट है, एक संक्षिप्त विचारण में कौन सा दंड दिया जा सकता है? तो संक्षिप्त विचारण के बारे में जो प्रावधान है वह Crpc की धारा 260 से लेके 265 तक में दिया गया है। और संक्षिप्त विचारण जब होता है तो उसके वहाँ पे धारा दो सौ बासठ के अंतर्गत यह बताया गया है कि किसी संक्षिप्त विचारण में अधिकतम तीन माह तक के कारावास का दंड दिया जा सकता है। और यह इसी में यह भी बताया गया है तीन सौ बासठ के अंतर्गत ही कि जो संक्षिप्त विचारण की प्रक्रिया होगी वह वही प्रक्रिया होगी जो कि समन मामले में अपनाई जाती है। नेक्स्ट, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा चार सौ अड़तीस के अधीन अग्रिम जमानत मंजूर करने की शक्ति किसके पास होती है? तो अग्रिम जमानत की शक्ति जो है वह सेशन कोर्ट अर्थात सत्र न्यायालय को और उच्च न्यायालय को, इन दोनों ही न्यायालयों को अग्रिम जमानत की शक्ति प्राप्त होती है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा पंचानवे के अधीन समापहरण की घोषणा निम्न में से किसके द्वारा अपास्त की जा सकती है? तो समापहरण की घोषणा को अगर देखेंगे तो धारा पंचानवे के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि कुछ प्रकाशनों के समापहरित होने की घोषणा करने और उनकी तलाशी वारंट जारी करने की शक्ति, तो यह जो शक्ति होती है वो होती है राज्य सरकार के पास। अब जब ऐसी जो चीज़ें जब्त कर ली जाती हैं या उसे समापहरित कर लिया जाता है तो ऐसी स्थिति में धारा छियानवे के तहत उसकी घोषणा को अपास्त करने के लिए हाई कोर्ट में आवेदन किया जाता है। और ऐसी जो घोषणा है धारा पंचानवे के अधीन जो कि राज्य सरकार के द्वारा समापहरण किया गया है, तो उस घोषणा को अपास्त करने की शक्ति जो है वो होती है हाई कोर्ट के पास। और इसके बारे में प्रावधान जो है धारा छियानवे के अंतर्गत दिया गया है। और इसमें भी यह बताया गया है कि हाई कोर्ट के ऐसी जो घोषणा को अपास्त करने का जो आवेदन होगा तो उस आवेदन की सुनवाई हाई कोर्ट के तीन जजों से बनी पीठ के द्वारा सुना जाएगा और उसे उस पर निर्णय लिया जाएगा। तो यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर होगा हाई कोर्ट। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा प्रथम सूचना रिपोर्ट का आवश्यक तत्व नहीं है? तो एफआईआर या प्रथम सूचना रिपोर्ट के बारे में जो प्रावधान है वह धारा एक सौ चौवन Crpc में दिया गया है। तो इसके जो कुछ आवश्यक तत्व ये हैं कि यह पुलिस अफसर को दी जाने वाली सूचना है, यह सही है। दूसरा है कि यह सूचना जो है संज्ञेय अपराध से संबंधित होनी चाहिए, ये भी सही है। तीसरा है कि यह सूचना घटना के बाद दी जाने वाली सबसे पहली सूचना होती है, तो यह भी सही है। चौथा है कि सूचना किसी भी अपराध से संबंधित हो सकती है, तो यह गलत है क्योंकि किसी भी अपराध से नहीं हो सकती, वह वह केवल संज्ञेय अपराध से संबंधित होनी चाहिए और उसी ही प्रथम सूचना रिपोर्ट या एफआईआर कहा जाएगा। और उसके संदर्भ में जो प्रावधान है वह धारा एक सौ चौवन में दिया गया है, वह प्रक्रिया एक सौ चौवन की अपनाई जाएगी। लेकिन अगर मामला धारा संज्ञेय नहीं है और वह धारा 155 के तहत वहाँ पर वो प्रक्रिया अपनाई जाएगी।
नेक्स्ट है, द्वितीय श्रेणी मजिस्ट्रेट को दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 29 के अनुसार कितना दंड देने का अधिकार होता है? तो यहाँ पर सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट की बात कर रहा है, तो सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट कितना दंड दे सकता है, तो इसके संदर्भ में अगर प्रावधान देखेंगे तो यह धारा 29 के खंड तीन के अंतर्गत दिया गया है। और इसमें यह बताया गया है कि जो सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट होता है वह एक वर्ष से अनधिक अवधि के कारावास का दंड दे सकता है या पाँच हज़ार रुपये तक का जुर्माना। तो यह भी ध्यान में रखना है, तो जुर्माने की उसकी क्षमता कितनी होगी, पाँच हज़ार रुपये। और धारा उनतीस के अंतर्गत ऐसे दंडादेश जो कि मजिस्ट्रेट दे सकेंगे, इसके संदर्भ में प्रावधान किया गया है। तो इसके अनुसार जो सीजीएम होता है, सीजीएम कितना अधिकतम सात वर्ष तक का कारावास की सज़ा दे सकता है। प्रथम वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट जो है वह तीन वर्ष तक का कारावास प्लस दस हज़ार रुपये तक का जुर्माना। और जो सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट होता है वह एक वर्ष तक का कारावास प्लस पाँच हज़ार रुपये तक का जुर्माना। और इसी में खंड चार के अंतर्गत बताया गया है कि जो मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट होता है उसकी जो शक्तियां होंगी वह मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट की शक्तियों के बराबर होंगी और महानगर मजिस्ट्रेट की जो शक्तियां होंगी वह फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट की शक्ति के बराबर होगी। तो यह जो है बात जानना बहुत ज़रूरी है, इसके संदर्भ में प्रावधान धारा उनतीस के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, उच्चतम न्यायालय ने किस निर्णय में अधीनस्थ न्यायिक अधिकारियों की गिरफ्तारी के संबंध में दिशा निर्देश जारी किए हैं? तो यह एक केस है, यह बहुत महत्वपूर्ण है, बार बार यह पूछा भी जाता है, संविधान वाले सेक्शन में भी इसे कई बार पूछ लिया जाता है। तो यह इस केस का नाम है दिल्ली जुडिशियल सर्विस एसोसिएशन बनाम गुजरात राज्य का केस। तो इसी केस में जो जूनियर जो जुडिशियल ऑफिसर होते हैं उनकी गिरफ्तारी किस प्रकार से की जाएगी, तो उसके लिए कुछ गाइडलाइन जारी की गई थी इस केस में। नेक्स्ट है सुमेलित करने के लिए, तो संज्ञेय मामलों में इत्तला जिसे एफआईआर कहा जाता है, तो इसके संदर्भ में प्रावधान एक सौ चौवन के अंतर्गत दिया गया है। मजिस्ट्रेट द्वारा गिरफ्तारी के संदर्भ में जो प्रक्रिया बताई गई है वह धारा चौवालीस में बताई गई है। आरोप की अंतर्वस्तु, तो इसके संदर्भ में प्रावधान जो है धारा दो सौ ग्यारह के अंतर्गत दिया गया है। और सुभिन्न अपराधों के लिए पृथक आरोप होगा, तो इसके लिए जो प्रावधान है वह धारा दो सौ अठारह के अंतर्गत बताया गया है, न कि धारा दो सौ बीस के अंतर्गत। धारा दो सौ अठारह में यह बताया गया है कि प्रत्येक सुभिन्न अपराध के लिए जो है पृथक आरोप लगाया जाएगा और उसका पृथक विचारण किया जाएगा। जबकि धारा दो सौ बीस को देखेंगे तो इसमें यह बताया गया है कि जब एक ही संव्यवहार के अंतर्गत कई कार्य किए जाते हैं, अर्थात कई कार्यों से मिलकर के कोई अपराध बनता है, तब उन उन सारे कार्यों को जो है एक ही आप मामले में आरोप लगाया जा सकेगा और उनका एक साथ विचारण किया जा सकेगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर सुमेलित जो है चौथा नहीं है, बाकी सभी सुमेलित हैं।
नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता में समनीय और असमनीय अपराधों का वर्गीकरण किस धारा के अंतर्गत या कहाँ पर प्रावधानित है? तो समनीय और असमनीय अपराधों का जो वर्गीकरण है वह धारा 320 के अंतर्गत दिया गया है। और प्रथम अनुसूची को देखेंगे तो इसमें जमानती और अजमानती के बारे में बताया गया है। और द्वितीय अनुसूची में अगर देखेंगे तो इसमें प्रारूप को बताया गया है। तो प्रारूप से तात्पर्य समन का वारंट प्रारूप कैसा होगा, वारंट का प्रारूप, तो इन सारे प्रारूपों को इसमें बताया गया है धारा दूसरी अनुसूची के अंतर्गत। इसी प्रकार से अगर हम आगे देखते हैं धारा 321 को, तो 321 के अंतर्गत जो है यह अभियोजन वापस लिए जाने के बारे में प्रावधान किया गया है। तो अभियोजन वापस लिए जाने के संबंध में जो प्रावधान है कि किसी मामले का जो भार साधक लोक अभियोजक है या सहायक लोक अभियोजक है, तो वह निर्णय सुनाए जाने से पहले किसी समय वह जो है न्यायालय की सहमति से अभियोजन को वापस ले सकता है। तो यह प्रावधान धारा 321 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, जमानती अपराध से तात्पर्य ऐसे अपराध से है जो जमानती के रूप में दिखाया गया है। तो कहाँ दिखाया गया है? तो वह प्रथम अनुसूची में। तो जैसा भी हमने देखा है कि प्रथम अनुसूची के अंतर्गत जमानती और अजमानती कौन से मामले होंगे इसके संदर्भ में प्रावधान किया गया है। दूसरी अनुसूची के अंतर्गत जो है वह बताया गया है कि किसी मामले में जो प्रारूप होगा वह किस प्रकार का होगा। और आगे देखते हैं धारा 425, तो 425 के अंतर्गत यह दिया गया है कि किसी दंडादेश का निष्पादन है तो निष्पादन के लिए जो वारंट है वह कौन जारी कर सकता है। तो इसमें यह बताया गया है कि उसी न्यायाधीश के द्वारा या मजिस्ट्रेट के द्वारा जिसने वह दंड पारित किया है या उसके पद उत्तरवर्ती अर्थात उसके ट्रांसफ़र हो जाने के बाद उस पद पर जो कोई अन्य न्यायाधीश आता है या मजिस्ट्रेट आता है तो वह जो है उस वारंट को जारी कर सकता है। तो और धारा 426 के अंतर्गत यह बताया गया है कि निकल भागे दिस सिद्ध दोष पर जो है दंडादेश कब प्रभावी होगा। तो यह कब प्रभावी होता है? तो वह तुरंत प्रभावी हो जाता है। नेक्स्ट है, Crpc की किस धारा में अपराध शब्द को परिभाषित किया गया है? तो अपराध शब्द की जो परिभाषा है वह जो है Crpc की धारा टू ढ अर्थात टू एन के अंतर्गत दी गई है। और इसके अनुसार कि अपराध से कोई ऐसा कार्य या लोप जो है अभिप्रेत है जो कि तत्समय प्रवृत्त किसी विधि के द्वारा दंडनीय बना दिया गया है, और इसके अंतर्गत कोई ऐसा कार्य भी आता है जिसके बारे में पशु अत्याचार अधिनियम की धारा 20 के तहत परिवाद किया जा सकता है। और धारा दो ब के अंतर्गत जो है इसमें समन मामला दो ब या दो डब्लू इसमें जो है समन मामले को परिभाषित किया गया है। और धारा 40 को देखेंगे तो इसमें जो है ग्राम के मामलों में नियुक्त जो अधिकारी होते हैं और उनकी क्या शक्ति होगी जबकि उस गांव में कोई अपराध हो जाता है, तो यह बताया गया है धारा 40 के अंतर्गत। तो यहाँ पर अपराध को पूछा है तो अपराध को धारा दो एन के अंतर्गत परिभाषित किया गया है।
नेक्स्ट है, कोई न्यायालय दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा के अंतर्गत उस व्यक्ति को विचारण के किसी चरण में बुला सकता है और पुनः परीक्षा कर सकता है जिसकी परीक्षा हो चुकी है। तो इसके संदर्भ में जो प्रावधान है वह पूछा गया है कि किस धारा के अंतर्गत दिया गया है। तो ऐसा जो प्रावधान है वह धारा 311 के अंतर्गत दिया गया है। और 311 में क्या प्रावधान है कि आ, कोई न्यायालय इस संहिता के अधीन किसी जांच, विचारण या अन्य कार्यवाही के किसी प्रक्रम में किसी व्यक्ति को साक्षी के तौर पर जो है हाजिर होने के लिए बुला सकता है और उसकी पुनः परीक्षा कर सकता है। तो यह प्रावधान जो है धारा 311 के अंतर्गत दिया गया है। इसके अलावा अगर धारा 313 को देखेंगे तो 313 के अंतर्गत जो है यह अभियुक्त की परीक्षा करने की शक्ति बताई गई है। और धारा 315 को देखेंगे तो 315 के अंतर्गत जो है अभियुक्त व्यक्ति बताया गया है कि वह सक्षम साक्षी होगा, अपनी प्रतिरक्षा के लिए सक्षम साक्षी होगा, लेकिन उसे साक्ष्य देने के लिए जो है तभी बुलाया जाएगा जबकि वह स्वयं जो है लिखित प्रार्थना देता है, तभी उसे साक्षी के रूप में बुलाया जाएगा। इसी प्रकार से हम आगे देखते हैं जो कि धारा 323 है। तो 323 के अंतर्गत वह प्रक्रिया बताई गई है कि जबकि जांच या विचारण के प्रारंभ के पश्चात मजिस्ट्रेट को पता चलता है कि मामला सुपुर्द किया जाना चाहिए, तो जब ऐसा पता चलता है तो उसे वह सक्षम न्यायालय को सुपुर्द करेगा। तो यह जो प्रावधान धारा 323 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो यदि कोई व्यक्ति अपने गिरफ्तार किए जाने का बलपूर्वक प्रतिरोध करता है तब पुलिस अधिकारी क्या कर सकता है? तो अगर कोई व्यक्ति है जिसकी गिरफ्तारी हो रही है और ऐसी गिरफ्तारी का वह कोई बलपूर्वक जो है विरोध करता है, तो ऐसी स्थिति में गिरफ्तार करने के लिए आवश्यक सब साधनों को प्रयोग में लाया जा सकता है। तो यह कथन सही है। और दूसरा है कि ऐसे व्यक्ति की जिसने कोई भी अपराध किया हो तो उसकी मृत्यु कारित की जा सकती है। तो यही जो कथन है वह सही नहीं है, क्योंकि अगर उसने कोई भी अपराध किया है तो उसकी मृत्यु कारित नहीं की जा सकती है। तीसरा है कि हत्या के अभियुक्त व्यक्ति की मृत्यु कारित की जा सकती है यदि वह फरार हो रहा है या उसका बलपूर्वक विरोध कर रहा है। और चौथी बात है कि हत्या की कोर्ट में न आने वाले मानव वध के अभियुक्त व्यक्ति की मृत्यु भी कारित की जा सकती है। तो ये जो है पहला, तीसरा और चौथा सही है, लेकिन दूसरा जो कथन है वह सही नहीं है, क्योंकि इसके बारे में जो प्रावधान देखेंगे तो वह धारा छियालीस के अंतर्गत दिया गया है। तो और धारा छियालीस का खंड दो में यह बताया गया है कि यदि ऐसा व्यक्ति अपने गिरफ्तार किए जाने का प्रयास करता है या बलपूर्वक उसका प्रतिरोध करता है या गिरफ्तारी से बचने का प्रयास करता है, तो ऐसा जो पुलिस अधिकारी है या अन्य व्यक्ति है वह गिरफ्तारी करने के लिए आवश्यक सब साधनों को प्रयोग में ला सकते हैं। और इसी प्रकार से खंड तीन देखेंगे तो तीन में यह बताया गया है कि इस धारा की कोई बात उस व्यक्ति पर लागू नहीं होगी जिसने मृत्यु या आजीवन कारावास से दंडनीय अपराध का अपराध को किया है।
अर्थात इसका तात्पर्य है कि जब व्यक्ति मृत्यु दंड या आजीवन कारावास से दंडनीय अपराध किया है और वह अभिरक्षा में है और अभिरक्षा से निकल भागने का प्रयास करता है तो ऐसी स्थिति में उसकी जो है मृत्यु तक कारित की जा सकती है। नेक्स्ट है, सुब्रमण्यम स्वामी बनाम मनमोहन सिंह के निर्णय में उच्चतम न्यायालय ने दंड प्रक्रिया संहिता तथा भ्रष्टाचार निवारण के अधिनियम के अधीन लोक सेवकों के अभियोजन के लिए अधिकतम कितनी अवधि में स्वीकृति देने को कहा है? तो यहाँ पर जो है यह इस केस में अधिकतम चार महीने के अंदर स्वीकृति देने के लिए कहा है, अधिकतम चार महीना। और इसके संदर्भ में जो प्रावधान है वो धारा एक सौ सत्तानवे के अंतर्गत दिया गया है। तो एक सौ सत्तानवे में क्या है कि न्यायाधीशों और लोक सेवकों का अभियोजन जब होता है तो ऐसे अभियोजन की स्थिति में वहाँ पर जो सरकार होगी वह स्वीकृति देगी, उसकी स्वीकृति से ही अभियोजन का प्रारंभ किया जा सकता है, अन्यथा नहीं। तो इस केस में सुब्रमण्यम स्वामी बनाम डॉक्टर मनमोहन सिंह का जो केस था, इसी केस में यह कहा गया कि ऐसी जब जो है अनुमति दी जानी चाहिए तो वह चार महीने के अंदर ऐसी जो है स्वीकृति दे दी जानी चाहिए। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा वाद अग्रिम जमानत से संबंधित है? तो यहाँ पर अग्रिम जमानत जिसके बारे में प्रावधान जो है वह धारा चार सौ अड़तीस के अंतर्गत दिया गया है। तो इससे संबंधित जो महत्वपूर्ण केस है वह है जोगिंदर उर्फ जिंदी बनाम हरियाणा राज्य। तो यह जो केस है वह धारा चार सौ अड़तीस अग्रिम जमानत से संबंधित है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा वाद दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 144 से संबंधित है? तो इसमें से जो कर्नाटक राज्य बनाम प्रवीण तोगड़िया का केस है, यह जो है Crpc की धारा 144 से संबंधित है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस केस में यह निर्धारित किया गया है कि दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 125 के अधीन भरण पोषण हेतु निर्णीत धनराशि हिंदू विवाह अधिनियम 1955 की धारा 24 के अधीन वैवाहिक कार्यवाही में निर्णीत निर्वाह व्यय की राशि के विरुद्ध समायोजित हो सकती है और उस राशि से अतिरिक्त और अधिक राशि के रूप में उसे नहीं दिया जाएगा। तो यह जो केस है, यह निर्णय जो है यह दिया गया था सुदीप चौधरी बनाम राधा चौधरी का केस है, यह उन्नीस सौ सत्तानवे का केस है। तो इसी केस में ऐसा निर्णय दिया गया था। नेक्स्ट है, एक उद्घोषित व्यक्ति जिसकी संपत्ति कुर्क की गई है, कुर्क की तारीख से निम्न अवधि के अंदर हाजिर होने पर अपनी कुर्क संपत्ति अथवा विक्रय के शुद्ध आगमों का दावा कर सकता है। तो वह अधिकतम जो है कितने अवधि के भीतर अगर न्यायालय में हाजिर होता है तो तभी वह अपने उसका जो है विक्रय के आगमों का दावा कर सकता है। तो इसके संदर्भ में अगर प्रावधान है उसको देखेंगे तो वह जो है धारा पचासी के अंतर्गत दिया गया है। तो इसके अनुसार वह जो है पचासी के खंड तीन में जो बताया गया है कि यदि कुर्की की तारीख से दो वर्ष के अंदर कोई व्यक्ति स्वेच्छा से हाजिर होता है या लाया जाता है और यह समाधान कर देता है कि वह फरार नहीं हुआ था और उसे उसी कुर्की या उद्घोषणा उद्घोषणा की सूचना नहीं मिल पाई थी, तभी जो है उसको विक्रय के शुद्ध आगमों के जो है बारे में दावा कर सकता है और उसको वापस दिया जाएगा। तो यह दो साल के अंदर। तो इसी प्रकार से एक क्वेश्चन और इस पर बनता है जो कि धारा चौरासी से है। तो चौरासी के अंतर्गत यह पूछा जाता है कि कुर्की के बारे में दावे और आपत्तियां वह कितनी दिन के अंदर की जाएगी। तो ऐसी कुर्की की तारीख से छः माह के भीतर, तो छः माह के भीतर जो है धारा चौरासी के तहत जो है कुर्की के बारे में दावे और आपत्तियां की जा सकती हैं। तो वह दावा और आपत्ति कौन करेगा कि कोई व्यक्ति है जो कहता है कि यह हमारी संपत्ति है और इसे कुर्क नहीं किया जाना चाहिए था, तो ऐसी स्थिति में वह उस न्यायालय में जिसके आदेश से ऐसी कुर्की की गई है वहाँ पर दावा कर सकता है कि हमारी जो संपत्ति है उसको वापस की जाए। तो ऐसी जो दावा है वह छः महीने के भीतर किया जाएगा। और जब कुर्की कर ली गई है तो कुर्की के शुद्ध आगमों का जो दावा है वह धारा पचासी खंड तीन के तहत दो साल के भीतर किया जाता है। नेक्स्ट, निम्न में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने अवधारित किया है कि जहां यह विश्वास करने के लिए युक्तियुक्त कारण है कि मृत्युदंड या आजीवन कारावास से दंडनीय किसी अपराध का अभियुक्त व्यक्ति दोषी है और गैर जमानती अपराधों के अन्य सभी मामलों में न्यायिक विवेक का प्रयोग न्यायालय के द्वारा जमानत मंजूर करने के पक्ष में किया जाएगा। तो यह जो एक तरह से गाइडलाइन है, यह गाइडलाइन या यह जो निर्देश है वह सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा जो है यह गुरचरण सिंह बनाम दिल्ली प्रशासन के केस में उन्नीस सौ अठहत्तर में दिया गया था। नेक्स्ट है दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा के अधीन गिरफ्तार व्यक्ति की गिरफ्तारी के तुरंत बाद सरकारी स्वास्थ्य अधिकारी द्वारा परीक्षण किया जाता है। तो सरकारी स्वास्थ्य अधिकारी के द्वारा परीक्षण के संदर्भ में जो प्रावधान है वह धारा चौवन के अंतर्गत दिया गया है। तो इसी प्रकार से एक जो पंजीकृत चिकित्सा व्यवसायी है उसके द्वारा जो है मेडिकल परीक्षण के बारे में जो प्रावधान है वो धारा तिरपन और तिरपन ए के अंतर्गत दिया गया है। लेकिन दूसरा प्रश्न पूछा जाता है कि सरकारी स्वास्थ्य अधिकारी जिसे मेडिकल ऑफिसर कहा जाता है, तो इसके द्वारा अगर जो है मेडिकल एग्जामिनेशन किया जाता है तो वह धारा चौवन के तहत किया जाता है। इसके अलावा हम देखते हैं धारा पचपन ए के अंतर्गत क्या दिया गया है कि गिरफ्तार व्यक्ति की स्वास्थ्य और सुरक्षा के संदर्भ में प्रावधान दिया गया है। धारा साठ ए के अंतर्गत यह बताया गया है कि गिरफ्तारी जो है वह कठोरतापूर्वक और संहिता के जो प्रावधान है उसके अनुसार की जाएगी। और धारा पचपन के अंतर्गत यह बताया गया है कि जब पुलिस अधिकारी के द्वारा वारंट के बिना गिरफ्तार करने के लिए अपने अधीनस्थ को जो है नियुक्त किया जाता है तो वहाँ पर कौन सी वह प्रक्रिया अपनाई जाएगी।
नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा के अनुसार यथासंभव भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ छिहत्तर और तीन सौ छिहत्तर ए से लेके तीन सौ छिहत्तर घ तक के अपराधों का विचारण महिला पीठासीन न्यायाधीश के द्वारा किया जाएगा। तो ऐसा जो जो प्रावधान है वह Crpc की धारा 26 ए के परंतु के अंतर्गत दिया गया है। और इसमें यह बताया गया है कि जबकि आईपीसी की धारा तीन सौ छिहत्तर और तीन सौ छिहत्तर ए से लेकर तीन सौ छिहत्तर डी तक के अंतर्गत कोई अपराध किया जाता है तो वहाँ पर जो अपराध का विचारण होगा वह महिला पीठासीन अधिकारी के द्वारा किया जाएगा। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा के अधीन न्यायालय को किसी भी व्यक्ति को साक्षी के रूप में समन करने का विवेकाधिकार प्राप्त है? तो ऐसा जो प्रावधान है वह धारा 311 के अंतर्गत दिया गया है। और इसमें यह बताया गया है कि न्यायालय है वह आवश्यक अगर समझता है तो किसी आवश्यक साक्षी को समन करने या जो है किसी चीज़ को वहाँ पर पेश करने के लिए या उसकी परीक्षा करने के लिए आदेश दे सकता है। इसी प्रकार से धारा 311 को देखेंगे, ए को, धारा 311 ए, तो इसमें यह प्रावधान है कि जो है मजिस्ट्रेट नमूना हस्ताक्षर या हस्तलेख लेने के लिए किसी व्यक्ति को आदेश दे सकता है। और धारा 313 के अंतर्गत अभियुक्त की परीक्षा करने की शक्ति के बारे में प्रावधान किया गया है। तो इसमें यह बताया गया है कि अभियुक्त जो है अपने विरुद्ध साक्ष्य में प्रकट होने वाली किन्हीं परिस्थितियों का स्वयं स्पष्टीकरण दे सके, तो इस प्रयोजन से जो है उसको उसकी परीक्षा की जा सकती है। और धारा 319 के अंतर्गत यह प्रावधान है कि अपराध के दोषी प्रतीत होने वाले अन्य व्यक्तियों के विरुद्ध कार्रवाई जो करने की शक्ति जो है किसको है, तो यह प्रावधान जो है धारा 319 में दिया गया है। नेक्स्ट है, क पर भाषा के आधार पर दो समूहों के मध्य दुश्मनी फैलाने का आरोप है। इस अपराध का न्यायालय के द्वारा संज्ञान लेने से पूर्व दंड प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत किसकी पूर्व स्वीकृति आवश्यक है? तो इसकी यहाँ पर जो है पूर्व स्वीकृति जो है वह केंद्र अथवा राज्य सरकार की होनी चाहिए, तभी वहाँ पर अभियोजन प्रारंभ किया जा सकता है। तो इसके संदर्भ में जो प्रावधान है वह धारा एक सौ छियानवे के अंतर्गत Crpc में दिया गया है। इसके इसके अनुसार राज्य के विरुद्ध अपराधों के लिए और ऐसे अपराधों के आपराधिक षड्यंत्र के लिए जो अभियोजन का प्रारंभ होगा वह कोई न्यायालय तभी प्रारंभ कर सकेगा जबकि उसके लिए केंद्रीय अथवा राज्य सरकार के द्वारा उसकी पूर्व अनुमति दे दी गई हो। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 145 के अधीन अचल संपत्ति के बारे में विवाद में कार्यपालक मजिस्ट्रेट किस प्रश्न पर निर्णय कर सकता है? तो यहाँ पर जो कार्यपालक मजिस्ट्रेट है वह वास्तविक कब्जे के प्रश्न का निर्धारण कर सकता है। तो 145 को अगर हम देखते हैं तो 145 के अंतर्गत जो प्रावधान किया गया है वह यह है कि जहां भूमि या जल से संबंध विवादों से परिशांत भंग होने की संभावना है तो वहां पर जो कार्यपालक मजिस्ट्रेट है वह पुलिस अधिकारी की रिपोर्ट पर या अन्य इत्तला पर, जबकि उसका समाधान हो जाता है कि उससे जो है लोक शांति भंग होने की आशंका है, तो ऐसी स्थिति में वह लिखित रूप से आदेश देगा कि जो उसके पक्षकार हैं, जो दावा करते हैं, वह उसके समक्ष हाजिर हों और विषय वस्तु के बारे में अपने वास्तविक जो कब्जा है उसको साबित करने के लिए अपना कथन पेश करें। नेक्स्ट है निम्नलिखित पर विचार कीजिए। तो पहला है सूचना, प्रथम सूचना रिपोर्ट जो है अपराध होने की सूचना मात्र है, तो यह कथन सही है। और दूसरा है कि प्रथम सूचना रिपोर्ट अपने आप में एक सारभूत साक्ष्य है, तो यह कथन गलत है। इस प्रकार से एक सही है परंतु दूसरा गलत है। नेक्स्ट है मुस्लिम माता पिता के बच्चे, तो मुस्लिम माता पिता के बच्चों के संदर्भ में कौन सी बात यहाँ सही है? तो वे जो है भरण पोषण के हकदार हैं, यही बात सही है। नेक्स्ट, वारंट मामले का आशय ऐसे अपराध से संबंधित है जो कि मृत्युदंड से दंडनीय है, आजीवन कारावास से दंडनीय है या दो वर्ष से अधिक अवधि के कारावास से दंडनीय है। तो इस प्रकार से पहला और दूसरा ये दोनों सही हैं, जबकि दो वर्ष से अनधिक या मात्र दो वर्ष या उससे कम के कारावास से जो दंडनीय मामला होता है वह समन मामला होता है। और वारंट मामले की जो परिभाषा है वह धारा टू एक्स के अंतर्गत दी गई है। नेक्स्ट, क पर एक बार चोरी और दूसरी बार घोर उपहति का आरोप है। तो यहाँ पर क पर चोरी करने और घोर उपहत करने के आरोप अलग अलग लगेंगे और उसका जो है विचारण भी अलग अलग होगा। तो यह पहला सही है, इसके संबंध जो प्रावधान है वह धारा 218 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है अभिवाक सौदेबाजी अर्थात प्ली बार्गेनिंग का प्रावधान किस पर लागू होगा? तो प्ली बार्गेनिंग के बारे में जो प्रावधान है वह धारा दो सौ पैंसठ ए से लेके दो सौ पैंसठ एल तक में दिया गया है। तो इसमें अगर हम देखते हैं धारा दो सौ पैंसठ ए को, तो उसमें यह बताया गया है कि इसके जो प्रावधान हैं वह भारत के सामाजिक और आर्थिक स्थितियों पर प्रभाव डालने वाले मामलों पर लागू नहीं होंगे। दूसरी बात है कि स्त्रियों के विरुद्ध जो अपराध हैं वहाँ भी यह लागू नहीं होते हैं। चौदह वर्ष से कम आयु के बालकों के विरुद्ध अपराधों के मामले में यह लागू नहीं होते हैं। तो इस प्रकार से उपयुक्त में से कोई भी ऐसे अपराध नहीं हैं जिसमें कि ये सभी में लागू नहीं होंगे। तो इस प्रकार से इनमें से किसी भी मामले में यह प्रावधान लागू नहीं होंगे।
नेक्स्ट है, यदि किसी न्यायालय का पीठासीन न्यायाधीश निर्णय में हस्ताक्षर नहीं करता है तथा तिथि अंकित नहीं करता है तो यह किस प्रकार की अनियमितता होगी? तो इसके बारे में प्रावधान जो है धारा चार सौ पैंसठ ए के अंतर्गत दिया गया है Crpc में, और इसमें यह बताया गया है कि यह जो है मात्र एक साध्य प्रक्रियात्मक अनियमितता है, लेकिन इसके कारण से किसी जो पक्षकार है उसके साथ अन्याय नहीं होना चाहिए। तो धारा चार सौ पैंसठ ए को देखते हैं तो इसमें यह बताया गया है कि जबकि सक्षम अधिकारिता वाले न्यायालय के द्वारा कोई दंडादेश, निष्कर्ष या आदेश पारित कर दिया जाता है और उसमें जो है उस आदेश दंडादेश को तब तक न तो उल्टा जाएगा न ही उसमें कोई परिवर्तन किया जाएगा जब तक कि उसके कारण न्यायालय की राय में वस्तुतः न्याय न हो पाया हो। नेक्स्ट है, क्या चोरी का अभियुक्त है और गिरफ्तारी के पश्चात 90 दिन तक वह निरोध में रखा जाता है और दोषसिद्ध जब होता है तो उसे एक वर्ष तक का कारावास दिया जाता है, तो क्या वह 90 दिन की मुजराई का दावा कर सकता है? तो वह जो है 90 दिन की मुजराई का दावा कर सकता है और इसके संदर्भ में जो मुजरा के संबंध में प्रावधान है वह धारा 428 के अंतर्गत है। तो मुजरा है निम्नलिखित में से कौन सा उपचार दंड प्रक्रिया संहिता में प्रावधानित नहीं है? तो यहाँ पर देखेंगे तो निर्देश के बारे में जो प्रावधान है वह धारा तीन सौ पंचानवे के अंतर्गत दिया गया है, तो यह प्रावधान किया गया है इसमें। और पुनर्विलोकन के बारे में यहाँ पे कोई प्रावधान नहीं किया गया है, जबकि सीपीसी में इसके बारे में प्रावधान किया गया है। और पुनरीक्षण के बारे में जो प्रावधान है वह भी Crpc में दिया गया है धारा तीन सौ सत्तानवे से लेके धारा चार सौ पाँच तक में। और अपील के बारे में भी प्रावधान जो है धारा तीन सौ बहत्तर से लेके धारा तीन सौ चौरानवे तक में दिया गया है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की निम्नलिखित में से कौन सी धारा विवाह के विरुद्ध अपराध के अभियोजन के संबंध में प्रावधान करती है? तो यहाँ पर जो है विवाह के संदर्भ में पूछा है, तो विवाह के संदर्भ में अभियोजन का बारे में जो प्रावधान है वो धारा एक सौ अट्ठानवे में दिया गया है, जबकि एक सौ निन्यानवे में मानहानि के मामले में अभियोजन के बारे में प्रावधान किया गया है। और धारा एक सौ सत्तानवे को देखेंगे तो इसमें जो है न्यायाधीशों और लोक सेवकों के अभियोजन के संबंध में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की कौन सी धारा बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट से मिलती जुलती है? तो इसमें जो है जो धारा सत्तानवे है यह बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट के समान है, क्योंकि इसमें यह जो है प्रावधान किया गया है कि जब जिला मजिस्ट्रेट या उपखंड मजिस्ट्रेट या फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट को यह विश्वास है कि कोई व्यक्ति विधि विरुद्ध तरीके से जो है कहीं पर निरुद्ध किया गया है या उसको बंद किया गया है, तो ऐसे व्यक्ति की तलाशी के लिए वह जो है तलाशी वारंट जारी कर सकता है। तो यही जो एक सौ प्रावधान जो है धारा सत्तानवे के अंतर्गत दिया गया है। इसके अलावा धारा छियानवे के देखेंगे तो धारा छियानवे में जो है, जबकि धारा पंचानवे के तहत जब कुछ प्रकाशनों को समापहरण करने की घोषणा जो है की जाती है राज्य सरकार के द्वारा, तो उस घोषणा को अपास्त करने के लिए हाई कोर्ट के समक्ष आवेदन दिया जाता है और हाई कोर्ट जो है उस पर सुनवाई करता है। और धारा अट्ठानवे को देखेंगे तो इसमें जो है अपहरित स्त्रियों को वापस करने के लिए विवश करने की जो शक्ति है वह बताई गई है। और धारा निन्यानवे के अंतर्गत वो तलाशी वारंट वारंटों का निर्देश के बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है, एक न्यायिक मजिस्ट्रेट संस्वीकृति अभिलिखित कर सकता है। तो न्यायिक मजिस्ट्रेट जो होता है वह संस्वीकृति या कन्फेशन को लिखता है विचारण के दौरान और धारा एक सौ सड़सठ के तहत। नेक्स्ट है, डाकघर की तलाशी का वारंट जारी कौन कर सकता है? तो डाकघर की तलाशी का जो वारंट है उसे जारी कर सकता है जिला मजिस्ट्रेट। इसके बारे में जो प्रावधान है वह धारा बानवे के अंतर्गत दिया गया है। और बानवे को देखेंगे तो इसमें यह बताया गया है कि पत्रों और तारों के संदर्भ में जबकि जो जिला मजिस्ट्रेट है अर्थात डीएम है, मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट अर्थात सीजीएम है, या सेशन कोर्ट या हाई कोर्ट की जो है ये तलाशी वारंट जारी कर सकते हैं। नेक्स्ट है, भारतीय दंड संहिता के अध्याय इक्कीस के अंतर्गत मानहानि के अपराध का संज्ञान लिया जा सकता है। तो मानहानि का जो संज्ञान है वह पीड़ित व्यक्ति के परिवार पर लिया जा सकता है। इसके संदर्भ में जो प्रावधान है वो धारा एक सौ निन्यानवे के अंतर्गत Crpc में दिया गया है। दंड प्रक्रिया संहिता के निम्नलिखित किस धारा में पीड़ितों के उपचार संबंधी प्रावधान किया गया है? तो पीड़ितों के उपचार के बारे में प्रावधान ये जो है धारा तीन सौ सत्तावन ग के अंतर्गत या तीन सौ सत्तावन सी के अंतर्गत दिया गया है। और इस धारा को जो है दो हज़ार तेरह के जो दांडिक विधि संशोधन था उसके तहत इसको जोड़ा गया है। तो इसके तहत जो उपचार होगा वह किसका होगा? तो ऐसा व्यक्ति जिसके साथ लैंगिक अपराध किया गया है, अर्थात भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ छिहत्तर या तीन सौ छिहत्तर ए से लेकर तीन सौ छिहत्तर ई तक जिस जो रेप के मामले हैं उस तरह के कोई अपराध किए गए हैं, तो ऐसी स्थिति में जो उसका उपचार का जो दायित्व होगा, जो चिकित्सक होंगे, चाहे वो प्राइवेट अस्पताल हो या जो है सरकारी अस्पताल हो या केंद्रीय सरकार के द्वारा या राज्य सरकार के द्वारा कोई अस्पताल स्थापित की गई हो वो हो, तो वहाँ पर जो है उसका कर, उपचार करने का कर्तव्य है। यदि वह ऐसे कर्तव्य का पालन नहीं करता है, अर्थात उस पीड़िता का उपचार नहीं करता है, तो वह आईपीसी की धारा एक सौ छाछठ ए के तहत अपराध करता है और उसे उस अपराध के लिए छः महीने से लेकर दो वर्ष तक के कारावास से दंडित किया जा सकता है और जुर्माने से भी दंडित किया जा सकता है। और इसके अलावा जो है अगर हम देखते हैं तो धारा तीन सौ सत्तावन बी के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि जो प्रतिकर होगा वह आईपीसी की धारा 326 ए और 376 डी के अधीन जुर्माना जो लगाया जाएगा उसके अतिरिक्त होगा। इसके अलावा धारा तीन सौ सत्तावन ए के अंतर्गत पीड़ित प्रतिकर योजना के बारे में प्रावधान किया गया है और धारा तीन सौ सत्तावन में यह प्रतिकर देने का आदेश के बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 24 के अंतर्गत लोक अभियोजक से अभिप्रेत है तथा उसमें शामिल है। तो जो धारा 24 के अंतर्गत लोक अभियोजक की जो परिभाषा दी गई है, तो इसके अनुसार लोक अभियोजक से तात्पर्य जो धारा 24 के अंतर्गत नियुक्त कोई व्यक्ति है और लोक अभियोजक के निर्देशों के अधीन कार्य करने वाला व्यक्ति भी इसमें आता है। तो इस प्रकार से ए और बी ये दोनों जो है लोक अभियोजक के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की निम्नलिखित में से कौन सी धारा प्रतिकर भुगतान न्याय से संबंधित है? तो प्रतिकर भुगतान न्याय से संबंधित जो धारा है वो धारा तीन सौ सत्तावन है, जैसा कि अभी हमने पहले भी देखा कि इसके अंतर्गत जो है प्रतिकर दिए जाने के संदर्भ में प्रावधान किया गया है। और इसके अलावा अगर हम देखते हैं तो धारा 355 के अंतर्गत ये महानगर मजिस्ट्रेट जो होते हैं, मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट, तो इनके निर्णय के बारे में प्रावधान किया गया है। 356 के अंतर्गत पूर्वतन सिद्ध दोष अपराधी को अपने पते की सूचना देने के आदेश दिए जाते हैं इस धारा के तहत। और जो है धारा तीन सौ उनसठ के अंतर्गत अगर हम देखते हैं तो धारा तीन सौ उनसठ के अंतर्गत असंज्ञेय मामलों में खर्चा देने के आदेश दिया जाता है। नेक्स्ट, दंड प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत विधि विकृत चित्त अभियुक्तों को कुछ विधिक संरक्षण दिए गए हैं। तो यह प्रावधान कहाँ पाए जाते हैं Crpc में? तो यह जो प्रावधान है Crpc के अध्याय अध्याय 25, चूँकि अध्याय भी ध्यान रखिएगा, आजकल अध्याय बहुत पूछा जा रहा है PCSJ के या APO के प्री एग्जाम में। तो अध्याय 25 में धारा 328 से लेके तीन सौ उनतालीस तक में दिया गया है। तो इस प्रकार से 328, 331, 334 इन सभी धाराओं में जो है यह विकृत चित्त अभियुक्तों के बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है, अग्रिम जमानत मंजूर करने का क्षेत्राधिकार किसमें निहित है? तो हमने पहले भी देख देख चुके हैं इसे कि यह जो है सत्र न्यायालय और उच्च न्यायालय इन दोनों में यह जो है निहित है और अग्रिम जमानत के बारे में प्रावधान धारा 438 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, दंडादेश जो मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट दे सकेंगे। तो कौन से दंड हैं जिसे मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट या सीजीएम जो है दे सकते हैं? तो इसके संदर्भ में प्रावधान जो है धारा उनतीस के अंतर्गत दिया गया है। तो मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट जो है वह सात वर्ष या उससे कम के कारावास का जो है दंड दे सकते हैं। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता के निम्नलिखित धाराओं में से किस धारा में साक्षी की भावभंगिमा की के बारे में टिप्पणी अभिलिखित की जाती है? तो यह जो टिप्पणी है वह धारा 280 के तहत अभिलिखित की जाती है।
नेक्स्ट है, जब पुलिस थाने के भारसाधक अधिकारी को यह सूचना मिलती है कि किसी व्यक्ति ने आत्महत्या कर ली है तो वह तुरंत किसको रिपोर्ट करेगा? तो वह जो है धारा 174 के तहत निकटतम जो कार्यपालक मजिस्ट्रेट हैं उनको वह जो है उसकी इत्तला देगा या उसकी रिपोर्ट करेगा। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ चौवन के अधीन संज्ञेय अपराध की सूचना मिलने पर पुलिस अधिकारी एक प्रथम सूचना रिपोर्ट दर्ज करने हेतु बाध्य है। यह निम्नवाद में उच्चतम न्यायालय के द्वारा संप्रेषित किया गया या यह गाइडलाइन जारी की गई। तो यह बहुत महत्वपूर्ण केस है, ललिता कुमारी बनाम उत्तर प्रदेश राज्य का केस। तो इसी केस में जो है यह निर्देश दिया गया था कि जबकि एक सौ चौवन के तहत संज्ञेय अपराध की सूचना मिलती है किसी पुलिस अधिकारी को, तो वह जो है उस सूचना को लिखने के लिए बाध्य है। तो सुमेलित करने के लिए दिया गया है। तो पहला है इसमें धारा दो है, तो इसमें परिवाद को परिभाषित किया गया है। धारा दो सौ बहत्तर के अंतर्गत न्यायालय की क्या भाषा होगी इसके बारे में प्रावधान किया गया है। तो न्यायालय की भाषा का जो निर्धारण होगा वह राज्य सरकार के द्वारा किया जाएगा, अर्थात हाई कोर्ट से भिन्न जो भी कोर्ट हैं, अर्थात जितने लोअर कोर्ट हैं उनकी जो भाषा क्या होगी उसका निर्धारण राज्य सरकार के द्वारा किया जाएगा। और धारा 321 के अंतर्गत अभियोजन वापस लिए जाने के संदर्भ में प्रावधान किया गया है। तो किसी मामले का भार साधक लोक अभियोजक या सहायक लोक अभियोजक जो है वह निर्णय सुनाए जाने से पहले किसी भी समय जो है न्यायालय की अनुमति से अभियोजन वापस ले सकता है। तो आरोप विरचित किए जाने से पहले अगर यह अभियोजन वापस लिया जाता है तो वहाँ पर जो है अभियुक्त को उन्मोचित कर दिया जाएगा। और अगर आरोप विरचित करने के बाद अभियोजन वापस लिया जाता है तो वहाँ पर जो है अभियुक्त को दोषमुक्त कर दिया जाएगा। तो यह बात जो है ध्यान रखने योग्य है। अब इसके अलावा धारा दो सौ सत्तावन के अंतर्गत परिवाद वापस लिए जाने के संदर्भ में प्रावधान किया गया है। तो परिवाद वापस लिए जाने के बारे में जो प्रावधान दो सौ सत्तावन में है कि, कि जो यदि परिवादी जो है मामले में आदेश पारित किए जाने से पूर्व मजिस्ट्रेट का समाधान कर देता है कि अभियुक्त के विरुद्ध वापस ले उसको जो है परिवाद वापस लिए जाने की उसको अनुमति देने के लिए पर्याप्त आधार हैं, तो वहाँ पर जो है न्यायालय परिवाद वापस लिए जाने की अनुमति दे सकेगा। और जब ऐसा परिवाद वापस ले लिया जाता है तो उसका क्या परिणाम होगा, दोषमुक्ति हो जाएगी, अर्थात जो अभियुक्त है वह दोषमुक्त कर दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस केस में सर्वोच्च न्यायालय ने यह निर्धारित किया कि दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 125 जो कि मेंटेनेंस या भरण पोषण के बारे में प्रावधान करती है, तो इसके अंतर्गत विवाहिता पुत्री जिसके पास स्वयं की पर्याप्त एवं स्वतंत्र साधन है वह अपने माता पिता के भरण पोषण के लिए जिम्मेदार है। तो यह जो केस था विजय मनोहर अरवट बनाम काशीराव राजाराम का केस है। नेक्स्ट है, भारतीय दंड संहिता की कौन सी धारा के अधीन किया गया अपराध दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 320 के अंतर्गत समनीय नहीं है। तो धारा 320 के अंतर्गत जो कि Crpc की धारा है, इसमें यह बताया गया है कि कौन से अपराध समनीय होंगे और कौन से अपराध समनीय नहीं होंगे। तो इसके अनुसार जो है जो धारा लूट के बारे में प्रावधान करती है, यह एक गंभीर अपराध है और इसका जो है समन नहीं किया जा सकता है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस संशोधन द्वारा उत्तर प्रदेश में Crpc की धारा 438 जो कि अग्रिम जमानत से संबंधित है, अग्रिम जमानत के प्रावधानों को उत्तर प्रदेश में पुनः प्रवर्तित किया गया था। तो अग्रिम जमानत का जो प्रावधान है वह उत्तर प्रदेश के मामले में यह जो है लागू नहीं होता था, अर्थात उत्तर प्रदेश में अग्रिम जमानत से संबंधित जो प्रावधान है वह जो है नहीं दिए जा सकते थे। लेकिन Crpc संशोधन अधिनियम, यह उत्तर प्रदेश राज्य का संशोधन है 2018 का, इसके द्वारा जो है धारा 438 को उत्तर प्रदेश में पुनः प्रवर्तित कर दिया गया है। नेक्स्ट है, भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ छिहत्तर घ क अर्थात डी ए के अंतर्गत जो कि सोलह वर्ष से कम आयु के बच्ची के साथ गैंग रेप के संदर्भ में प्रावधान करता है, गैंग रेप को दंडनीय बनाता है। तो इसके मामले में जो इन्वेस्टिगेशन होगा वह पुलिस थाने के भार साधक अधिकारी को सूचना प्राप्ति किए कितने दिन के भीतर जो है उस इन्वेस्टिगेशन को पूरा किया जाएगा। तो इसके संदर्भ में प्रावधान देखेंगे तो I P Crpc की धारा एक सौ तिहत्तर वन ए के अंतर्गत इसके बारे में प्रावधान किया गया है। और यह जो प्रावधान है 2018 से पहले यह जो टाइम था इन्वेस्टिगेशन तीन महीने के भीतर पूरा किए जाने के बारे में प्रावधान था, लेकिन 2018 में संशोधन किया गया है और संशोधन करके इन्वेस्टिगेशन जो है दो महीने के भीतर पूरा किया जाना आवश्यक होता है। इसके साथ साथ हम धारा तीन सौ नौ को भी इसी के साथ देखेंगे और उसमें यह प्रावधान किया गया है कि जब जो है किसी मामले का जांच या विचारण चल रही है और मामला ऐसा है जो कि लैंगिक अपराध से संबंधित है, अर्थात उसमें धारा तीन सौ छिहत्तर A B C D D A D B से अंतर्गत कोई अपराध किया गया है, तो ऐसे अपराध की जांच और विचारण जो है यथासंभव आरोप पत्र दाखिल किए जाने की तारीख से दो महीने के भीतर इसे समाप्त किया जाएगा। तो इसलिए यह ध्यान रखना जरूरी है कि ये जो इन्वेस्टिगेशन है और जांच और विचारण है, यह दोनों जो है दो महीने के भीतर समाप्त किए जाने का प्रयास किया जाएगा और यह जो अपराध होगा वह लैंगिक अपराध के मामले में ऐसा होगा। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत निम्नलिखित धाराओं में से किस धारा में पीड़ित प्रतिकर योजना को शामिल किया गया है? तो पीड़ित प्रतिकर योजना के बारे में जो प्रावधान है यह धारा तीन सौ सत्तावन ए के अंतर्गत दिया गया है। इसके अलावा धारा तीन सौ इक्यानवे ए के अंतर्गत जो मजिस्ट्रेट की शिनाख्त जो रिपोर्ट है इसके संदर्भ में प्रावधान है। धारा तीन सौ ग्यारह ए के अंतर्गत जो नमूना हस्ताक्षर है या हस्तलेख देने के लिए किसी व्यक्ति को आदेश देने की मजिस्ट्रेट की शक्ति के बारे में बता, बताया गया है। और धारा चार सौ छत्तीस ए जो जमानत के संदर्भ में प्रावधान करती है, तो इसमें यह प्रावधान है कि जो वह अधिकतम समय क्या होगा जिसके लिए जो विचाराधीन कैदी है उसको निरुद्ध किया जा सकेगा कारागार के अंतर्गत। तो इस प्रकार से यह जो है सारे विकल्प हमने देखे हैं। तो यहाँ पर पीड़ित प्रतिकर योजना के बारे में प्रावधान जो है धारा तीन सौ सत्तावन ए के अंतर्गत दिया गया है।
नेक्स्ट है, कौन सी धारा Crpc की धारा एक सौ चौंसठ के अंतर्गत अभियुक्त की संस्वीकृति या अन्य कथन को दर्ज करने में हुई दोष और अनियमितताओं के समाधान के लिए अभिकल्पित है? अर्थात किस धारा के अंतर्गत ऐसा प्रावधान है कि जो है जबकि एक सौ चौंसठ के तहत जब संस्वीकृति को अभिलिखित किया जाता है और उसकी संस्वीकृति लिखने में कोई अनियमितता हो जाती है या कोई त्रुटि हो जाती है तो वहाँ पर कौन सी धारा लागू होगी? तो वहाँ पर जो है धारा चार सौ तिरसठ लागू होती है। नेक्स्ट है, ऐसा कोई व्यक्ति जो मामले के तथ्यों और परिस्थितियों से परिचित हो तो उसकी हाजिरी की अपेक्षा करने की पुलिस अधिकारी की शक्ति किस धारा के अंतर्गत दी गई है? तो ऐसी जो शक्ति है यह धारा एक सौ साठ ए के अंतर्गत दी गई है। तो धारा एक सौ साठ ए के अंतर्गत जो है जो पुलिस अधिकारी है वो और वह इन्वेस्टिगेशन कर रहा है तो वह अपने थाने की सीमा के या पास की थाने की किसी सीमा के अंतर्गत अगर कोई व्यक्ति है जिसको मामले के संदर्भ में जो है तथ्यों को की जानकारी है तो उसको अपने समक्ष हाजिर होने के लिए आदेश दे सकेगा। लेकिन ऐसा जो आदेश है वह किसी पंद्रह वर्ष से कम आयु के बालक को या पैंसठ वर्ष से अधिक आयु के किसी व्यक्ति को या किसी स्त्री को या शारीरिक या मानसिक रूप से किसी व्यक्ति को उसे थाने पर आने के लिए आदेशित नहीं किया जाएगा या उससे यह अपेक्षा नहीं की जाएगी कि वह थाने पर उपस्थित हो। तो यह तो धारा एक सौ साठ खंड एक के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, कारावास का अधिकतम दंड जो कि संक्षिप्त विचारण में दिया जा सकता है। तो संक्षिप्त विचारण के बारे में प्रावधान जो है धारा दो सौ साठ से लेके दो सौ पैंसठ तक के अंतर्गत दिया गया है और संक्षिप्त विचारण में अधिकतम जो है तीन महीने तक का सादा जो कारावास है वही दिया जा सकता है। नेक्स्ट है, सत्र न्यायालय की स्थापना किसके द्वारा की जा सकती है? तो सत्र न्यायालय की स्थापना जो है वह स्थापना अगर पूछता है तो वह राज्य सरकार के द्वारा की जाती है, लेकिन सत्र न्यायाधीश की अगर नियुक्ति की बात आती है तो उसे जो है नियुक्ति है जो है हाई कोर्ट के द्वारा की जाती है। नेक्स्ट है, पुलिस रिपोर्ट से भिन्न आधार पर संस्थित मामलों के विषय में आरोप निम्नलिखित में से किस धारा के अंतर्गत विरचित किए जाते हैं? तो पुलिस रिपोर्ट से भिन्न आधार पर अगर कोई मामला संस्थित किया गया है तो वहाँ पर आरोप विरचित करने के बारे में जो प्रावधान है वह धारा दो सौ छियालीस के अंतर्गत दिया गया है। अब जो आरोप का विरचन होता है, आरोप को विरचित किए जाने के संदर्भ में अगर प्रावधान देखेंगे तो वह तीन जगहों पर मिलता है। तो पहला है धारा दो सौ अट्ठाईस, या सेशन कोर्ट के समक्ष जब विचारण हो रहा है तो वहाँ पर आरोप विरचित किए जाने के संदर्भ में प्रावधान किया गया है धारा दो सौ अट्ठाईस में कोर्ट ऑफ सेशन के समक्ष। दूसरा प्रावधान है जिसके बारे में प्रावधान धारा 240 के अंतर्गत दिया गया है। तो 240 के अंतर्गत जो है मजिस्ट्रेट के द्वारा वारंट मामलों के विचारण में जब जो है आरोप विरचित किया जाएगा तो यह इसके बारे में प्रावधान किया गया है। और इसके साथ जो है 246 है, तो 246 के अंतर्गत जो है पुलिस रिपोर्ट से भिन्न आधार पर अगर कोई मामला संस्थित किया जाता है तो वहाँ पर आरोप किस प्रकार से संस्थित किया जाएगा। तो यह जो है आरोप संस्थित करने के संदर्भ में तीन धाराएं हैं, ये तीनों जो है बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इसको ध्यान रखना जरूरी है। नेक्स्ट है, यदि कोई स्त्री जिसे मृत्युदंड दिया गया है और वह गर्भवती पाई जाती है तो उसकी सजा को आजीवन कारावास में बदलने का अधिकार किसके पास है? तो अगर कोई स्त्री है जो कि गर्भवती पाई जाती है और उसको मृत्युदंड की सज़ा दी गई है तो ऐसी स्थिति में उसके मृत्युदंड सजा को आजीवन कारावास के अंतर्गत जो है परिवर्तित किया जा सकता है। और इसके बारे में जो प्रावधान है वह Crpc की धारा 416 के अंतर्गत दिया गया है और यह जो शक्ति होगी वह हाई कोर्ट को होती है। धारा 416 को देखेंगे कि यदि वह स्त्री जिसे मृत्युदंड दिया गया है गर्भवती पाई जाती है तो हाई कोर्ट जो है दंडादेश का आजीवन कारावास के रूप में लघुकरण कर सकता है। यही प्रावधान दिया गया है धारा 416 में। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की निम्नलिखित में से कौन सी धारा किसी पुलिस पुरुष पुलिस अधिकारी को महिला की गिरफ्तारी के समय उसके शरीर को छूने से प्रतिबंधित करती है? तो यह जो प्रावधान है धारा छियालीस खंड एक के परंतु के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें से पहला है संज्ञेय मामलों में इत्तला अर्थात एफआईआर के बारे में प्रावधान धारा एक सौ चौवन के अंतर्गत दिया गया है, यह सुमेलित है। दूसरा है मजिस्ट्रेट के द्वारा गिरफ्तारी, तो इसके बारे में प्रावधान जो है धारा तिरालीस में नहीं है बल्कि धारा यह चौवालीस के अंतर्गत दिया गया है, तो यही सुमेलित नहीं है। और धारा तिरालीस के अंतर्गत जो है प्राइवेट व्यक्तियों के द्वारा गिरफ्तारी के बारे में प्रावधान किया गया है, अर्थात कब कोई प्राइवेट व्यक्ति जो है वह किसी अभियुक्त को गिरफ्तार कर सकता है। और पुलिस अधिकारी के द्वारा वारंट के बिना गिरफ्तारी के बारे में प्रावधान धारा इकतालीस में है और आरोप की अंतर्वस्तु के बारे में प्रावधान धारा दो सौ ग्यारह के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा वाद Crpc की धारा 144 से संबंधित है? तो धारा 144 से संबंधित जो केस है वह है कर्नाटक राज्य बनाम प्रवीण तोगड़िया का। नेक्स्ट है, Crpc की निम्नलिखित में से कौन सी धारा लागू होगी जबकि पुलिस थाने के भारसाधक अधिकारी को यह सूचना मिलती है कि किसी व्यक्ति ने आत्महत्या कर ली है? तो ऐसी स्थिति में जो है वहाँ पर जो है धारा एक सौ चौहत्तर के प्रावधान लागू होते हैं। धारा एक सौ चौहत्तर। इसके अलावा एक सौ चौवन को देखेंगे तो इसमें जो है प्रथम सूचना रिपोर्ट अर्थात एफआईआर के संदर्भ में प्रावधान किया गया है। और धारा एक सौ सैंतालीस में भूमि या जल के उपयोग से अधिकार से संबंधित अगर कोई विवाद उत्पन्न होता है तो उसके बारे में प्रावधान किया गया है। और इसी तरह से धारा एक सौ इक्यासी को देखेंगे तो इसमें जो है कुछ अपराधों की दिशा में विचारण का स्थान क्या होगा इसके बारे में प्रावधान किया गया है।
नेक्स्ट है, प्रत्येक जिले के लिए एक लोक अभियोजक की नियुक्ति की जाती है। तो प्रत्येक जिले के लिए एक लोक अभियोजक की नियुक्ति किसके द्वारा की जाएगी? तो इसके संदर्भ प्रावधान जो है धारा 24 के खंड तीन के अंतर्गत दिया गया है और ऐसी जो नियुक्ति होगी वह राज्य सरकार के द्वारा की जाएगी। तो धारा 24 के अंतर्गत लोक अभियोजक के बारे में प्रावधान किया गया है। तो लोक अभियोजक की जो नियुक्ति है वह कैसे की जाएगी या किसके द्वारा की जाएगी? तो जो है धारा 24 को देखने पे यह खंड एक के अंतर्गत दिया गया है कि प्रत्येक उच्च न्यायालय के लिए केंद्रीय सरकार या राज्य सरकार, हाई कोर्ट के लिए केंद्रीय सरकार या राज्य सरकार, ये दोनों जो है नियुक्ति कर सकती हैं लोक अभियोजक की। लेकिन ऐसी जो नियुक्ति होगी उच्च न्यायालय से परामर्श करने के पश्चात ही ऐसी जो नियुक्ति होगी वह की जा सकेगी। खंड दो के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है खंड दो में कि केंद्रीय सरकार किसी जिले या स्थानीय क्षेत्र के लिए जो है लोक या लोक अभियोजक की नियुक्ति कर सकता है। तो केंद्र सरकार जो है जिले के लिए करता है खंड दो के अंतर्गत, और खंड तीन के अंतर्गत जो है वह राज्य सरकार किसी जिले के लिए लोक अभियोजक की नियुक्ति कर सकता है, ऐसा प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है, दोहरे परिसंकट के विरुद्ध संरक्षण को Crpc की किस धारा के अंतर्गत जो है सम्मानित किया गया है या इसके बारे में प्रावधान किया गया है? तो दोहरे परिसंकट के विरुद्ध संरक्षण के संदर्भ में जो प्रावधान है वह Crpc की धारा 300 के अंतर्गत दिया गया है, धारा 300 के अंतर्गत। इसके अलावा धारा 302 के अंतर्गत अभियोजन संचालित करने की अवज्ञा के बारे में प्रावधान किया गया है। धारा 308 के अंतर्गत जो क्षमादान है, क्षमादान की शर्तों का पालन न करने वाले व्यक्ति का उसी अपराध के लिए उसका विचारण किया जा सकता है, इसके बारे में प्रावधान किया गया है। और धारा 304 के अंतर्गत जो है निःशुल्क विधिक सहायता या राज्य के व्यय पर विधिक सहायता के संदर्भ में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की निम्न में से कौन सी धारा संज्ञान शब्द को परिभाषित करती है? तो संज्ञान अर्थात कॉग्निजेंस को Crpc में कहीं भी परिभाषित नहीं किया गया है, तो ये इसे कहीं भी परिभाषित नहीं किया गया है, जबकि धारा टू सी के अंतर्गत संज्ञेय अपराध को परिभाषित किया गया है। इसके अलावा धारा 190 के अंतर्गत जो मजिस्ट्रेट के द्वारा अपराधों का संज्ञान कैसे लिया जाएगा इसके बारे में बताया गया है। और धारा 200 के अंतर्गत जो है यह परिवादी की परीक्षा के संदर्भ में प्रावधान किया गया है। तो इस प्रकार से यहाँ पे पूछा गया है कि संज्ञान शब्द को कहाँ परिभाषित किया गया है, तो संज्ञान शब्द को जो है Crpc में कहीं परिभाषित नहीं किया गया है। नेक्स्ट है, प्रथम सूचना रिपोर्ट के संदर्भ में क्या सही है? तो यह जो है थाने के भारसाधक अधिकारी को दी जाती है, तो यह सही है। दूसरा है कि उस व्यक्ति के द्वारा हस्ताक्षरित होती है जो कि ऐसी सूचना देता है, तो यह भी सही है। और तीसरा है कि वह मौखिक या लिखित रूप में हो सकती है। तो इस प्रकार से ये जो सभी कथन है वह सही है।
नेक्स्ट है, Crpc में दंडादेशों को स्थगित या माफ करने की शक्ति किसके पास है? तो जो दंडादेशों को स्थगित करने या उसको माफ़ करने की जो शक्ति होती है वह समुचित सरकार के पास होती है। और इसके संदर्भ में जो प्रावधान है वह धारा 432 में और धारा 433 के अंतर्गत दिया गया है। तो धारा 432 को देखेंगे तो 432 के अंतर्गत दंडादेशों का निलंबन या परिहार करने की शक्ति है। 432 में निलंबन या परिहार की शक्ति है किसके पास है? ये राज्य सरकार, समुचित सरकार के पास है। और धारा 433 के अंतर्गत दंडादेशों के लघुकरण की शक्ति है। तो यह दोनों जो शक्तियां हैं वह समुचित सरकार के पास हैं। नेक्स्ट है, Crpc की किस धारा के अंतर्गत न्यायालय निर्णय सुनाए जाने से पूर्व किसी समय किसी भी आरोप में परिवर्तन या परिवर्धन परिवर्धन कर सकता है? तो परिवर्तन या परिवर्धन के बारे में जो प्रावधान है वह जो है Crpc की धारा 216 के अंतर्गत दिया गया है। और इसके अंतर्गत यह प्रावधान है कि कोई भी न्यायालय निर्णय सुनाए जाने से पूर्व किसी समय किसी भी आरोप में परिवर्तन या परिवर्धन करके कर सकता है। जब ऐसा परिवर्तन या परिवर्धन किया जाता है तो उसको अभियुक्त को पढ़कर सुनाया जाएगा और उसको समझाया जाएगा। तो यह प्रावधान जो 216 के अंतर्गत दिया गया है। और 217 में यह बताया गया है कि जब आरोप में परिवर्तित परि, परिवर्तन किया जाता है तब ऐसे साक्ष्यों को फिर से बुलाया जाएगा जिनकी परीक्षा की जा चुकी है। और धारा 215 को देखेंगे तो इसमें जो है गलतियों का गलतियों के प्रभाव के बारे में बताया गया है कि ऐसी जो गलती है वह या लोप है और वह तब तक जो है तात्विक नहीं मानी जाएगी या तब तक वह यह नहीं मानी जाएगी कि वह गलती है जब तक कि उसके कारण अभियुक्त वास्तव में भुलाए में नहीं पड़ गया था या उसके कारण उसके साथ न्याय नहीं हो पाया था। तो यह प्रावधान धारा 215 के अंतर्गत है। और 214 को देखेंगे तो इसमें यह प्रावधान है कि आरोप के शब्दों का वही अर्थ लगाया जाएगा जो कि उसका उस विधि के अधीन जो है वह अर्थ दिया गया है जिसके अधीन वह जो कार्य है उसका अपराध है। नेक्स्ट है, Crpc की धारा 133 के अधीन न्यूसेंस को हटाने के लिए कौन सक्षम है? तो धारा 133 के अंतर्गत न्यूसेंस का हटाने के लिए जिला मजिस्ट्रेट, उपखंड मजिस्ट्रेट या कार्यपालक मजिस्ट्रेट यह जो है सक्षम होते हैं। तो यहाँ पर पहला है जिला मजिस्ट्रेट, तो यही सक्षम होता है। नेक्स्ट है, सुमेलित कीजिए। तो पहला है दोष सिद्धि से अपील, तो इसके बारे में प्रावधान धारा 374 के अंतर्गत दिया गया है, तो यह सही है। और आगे जो है धारा 375 को देखेंगे तो इसमें यह प्रावधान किया गया है कि कुछ मामलों में अभियुक्त के दोषी होना स्वीकार कर लेता है तो वहाँ पर अपील नहीं होगी। तो यह प्रावधान किया गया है धारा 375 के अंतर्गत। और धारा 376 में यह बताया गया कि जो छोटे मामले हैं उस पर अपील नहीं होगी। तो छोटे मामले क्या समझे जाएंगे, तो इसको देखने के लिए धारा 376 को देखेंगे तो उसमें यह बताया गया है कि जबकि हाई कोर्ट जो है केवल छः महीने का कारावास की सज़ा देता है या एक वर्ष या एक हज़ार रुपये से अनधिक रुपए का जुर्माना का जो सज़ा देता है तो ऐसा जो मामला होगा वह अपील के लिए छोटा मामला होगा और उसकी अपील नहीं की जा सकेगी। इसी प्रकार से जो सेशन कोर्ट है तीन महीने तक का कारावास या दो सौ रुपये तक के जुर्माने की सज़ा देता है तो वह भी जो है अपील के योग्य नहीं होगा। और फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट केवल सौ रुपये तक का जुर्माना की सज़ा देता है तो उसकी भी अपील नहीं हो सकती है। और जब संक्षिप्त विचारण में दो सौ रुपये मात्र जो है से अनधिक या मात्र दो सौ रुपये तक का जुर्माना की सज़ा दी जाती है तो वहाँ भी अपील नहीं होगी। इसी प्रकार से जो है धारा तीन सौ अठहत्तर को देखेंगे तो इसमें दोष मुक्ति की दशा में कब अपील की जाएगी तो इसके बारे में प्रावधान किया गया है। तो इस प्रकार से इसमें जो चारों हैं वह सभी सुमेलित हैं। नेक्स्ट है दंड प्रक्रिया संहिता की धारा तेरह के अनुसार विशेष न्यायिक मजिस्ट्रेट की नियुक्ति की जा सकती है। तो विशेष न्यायिक मजिस्ट्रेट की जो नियुक्ति होती है वह धारा तेरह के अंतर्गत की जाती है और ऐसी जो नियुक्ति होती है वह एक वर्ष के लिए अधिकतम एक वर्ष के लिए ऐसी नियुक्ति की जाती है। और धारा तेरह के अनुसार जो विशेष न्यायाधीश हो, विशेष न्यायिक मजिस्ट्रेट होगा उसकी नियुक्ति कैसे की जाएगी? तो यदि केंद्रीय सरकार या राज्य सरकार हाई कोर्ट से ऐसा करने के लिए अनुरोध करती है, अर्थात हाई हाई कोर्ट से जो है केंद्र या राज्य सरकार रिक्वेस्ट करती है कि किसी विशेष जो है न्यायिक मजिस्ट्रेट की नियुक्ति की जाए, तो ऐसी स्थिति में हाई कोर्ट जो है वह राज्य सरकार के अधीन किसी पद को धारण करने वाले व्यक्ति को सेकंड क्लास जो मजिस्ट्रेट के रूप में उसकी नियुक्ति कर सकता है। अर्थात ऐसे मजिस्ट्रेट की नियुक्ति करेगा जिसे द्वितीय वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट की जो सभी शक्तियां प्राप्त होंगी और ऐसी जो नियुक्ति होगी वह अधिकतम एक बार में एक वर्ष के लिए ही की जा सकेगी। नेक्स्ट, दंड प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत क्या परिणाम होगा यदि निर्णय लिखने के पश्चात लेकिन सुनाए जाने से पूर्व न्यायाधीश की मृत्यु हो जाती है? तो ऐसी स्थिति में ऐसा जो निर्णय होगा वह जो है न्यायालय की या उस न्यायाधीश की एक राय के रूप में ही मात्र माना जाएगा। नेक्स्ट है, का एक अवसर पर चोरी का अभियुक्त है और दूसरे अवसर पर घोर उपहत्या का अभियुक्त है, तो Crpc की धारा 218 का उपयोग करते हुए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो अगर कोई व्यक्ति एक अवसर पर चोरी का और दूसरे अवसर पर घोर उपहत्या का अभियुक्त है तो धारा 218 Crpc यह प्रावधान करती है कि उस पर चोरी और घोर उपहति दोनों के लिए अलग-अलग आरोप लगाया जाएगा और उसका अलग-अलग विचारण किया जाएगा। यदि दोषसिद्धि पर या अन्यथा अपील को अपास्त कर दिया जाता है तो Crpc की धारा 106 के अंतर्गत जो निष्पादित बंधपत्र है उसका क्या प्रभाव होगा? तो ऐसा जो बंधपत्र है वह शून्य हो जाएगा। नेक्स्ट, Crpc की किस धारा में लोक अभियोजक या पब्लिक प्रोसिक्यूटर की परिभाषा दी गई है? तो लोक अभियोजक की जो परिभाषा है धारा टू you के अंतर्गत दी गई है। इसके अनुसार लोक अभियोजक से तात्पर्य धारा 24 के अधीन नियुक्त कोई व्यक्ति है और इसके अंतर्गत लोक अभियोजक के निर्देशों के अधीन कार्य करने वाला व्यक्ति भी आता है। तो इसके अलावा अगर आप टू डी को देखेंगे तो इसमें परिवाद को परिभाषित किया गया है। टू एम के अंतर्गत जो है अधिसूचना या नोटिफिकेशन को परिभाषित की, किया गया है। और धारा टू ओ के अंतर्गत पुलिस थाने के भार साधक अधिकारी अर्थात जो एस एच ओ होते हैं उनकी परिभाषा दी गई है। नेक्स्ट है, गिरफ्तारी का वारंट किस अवधि तक प्रवर्तन में रहता है? तो गिरफ्तारी का वारंट जो है तब तक प्रवर्तन में रहता है जब तक कि वह निष्पादित न हो जाए या उसको न्यायालय के द्वारा रद्द न कर दिया जाए। Crpc की किस धारा में प्रावधान है कि प्रत्येक जांच या विचारण में कार्यवाहियां जो हैं वह सभी साक्षियों की परीक्षा हो जाने तक दिन प्रतिदिन जो है वह जारी रखी जाएंगी? तो ऐसा जो प्रावधान है Crpc की धारा 309 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, किस धारा के अंतर्गत कोई न्यायालय निर्णय सुनाए जाने से पूर्व किसी समय किसी भी आरोप को परिवर्तित या परिवर्धित कर सकता है? तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा 216 के अंतर्गत दिया गया है। और 217 में यह बताया गया है कि जब ऐसा परिवर्तन या परिवर्धन किया जाता है तो उसके बाद ऐसे साक्ष्यों को फिर से बुलाया जा सकता है जिनकी परीक्षा की जा चुकी है। इसके अलावा धारा 215 को देखेंगे तो इसमें गलतियों का प्रभाव के बारे में प्रदान किया गया है प्रावधान। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा में यह प्रावधान है कि कोई न्यायालय इस संहिता के अधीन किसी जांच या विचारण या अन्य कार्यवाही के किसी प्रक्रम में किसी साक्षी, किसी व्यक्ति को साक्षी के रूप में समन कर सकता है? तो ऐसा जो प्रावधान है यह धारा 311 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें पहला है आरोप की अंतर्वस्तु, तो इसके बारे में प्रावधान जो है वह धारा 211 के अंतर्गत दिया गया है। दूसरा है कि जबकि आरोप में परिवर्तित किया जाता है तब साक्षियों को पुनः बुलाया जाना, तो इसके बारे में जो प्रावधान है यह धारा 216 में नहीं है बल्कि धारा 217 के अंतर्गत दिया गया है। तो दूसरा जो है सुमेलित नहीं है। तीसरा है कि एक से अधिक अपराधों के लिए विचारण जो है धारा 220 के तहत किया जा सकता है, तो ये सही है। और किन व्यक्तियों पर संयुक्त रूप से आरोप लगाया जा सकेगा इसके बारे में प्रावधान 223 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, Crpc की धारा 9 खंड 2 क्या प्रावधान करता है? तो इसके अंतर्गत जो प्रावधान है वह यह दिया गया है कि प्रत्येक सेशन कोर्ट में एक पीठासीन न्यायाधीश होगा जो कि हाई कोर्ट के द्वारा नियुक्त किया जाएगा। तो यह जो दूसरा विकल्प है यही सही है। नेक्स्ट है, Crpc की किस धारा में किसी पुरुष पुलिस अधिकारी को महिला की गिरफ्तारी के समय उसके शरीर को छूने की अनुमति नहीं दी गई है? तो ऐसा जो प्रावधान है धारा 46 खंड 1 के परंतु के अंतर्गत दिया गया है कि जब किसी पुरुष पुलिस अधिकारी के द्वारा किसी महिला को गिरफ्तार किया जाता है तो ऐसी गिरफ्तारी की स्थिति में जो पुरुष पुलिस अधिकारी है वह महिला के शरीर को नहीं छुएगा।
नेक्स्ट है, Crpc की किस धारा में गिरफ्तार किए गए व्यक्तियों की पूछताछ के दौरान अपने पसंद के अधिवक्ता से मिलने का अधिकार है? तो ऐसा जो अधिकार है वह धारा इकतालीस डी के अंतर्गत दिया गया है Crpc के अंतर्गत। नेक्स्ट है, मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट अर्थात जो सी ए एम एम होते हैं, इनके न्यायालय को किस न्यायालय की शक्तियाँ प्राप्त होती हैं? तो मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट को वही शक्तियाँ प्राप्त होती हैं जो कि मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट को प्राप्त होती हैं। नेक्स्ट है, किसी अपराध का संक्षिप्त विचारण हो सकता है यदि वह अपराध निम्नलिखित अवधि से अधिक अवधि के कारावास से दंडनीय नहीं है। तो अगर कोई अपराध है जो कि अधिकतम दो वर्ष तक के कारावास से दंडनीय है, अर्थात दो वर्ष से अनधिक कारावास से दंडनीय कोई अपराध है, तो उसी अपराध का ही संक्षिप्त विचारण किया जा सकता है। उससे अधिक के दंड से दंडनीय अगर कोई मामला है तो वह वारंट मामला हो जाता है और वारंट मामले का संक्षिप्त विचारण नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट है, Crpc के निम्नलिखित में से कौन सी धारा पीड़ित प्रतिकर योजना का प्रावधान करती है? तो पीड़ित प्रतिकर योजना के बारे में जो प्रावधान है वो धारा तीन सौ सत्तावन ए के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन Crpc के अंतर्गत पुनरीक्षण की शक्ति का प्रयोग कर सकता है? तो पुनरीक्षण की शक्ति के बारे में प्रावधान जो है यह धारा तीन सौ सत्तानवे के अंतर्गत दिया गया है। और पुनरीक्षण की शक्ति जो है वह हाई कोर्ट और सेशन कोर्ट इन दोनों को प्राप्त होती है। नेक्स्ट है, Crpc की धारा चार सौ उनतालीस क्या उपबंध करती है? तो Crpc की धारा चार सौ उनतालीस जो है इसके अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि जमानत के बारे में हाई कोर्ट या सेशन कोर्ट की जो विशेष शक्तियां हैं, इसे यही प्रावधान जो है धारा चार सौ उनतालीस के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, Crpc की निम्नलिखित में से कौन सी धारा यह उपबंध करती है कि जब किसी व्यक्ति को मृत्युदंड दिया जाता है तो वह न्यायालय यह निर्देश देगा कि उसे गर्दन में फांसी लगाकर तब तक लटकाया जाए जब तक कि उसकी मृत्यु न हो जाए। तो इसके संदर्भ में जो प्रावधान है वह धारा तीन सौ चौवन खंड पाँच के अंतर्गत दिया गया है Crpc के अंतर्गत। और मृत्युदंड का जो निष्पादन होगा, निष्पादन का जो प्रारूप होगा वह अनुसूची दो के अंतर्गत जो है वह प्रारूप संख्या बयालीस में दिया गया है। और जो प्रारूप संख्या बयालीस है वह मृत्युदंड के निष्पादन से संबंधित है और माफ़ी मांगने पर अपराधी का उन्मोचन हो जाता है। तो ये ऐसा जो प्रावधान है वह किस धारा के अंतर्गत दिया गया है? तो यह जो प्रावधान है वह Crpc की धारा तीन सौ अड़तालीस के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, Crpc की धारा चार सौ छियालीस के अंतर्गत आदेश में अपील किए जाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान संबंधित है? तो इसके बारे में जो प्रावधान है वह धारा चार सौ उनचास के अंतर्गत दिया गया है।
नेक्स्ट है, न्यायिक मजिस्ट्रेट के संबंध में सामान्य नियंत्रण दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा के अंतर्गत उपबंधित है? तो ऐसा जो उपबंध है वह धारा पंद्रह के अंतर्गत दिया गया है Crpc में। और धारा पंद्रह को जब देखते हैं तो इसमें यह प्रावधान किया गया है कि जो प्रत्येक मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट होंगे वह जो है सेशन कोर्ट के या सेशन न्यायाधीश के अधीनस्थ होंगे और अन्य जो मजिस्ट्रेट होंगे वह सेशन न्यायाधीश के सामान्य नियंत्रण के अधीन रहते हुए मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट के अधीनस्थ होंगे। तो यहाँ पर जो है न्यायिक मजिस्ट्रेट के बारे में प्रावधान पूछा गया है, तो यह धारा पंद्रह के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 24 के अंतर्गत लोक अभियोजक जो है वह किसका प्रतिनिधित्व करते हैं? तो यह जो है राज्य का प्रतिनिधित्व करते हैं लोक अभियोजक। नेक्स्ट है, अभिरक्षा तथा गिरफ्तारी यह क्या है? तो यह जो है प्रक्रिया के आलोक में ये दोनों भिन्न भिन्न है, क्योंकि गिरफ्तारी जो है अपराध पर जो सूचना मिलती है वह तत्काल जो है पुलिस अधिकारी के द्वारा की जाती है। लेकिन अभिरक्षा क्या होता है कि जब पुलिस अधिकारी के द्वारा अभियुक्त को गिरफ्तार करके न्यायालय के समक्ष पेश किया जाता है तो ऐसी स्थिति में जो न्यायालय है उसके आदेश से उसको पुलिस कस्टडी या जुडिशियल कस्टडी अर्थात पुलिस अभिरक्षा या न्यायिक अभिरक्षा में यह जो है न्यायालय के आदेश से भेजा जाता है। जबकि गिरफ्तारी जो है वह प्रथम दृष्टया जब अपराध की सूचना मिलती है पुलिस अधिकारी को तो वह गिरफ्तार कर लेता है और गिरफ्तारी प्राइवेट व्यक्ति के द्वारा भी की जा सकती है, लेकिन अभिरक्षा जो है वह हमेशा कोर्ट के आदेश से ही दी जाती है। नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता में सरकारी सेवक पर समन की तामील का उपबंध किस धारा के अंतर्गत दिया गया है? तो सरकारी सेवन सेवक पर समन की तामील के बारे में प्रावधान धारा छाछठ के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, Crpc में अपराध को किस धारा में परिभाषित किया गया है? तो अपराध की जो परिभाषा है वह Crpc की धारा दो के उपधारा एन के अंतर्गत दी गई है। और धारा दो उपधारा एन में जो अपराध की परिभाषा दी गई है उसके अनुसार अपराध से कोई ऐसा कार्य या लोप जो है अभिप्रेत है जो कि तत्समय प्रवृत्त किसी विधि के द्वारा दंडनीय बना दिया गया है और इसके अंतर्गत कोई ऐसा भी कार्य आता है जो कि पशु अत्याचार अधिनियम की धारा 20 के अंतर्गत जिसके लिए परिवाद किया जा सकता है। तो यही परिभाषा जो है धारा टू एन के अंतर्गत दी गई है। यह टू क्यों हमने गलती लगा दिया, तो यह धारा टू एन के अंतर्गत, हिंदी में धारा टू ढ के अंतर्गत दी गई है। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने 300 प्रश्नों को कंप्लीट किया और हम पूरी उम्मीद करते हैं कि यह जो वीडियो होगा यह आपकी तैयारी के लिए बेहद बेहद जो है इम्पोर्टेंट होगा और आप इसके थ्रू अपनी तैयारी को मजबूत कर पाएंगे। और जो Crpc में जो भी आपकी कन्फ्यूजन होगी, हम उम्मीद करते हैं कि हमने उसे सॉल्व करने का प्रयास किया है और उससे आप संतुष्ट भी होंगे। तो आप हमारे चैनल पर बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसको अपने दोस्तों को भी इसके बारे में बताइए ताकि और भी लोग इसका लाभ उठा सकें। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।